सुरेंग्र मोहन पाठक कहर विमल तैतालीस पाठ दो ओ, कार में, उन बदमाशों ने जो तुझे उठा के ले गए क्या, क्या किया? सरदार जी, बात को लंबा न घसितो ऐसा कुछ न किया जो मेरे साथ पहले कभी नहीं हुआ ये न भूलो कि मैं वही नीलम हूँ जिसे तब मायाराम बावा हिमाचल के मेरे गाव हरीपुर से भगा कर लाया था जबकि मैं अभी बालिक भी नहीं थी हीरोईन बनाने का जहासा दे कर फिल्मों की हीरोईन तो मैं न बनी कोई और ही हीरोईन बन गई पूरा एक साल उसने मुझे पाइदान की तरह इस्तमाल किया और फिर मुझे लावारिस बेसारा छोड़ कर भाग गया मैं वही नीलम हूँ जिसे कंपनी के बड़े ओदेदार मुहम्मद सुलेमान ने तुम पर दबाव बनाने के लिए होटल सीविव में मुझे अपनी हवस का शिकार बनाया मैं वही नीलम हूँ जिसे इनायत दफेदार ने करकडाती थंड में विंस्टन पॉयंट के एक उजाड कमरे में नंगी ठिठुरती इसलिए बंद रखा था क्योंकि मैं उसे सोहल का पता बताने को तयार नहीं थी विमल व्याकुल भाव से बोला बस कर बीपी बाते मत दोहरा उन्हें याद भी ना कर तुम्हें याद दिलाने के लिए याद करना जरूरी था कि नीलम एक ऐसी धर्ती का नाम है जिस पर कोई भी आता है हल चला कर चला जाता है नीलम ऐसी दुधारू गाय का नाम है जो जिसके करीब से गुजरती है उसे दूने बैठ जाता है नीलम तो खूटे से बंदी बकरी है जिसको जिबा करना हर किसी के लिए सबाब का काम है शायद ये मेरे पापो की सजा है जो मुझे मिलती है, मिलती ही रहती है कोई सजा नहीं, सब संयोग है सारे संयोग मेरे साथ ही क्यों होते हैं? सब के साथ होते हैं, मैं जिन्दगी का कम सताया हुआ शक्स हूँ अपने दुश्वारिया बयान करू तो यहीं सवेरा हो जाए, बुरा वक्त सब पर आता है आता है लेकिन नीलंग पर आता है, तो लंगर डाल कर बैठ जाता है खामख्याली है, कभी मैं संतक्त था, मेरा चित्व चलायमान था तो तब किसी ने प्रवचन के तौर पर जो मुझे कहा था आज मैं तुझे कहता हूँ, उस महान आत्मा का नाम भोजराज शास्त्री था जिसका कथन था कि दोहक की घड़ी का भी उतनी ही बहादुरी से मुकाबला करना चाहिए जितनी उमंग से आप सुख की घड़ी का भोग करते हैं जैसे कोई सुख स्थाई नहीं होता, वैसे कोई दोहक पी स्थाई नहीं होता, इसलिए तेरी ये सोच भ्रामक है, मौझूदा विपत्ती का नतीजा है कि तेरे साथ बुरा वक्त आता है, तो लंगर डाल कर बैठ जाता है, हर काम के होने का एक वक्त होता है और वो अपने वक्त पर होकर रहता है, तुने अपने पर आई इतनी आपदाएं गिनाई, उन्में से किसने तेरी जिन्दगी में लंगर डाल दिया? माया राम ने तुझे धोखा दिया, तो क्या जिन्दगी खत्म हो गई? नीलम का सिर इंकार में हिला लेकिन उसकी जिन्दगी खत्म हो गई, क्यों खत्म हो गई? क्योंकि यही खुदाई इंसाफ है, जिसमें मैं निमित बना, मुहम्मद सुलेमान नाम के वहशी दरिंदे ने तुझे अपनी हवस का शिकार बनाया, तो आखिर क्या अंजाम हुआ उसका? जिसकी बीवी के साथ उसने मुह काला किया, उसने उसके हलक से उसके प्रान खीच लिए, इनाय दफिदाद में मुझ तक पहुँचने के लिए तुझे जरिया बनाया, करती ठंड में सारी रात तुझे निर्वसन रखा, तो दिन चड़े क्या अंजाम हुआ उसका? मेरी बीवी की आबरू से खिलवार करने वाला चांडाल कुत्ते की मौत मरा, ऐसा कोई शक्स मलेरिया तपेदिक से नहीं मरता, बस के नीचे आने से नहीं मरता, कोई पुल, कोई इमारत उस पर धेर नहीं हो जाती, वो मरता है, अपने कुकर्मों से ठोकर खाके जो उसे में आन पड़े दिखाई नहीं देते, पर नारी पर कुद्रिष्टी रखने वाले हर जालिम का, हर जाबर का यहीं हश्र होता है, वो सब तो एक शीष के मानवा है, लंकापती रावन गया, बीस बुजा दस शीष, क्यों गया? क्योंकि पर नारी पर कुद्रिष्टी रखी अब बोल, जिनोंने तेरे को अपनी वहशत का शिकार बनाया, वो जिन्दा बचेंगी नीलम के चहरे पर गेहन उतकंथा के भाव आए मारो भी? वो बोली तुम तुम उनको मारो भी? कौन किसको मारता है? कमलिये, उनका बुरा वक्त उनको मारेगा उनके मर जाने से जो मेरी दुर्दक उन्होंने की, क्या सच में उसकी तलाफी हो जाएगी? विमल ने अपलक उसकी तरफ देखा, जिनोंने मुझे अपवित्र किया, उनका खून मुझे फिल पवित्र कर देगा? तू अपवित्र नहीं है, तू दुनिया की सबसे पवित्र औरत है, तू विमल का गला भरा आया, मेरी भार्या है, अर्धांगिनी है, शरीर से आधा अंध अलग हो जाए तो क्या कोई जिन्दा रह सकता है? विमल की आखों से आसों की दो मोटी बून्दे धुलक पड़ी अरे, सरदार होके रोते हो घर चल घर चलू? हाँ, ये शहर, ये मुल्क, ये दुनिया कितना भी बड़ा अत्याचार का देरा क्यों न हो, हम यही रहेंगे और हर विपत्ती का मिलकर मुकाबला करेंगे मिलकर मुकाबला करेंगे, नीलं होठोन में बुद्बुदाई याद कर, बखिया के निजाम के दौरान जब मैंने क्लब 29 पर धावा बोला था, तो कंदे से कंधा मिलाए कौन मेरे साथ था? मैं? चर्श गेट के यतीम खाने में, जब कंपनी का तबका बिग बॉस व्यास शंकर गजरे अपने प्यादों की सौच के साथ यतीम खाने पर काबिस था और मैं पूरी तरह से उसकी मुठी में था, तो तब किसने एकायक वहां पहुँच कर मेरी जान बचाई थी? मैंने अभी हाल ही में जब मैं मनोरी गोरी रोड़ पर के उजाद चर्च में दिल्ली की तिहाड जेर से सरार हरनाम सिंग अरेवाल के कबजे में था तो मुझे छुडाने की खातिर तू ताबूत में बंध होकर वहां पहुँच गई थी, क्या भूल गई? नहीं तो फिर तू कोई मामूली औरत है तू सरदार सुरेंद्र सिंग सोहल की बीवी है तू जब चाहे माता भगवती का भवानी वाला रूप अक्तियार कर सकती है मैं तुम्हारे साथ जरूरत पढ़ने पर जैसी जिन्दगी को पीछे छोड़के आए, वैसी फिर शुरू जिस तिसु भावे तिवे चलावे जिव होवे फर्मानू बक्षनहार का जैसा हुक्म होगा, जैसा वो चाहेगा, वैसा चलाएगा तूने हमारी जिन्दगी को अपने धंग से धालने की कोशिश करके देख लियान। मैंने हमने अब जिन्दगी को वैसे चलने देकर देख जैसी वो प्रारब्ध के हवाले चलती हैं। अच्छा हाँ, अब हम घर चल रहे हैं, लेकिन पहले दो बातों का जवाब दे। पूछो कोमल खुद ना आई, तेरे बुलावे पर आई? हाँ इसलिए अपने मनसूबे पर अमल करने में तू एक दिन लेथ हो गई। सूरज की फिक्र ना होती तो सोमवार रात ही वो कदम उठा दी जो आज उठाया। घर ही न लोटती। यानि बच्चे की खैर घर लाई, बच्चे के बाप को इस सवज्जों के काबिल ना जाना। बच्चा बच्चा है, बाप सामर्थ्यवान है, मैं क्या जानती। नहीं मुंबई में सोहल के मुरीद उसे क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं। पीर पैगंबरों वाली सलाहियात वाला आदमी काल पर फता पाया हुआ मानस, चलता फिरता प्रेट। कमली, ऐसा कोई आदमजात होता है। मेरा मरद होता है, दूसरा सवाल पूछो, जिन चार शैकानों ने तुझे उठाया, उनमें से किसी की सूरत देखी? नहीं देखी, पहले ही बोला। कर जवाब दे, कई क्षण वो खामोश रही। मैं गारंटी कोई नहीं कर सकती, लेकिन जो लड़ता। मेरी छाती पर सवार था, उसकी शकल मुझे कुछ-कुछ पहचानी-पहचानी लगी थी। किसकी लगी थी? देखो, अगर मुझे पहचान में मुगालता लगा था, तो गरीब मार हो सकती है। नहीं होगी, यकीन कर मेरा, अब नाम ले। उसने लिया। वे वापिस लोटे। कार की आहट पर ही भीतर की बत्ती जली और मेड ने मेड दोर खोला। स्रान ऐसी ही वफादार मेड थी। विमल की गैरहाजरी में उसने पलक नहीं जपकी थी, 20 नवंबर बुधवार। अगला एक हफता विमल के लिए बहुत हलचल वाला गुजरा, लेकिन उसकी हिदायत पर नीलम ने घर से बाहर भी कदम न रखा। उस दोरान उसकी चोटे काफी हद तक ठीक हो गई, चेहरा तो बिलकुल साफ हो गया, लेकिन जिस्मानी चोटे ही ठीक हुई, रुहानी चोटे बरकरार थी। बुध्वार सुबा विमल जब गैलेक्सी के आफिस में पहुचा तो सबसे पहले कंपनी की वर्तमान प्रोप्राइटर दिवंदत शिव शंकर शुकला की पतनी शोभा शुकला से मिला, उसने सविने अपनी एम्पलायर को बताया कि आइंदा दिनों में उसकी हाजरी अन्य दियमित हो सकती थी, मिसे शुपला ने कोई एतराज न किया आखिर अपने पती के सदके वो विमल की हकीकत से वाकिफ थी बलकि उसे राय दी कि वो जब तक चाहे आफिस आए ही नहीं उस सूरत में वो मैनेजर आपते से बोल देगी कि खुद उसने एक जरूरी काम से उसे गैलेक्सी के हैदराबाद आफिस भेजा था, विमल को वो अभैदान पसंद आया बतोर अपने अपहर्ता और मोलेस्टर जो नाम नीलम ने लिया था, वो पडोस के छोकरे अर्मान क्रिपाठी का था विमल की शहपद नीलम ने चोरी से फिर उसकी सूरत का गंभीर मुआयना किया था, लेकिन वो निश्चित तौर पर नहीं कह सकी थी कि वो उसके साथ गंभीर अनाचार करने वाले चार युवकों में से एक था बकौल नीलम उसमें और आत्ताईयों में चल्दी कार के भीतर इतनी भीशन हाथा पाई हुई थी कि अनाचारियों को भी खरोचे आना लाजमी था लेकिन विमल ने देखा था, अर्मान के चहरे पर अपनी कहानी खुद कहने वाली ऐसी कोई खरोच नहीं थी, जिस्म का मु निगाबीनी के जो नतीजे सामने आये, वो इस प्रकार थे, उसकी हर शाम दोस्तों के साथ या अकेले, किसी दिस्कों में, किसी रेस्टोबार में गुजरती थी, सीमेल कमपैनियन शिप का रसिया था, इसलिए उसने कई ऐसी जगह तारी हुई थी, जहां ऐसी कमपैनियन आसानी से हासिल हो जाती थी, उसकी निग्रानी के नतीजे के तौर पर ऐसी जो जगह विमल की जानकारी में आई, वो थी, साउट एक्स में स्मोकिंग चिम्मी, डिसेंस कालोनी में बोस्टन क्लब, ठान मार्केट में चाइना टाउन, खैबर पास में लिटल टिबड, दो बार वो हौस खास भी गया जहां कि गोल्डन गेट नाम की एक बड़ी फूफा वाली जगह थी, जो की उस पर लगे बोर्ड के मुताबिक रेस्टो बार, दिसको, नाइट क्लब, सब कुछ थी, लेकिन दोनों ही बार उसका निशाना उसकी बगल में मौजूद एक गार था, सिलहाल उसका ठेकेदारी का कहीं कोई प्रोजेक्ट नहीं चल रहा था, विमल ने गार्मेंट सैट्चरी के चक्कर लगाते उसको भी देखा था और नोट किया था कि पुत्र की तरह उसकी वहां लंबी हाजरी थी, ये भी मालूम हुआ कि उसके शगल के बारे में उच जाने पर बेता अर्मान त्रिपाठी खुद को अपने पिता के बिजनेस में पार्टनर बताता था, लेकिन विमल को उसकी ऐसी कोई सक्रियता कभी न दिखाई दीजब पिता का कोई प्रोजेक्ट ही चालू नहीं था, तो पार्टनर पार्ट किस काम में लेता, तो क्या करत था, पैश करता था, संपन्न पिताओं की बिगरी ओलाद की तरह हर वो काम करता था, जिसे मौडन सोसाइटी में इन थिंग कहा जाता था, आधी रात से पहले कभी घर नहीं लोटता था और रोजमरा की सोबत के लिए अपने हमुम्र इतने लड़कों को जानता था कि जादा बार देखा था, पिता पुत्र की गार्मेंट फैक्टरी में हाजरी ने फैक्टरी को विमल की तवज़ों का मरकज बना दिया, तो उसने उसकी और परताल करने का फैसला किया, इस कोशिश में पहली बात तो उसे ये मालूम हुई की फैक्टरी में दो शिफरट लग सिर्फ जीन्स और शर्ट्स ही बनती थी एक बार जब उसने पिता को आके चले जाते देखा तो उसने फैक्टरी की बाबत अपनी जानकारी में इजाफा करने का फैसला किया मुबारक अली के 14 भांजों में से एक भांजा अश्रफ मुबारक अली की तरह इस फर्ट के साथ टैक्सी जाइवर था कि अब वो काली पीली फियेट टैक्सी नहीं चलाता था नई नकोर असेंट चलाता था उसकी कार पर सवार विमल शाम 6 बजे के करीब फैक्टरी के गेट पर पहुँचा वहाँ आने का वो वक्त उसमें इसलिए चुना था क्योंकि उसकी पड़ताल के मुताबिक सर्दियों के उस मौसम में पिता पुत्र में से किसी का फैक्टरी का फेरा लगता था तो शाम को इतना लेट उन दोनों में से वहाँ कोई भी नहीं खहरता था उसके संकेत पर अश्रफ ने हौन बजाया गेट में बनी खिर्की सी खुली और उस पर एक वर्दीधारी गार प्रकट हुआ कार और पैसेंजर का प्रत्यक्षता उसने रौप खाया इसलिए उसने खिर्की से बाहर कदम रखा फातक खोल भाई अश्रफ उसकी तरफ का शीशा गिराता उतावले स्वर में बोला कार अंदर ले जाने का हुक्म नहीं है गार अद्बसे बोला अश्रफ ने विमल की तरफ देखा विमल ने सहमती में सिर हिलाया वो कार से निकल कर गार के करीब पहुँचा किसका हुक्म नहीं है उसने अधिकार पूर्ण स्वर से पूछा उसके लहजे का गार पर प्रत्याशित प्रभाव पड़ा मालिक का वो पूर्ववत अदब से बोला मालिक मेरे वाकिफ है आप आपके वाकिफ है हाँ चिंता में तृपाथी वाकिफ है मेरे अच्छा, जोगमणी त्रिपाथी, वो गार्ड के स्वर में गर्फ का पुट आया विधायत है, रूलिंग पार्टी के नेता है, सरकार में, वो सब मुझे मालूम है, लेकिन सैट्वी जोगमणी की है, ये नहीं मालूम था, वही मालिक है, नेता है, न, इसलिए बहुत मसरूफ रहते हैं, इसलिए अपने कारोबार की देखभाल के लिए ताइन नहीं निकाल पाते, इसलिए बड़े भाई चिंतामी जी यहां का कारोबार देखते हैं, फोकट में तो न देखते होंगे, क्या मतलब साहब, मुलाजमत में भी नहीं देखते होंगे, आखिर बड़े भाई है, मैं समझा नहीं, साहब, जरूर दोनों भाई पार्टनर है और इस बात की तुम्हें खब नहीं, उसने उस बात पर विचार किया, हो सकता है, फिर बोला, है, है ही सही, पर आप तो बोलिए, साहब आपको, काम क्या है, भाई, जीन्स, शर्ट लेने का न, यहां रिटेल सेल नहीं होती, साहब, रिटेल को कौन बोला, होल सेल भी नहीं होती, तो कहां होती है, शहर में जहां रिटेल का या होल सेल का आउटलेट है, उसका पता बोलू, गार्ड की सूरत पर अनिश्य के भाव आए, मैं मुरादाबाद से आया हूँ, बार-बार नहीं आ सकता हाँ, आज ही लोटना भी है, पहले ब्रांड नेम बोलू कौन सा नेम बोलू? अरे, मारका मारका बोलू वो हिचकी चाया विमल ने एक सौ का नोट उसकी तरफ बढ़ाया गाड के चहरे पर रौनक आई, नोट उसकी वर्दी में कही गायक हुआ, मैं मुरादाबाद का बड़ा व्यापारी हूँ, अपना कारोबार बढ़ाना चाहता हूँ, रामनगर और बरेली में स्टोर खोलना चाहता हूँ, बड़ा कारोबार यानी माल की बड़ी खपत, इसी लिए यहां आया वो प्रभावित दिखाई देने लगा यहां की खबर कैसे लगी, साहब? फिर बोला लगी किसी तरह से, बड़े व्यापारियों में सौ तरह की बाते होती हैं लगी किसी तरह से, तुम मार का बोलो, वो फिर हिचकिचाया मामूली बात है, हुज़त न करो, वरना पीली पत्ती नहीं मिलेगी मैं पान नहीं खाता, साहब इडियट वो हर बड़ाया लगता है, दो सो का नया नोट अभी तक नहीं देखा उसकी आखों में प्रत्याशा की चमक आई मेरी जेब में ही रह जाएगा, अब बोलो, चाहते हो ऐसा हो उसने व्यगरता से इंकार में सिर हिलाया, तो जवाब दो साहब, वो दबे स्वर में बोला इस कमपनी का अपना कोई मारता नहीं है क्या, कोई ब्रांड नेम नहीं? ना तो माल मार्केट में कैसे बिखता है? साहब, जवाब तो देता हूँ, गार्ड का स्वर और दब गया, पर किसी को बोलना नहीं की जवाब हित्राम गार्ड से मिला नहीं बोलूंगा, वादा साहब, यहाँ जो माल बिखता है, वो डाइरेक्ट मार्केट में नहीं जाता वो कहा जाता है? जो कहना है, एक ही बार में कहों, यार आडर पर जो मार्का कोई बोले वो जीन्स पर, शर्ट्स पर लगा दिया जाता है कोई बोले 500 jeans 1000 shirts Park Avenue की, Marka Park Avenue का 1000 jeans 1000 shirts Arrow की, Marka Arrow का 1000 jeans 2000 shirts Frelying Machine की, Peter England की, Ellen Soli की. मैं समझ गया, तो यहां duplicate माल तयार होता है. साहब, ऐसा न बोलो, माल एकदम चौकस तयार होता है. सिर्फ मार का ग्राहक के आरडर और उसकी जरूरत के मताबिक लगाया जाता है. आगे आरडर देने वाला जाने, उसका काम जाने. कुछ फैबरी फैबरी करके बोलते हैं, इस काम को, फैबरीगेशन, वही वही फैबरी, वही कुछ बड़ी कमपनिया दूसरों से ऐसे माल बनवाती ही है, इसलिए तो फैबरी. केशन का इतना कारोबार है, दिल्ली में बाटा क्या अपनी तमाम चपले, जूते खुद बनाता है. बाहर से बनवाता है, अपना मार का लगवाता है, बजाज के गीजर. बहुत सयाना है, कभी कोई एक्षन नहीं हुआ. कैसा एक्षन? कभी रेड पड़ी हो डुप्लिकेट माल पकडने के लिए? क्या गजब करते हो साहब? अवल तो माल डुप्लिकेट होता ही नहीं है. क्या कहने? खिर सरकारी अमलदारी में किसको नहीं मालूम की MLA साहब की सैट्च्री है. और MLA भी. कैसे? जो सुना है बहुत जल्द मंत्री बनने वाले हैं. तभी खुद चकर लगाते हैं. बहुत कम, मुश्किल से महीने में एक बार. ये तो ना आने जैसा हुआ. हाँ, साहब. आते हैं तो ठाहरते भी तो नहीं. बस. नेताओं वाली उरन हाजरी भरते हैं. स्रलाइंग विजिट. यहीं कहते होंगे. एक पार्टनर आता नहीं, दूसरा कम आता है. आपको कैसे मालूम? इससे तो लगता है कि कोई तीसरा पार्टनर भी है, उसके चहरे ने रंग बदला लगता है. है? अब क्या बोलू? साहब. पता नहीं इस बाबत कुछ कहना मुनासिब होगा या नहीं. उसके लिए मुनासिब होगा, जिसके लिए मेरे पास अभी एक तीली पत्ती और है. उसके नेत्रे में फिर चमक आई. एडवांस. विमल ने दो सो का एक और नोट उसे थमाने की जगर. उसकी वर्दी की उपरी जेब में खोस दिया. शुक्रिया, साहब. खी से निपोर्ता बोला. आप बहुत महरबान है. काहे का शुक्रिया. काहे की महरबानी. इसे आपसदारी समझो. फिर भी साहब. अब तीसरे पार्टनर की बोलो. साहब है तो सही. वाचमैन का स्वर्द दब गया. लेकिन वो कहीं बाहर से है. बाहर से क्या मतलब? इधर से, डिल्ली से नहीं है. आसपास से भी नहीं है. सुना है मुम्बई से है. नाम. नहीं मालूम. आता तो रहता होगा. नहीं. कभी भी नहीं. ऐसा तो नहीं है. हो सकता है. कभी आता हो. लेकिन इधर कभी नहीं आया. साहब लोगों से मिलकर. बाहरो बाहर ही चला जाता होगा. कहां मिलके? पता नहीं. वैसे एक बार सुना था कि बाजू के रेस्टोरेंट में मिले थे सब लोग. बोल्डन गेट में? एक ही रेस्टोरेंट है बाजू में. रेस्टोरेंट डिस्को नाइट क्लब वही हूँ ये कोई बड़ा कारोबार तो नहीं, साहब दो शफिक चलती है, तो भी. अभी साहब लोगों को कारोबार बढ़ाना भी तो है. अच्छा अभी सैक्ट्री का कारोबार दो फलोर से है, एक फलोर. खाली पड़ा है, वो इसलिए तो है. कूचर एक्सरेंशन के लिए, फ्रयूचर एक्स्टेंशन के लिए, वही. फिर भी इमिटेशन का काम बड़ा कारोबार नहीं हो सकता. कौन सा काम, साहब? जो यहां होता है, चलो फैब्रिकेशन, ठीक, उसने हिचकिचाते हुए सहमती में सिर हिलाया, फिर भी तीन पार्टनर. एक ओल दीवे मुमड़ी से, अब मैं क्या बोलू, साहब? ऐसा तो नहीं पार्टनर्शिप में कोई और कारोबार भी हो जिसकी तुम्हें खबर न हो. अब बस करो, साहब, कोई देखेगा तो क्या कहेगा कि गार्ड हित्राम क्यों किसी से इतनी देर से बतिया रहा था? ठीक, शुक्रिया भई तेरा हित्राम उसने सिर्णवाकर शुक्रिया कुबूल किया, फिर बोला साहब, मुरादाबाद में चलता आपका अपना कोई मारका हो जिसका माल आपने बाहर से बनवाना हो तो इधर आना फिर कभी, पहले खब करके, और आकर बड़े त्रिपाठी जी से मिलना. अच्छी राय दी, शुक्रिया विमल ने उसकी पीच थपत पाई फिर वापिस घूमा, गार भी घूमकर भीतर चला गया, उसके पीछे फाटक की खिड़की बंद हो गई विमल वापिस कार में जा बैठा अश्रफ ने कार स्टार्ट न की क्या सोच रहा है? विमल बोला दो नमबर का माल बनता है इधन नेता जी की सरपरस्ती में अश्रफ संजीदगी से बोला नकली माल का ठिया है, तू सुन रहा था कभी कभी गार्ड की आवाज उची हो जाती थी तो कुछ सुनाई दे जाता था ओ अश्रफ तब भी न चला अब क्या है? विमल तनिक उतावले स्वर में बोला एक बात है वो बोला पशोपेश में हूँ की आपको बोलू या न बोलू पशोपेश खत्म कर बोल वो वो क्या है की? अभी मैंने गोल्डन गेट मैं एक शक्स को जाते देखा जो की मेरा पहचाना हुआ था तो सिविल लाइन्स में रहता है बड़ी कोठी में मर्सिडीज में चलता है पर इधर इंदिका में पहुँचा मेरे को हैरानी हुई मर्सिडीज के मालिक को तू कैसे पहचानता था? मेरा कस्टमर रेगुलर टैक्सी का रेगुलर कस्टमर? हाँ, मेरा पक्का अड़्डा होटल मेडन्स है वहाँ एक तूर आपरेटर का आफिस है जिससे मेरा टाइअप है उस शक्स की मर्सिडीज के मालिक की कोठी होटल से करीब ही है बड़ी कोठी है इसलिए उसका एक बिजनेस आफिस कोठी में भी है वहाँ टैक्सी की अकसर जरूरत पड़ती है जिसके लिए वहाँ से होटल के ठीये पर फोन आता है कई बार मैं उधर जा चुका हूँ वहाँ मेरी ऐसी गुडविल बन गई है कि मालिक मुझे बाई नेव जानता है वहाँ से ठीये पर काल आती है तो इस हिदायत के साथ आती है कि अश्रफ अवेलेबल हो तो उसी को भेजा जाए कौन है मालिक? सुखनानी नाम है कीमत राय सुखनानी सिंधी है? हाँ कारोबार क्या है? टैक्सी का रेगुलर कस्टमर? हाँ मेरा पक्का अड़्डा होटल मेडन्स है वहाँ एक तूर आपरेटर का आफिस है जिससे मेरा टाइप है उस शक्स की मर्सिडीस के मालिक की कोठी होटल से करीब ही है बड़ी कोठी है इसलिए उसका एक बिजनेस आफिस कोठी में भी है वहाँ टैक्सी की अकसर जरूरत पड़ती है जिसके लिए वहाँ से होटल के ठीये पर फोन आता है कई बार मैं उधर जा चुका हूँ वहाँ मेरी ऐसी गुडविल बन गई है कि मालिक मुझे बाई नेव जानता है वहाँ से ठीये पर काल आती है तो इस हिदायत के साथ आती है कि अश्रफ अवेलेबल हो तो उसी को भेजा जाए कौन है मालिक? सुखनानी नाम है कीमत राय सुखनानी सिंधी है? हाँ कारोबार क्या है? सुना है कोई एक्सपोर्ट का बड़ा बिजनेस है वो जो बड़ा आफिस होता है जिसे बड़े व्यापारी कार्पोरेट आफिस कहते हैं बारा खंबा रोड पर है ठीट ठीट लेकिन इसमें जिक्र के काबिल क्या है कि तुने एक वाकिफ पैसेंजर को गोल्डन गेट में जादे देखा अब ये न कहना कि मर्सिरीज में चलने वाले को इंदिका में पहुँचते देखा ऐसा हुआ होने की दरजनों वज़ा हो सकती है है तो वो भी अजीब ही बात लेकिन नहीं कहूंगा गुड मैं सोचता था कि सिविल लाइन में रहता आदमी बारा खंबा रोड पर आफिस रखने वाला आदमी हौजखास के रेस्टोरेंट में कैसे पहुँच गया विमल सक्पक आया इधर कहीं किसी काम से आया होगा फिर बोला कुछ खाने की या ज्रिंग की कलब लगी होगी इंडिका पर आया अरे बोला न जो उसे गोल्डन गेट के में दोर पर उतारते ही चली गई क्या कहना चाहता है इतना बड़ा आदमी वापिस कैसे जाएगा बहुत खुराफारी दिमाग पाया है तूने अरे इंडिका ने लौट आना होगा उसी ने उसे कहीं किसी काम से भेजा होगा कि जब तक वो गोल्डन गेट में था जाइवर फला जगर जाए और फला काम करके आए हो तो सकता है नहीं भी हो सकता है तो हमें क्या खासतोर से तुझे क्या हाँ ठीक उसने इगनीशन आन किया नौवे दिन दो नवंबर गुरुवार गुरुवार को दिन के वक्त ही अर्मान त्रिपाथी महरौली के एक फैसी रेस्टोरेंट में एक ऐसी नौजवान लड़की के साथ मौजूद था जिसका खुद का शगल भी तफ्रीवाजी ही जान पड़ता था दो घंते विमल ने दोनों को वोदका का आनन लेते देखा इस फर्क के साथ की जितनी देर में लड़की ने एक बलडी मेरी पी उतनी देर में लड़के ने तीन लार्ज वोदका हलक में उतारी फिर लंच पीन बजे जिससे वो फारिग हुए फिर वो रेस्टोरंट से बाहर निकले और पावपाव चलते बाहर सड़क की ओर बढ़ चले विमल ने अर्मान की वरना रेस्टोरंट की पारविंग में खड़ी देखी थी लेकिन उसने उधर का रुख नहीं किया था पैदल चलते वो सड़क पर एक और बढ़े फिर सड़क छोड़कर एक संतरी कच्ची राहदारी पर उतर गए कहे जा रहे थे विमल सावधानी से उनके पीछे लगा रहा वो राहदारी आगे एक उजाड सुनसान खंडहर पर जाकर खत्म हुई विमल जानता था कि महरौली के इलाके में ऐसे खंडहर अंगिनत थे जिन में कोई आवाजा ही नहीं होती थी अब विमल को अंदाजा होने लगा कि छोकरा किस सिराक में था वो खंडहर में दाखिल हो गए भीतर नीमा अंधेरा था जिसमें वो और गहरे धंस गए फिर सिरे की दीवार के करीब पहुँचे तो अर्मान ने लड़की को दबोच लिया विमल एक खंबे के पीछे सरग गया वो उनसे मुश्किल से दस गस दूर था इसलिए लड़की बोली तो उसे उसकी आवाज पश्ट सुनाई दी अरे अरे क्या करते हो वाह मेरी भोली बेगम तेरे को नहीं पता क्या करता हूँ अरे कोई आ जाएगा साली ये तब सोचना था जब मैंने तेरे को बोला था कि कहा चल रहे थे लेकिन दिन दहाडे क्या हुआ है दिन को दहाडे को है कोई यहाँ आ तो सकता है नहीं आ सकता इस गुथा खंदहर में कौन आएगा साला हम भी तो आए है अरे किसी वज़ा से आए है वज़ा से तू वाकिफ है वही वज़ा किसी और को भी यहाँ ला सकती है साली वहमी तो अरे तो कोई एकाएक थोड़े ही सिर पर आ खड़ा होगा कोई आवाज तो होगी उसके आने किया नहीं हाँ लेकिन जब आवाज होगी तो संभल जाएंगे वो सोचेगा नहीं हम यहाँ क्या करते थे टूरिस है साइट सीइंग पर है लेकिन ये भुथा खंडे है हमें क्या मालूम था भीतर आने पर ही तो मालूम हुआ हूँ पर अब चुपकर न पर-पर दोक्षन खामोशी में गुजरे सब तो करो मेरे से नहीं होता अरे बाह तो न तोड़ो तो हाथ हटा क्या करोगे हटाएगी तो पता लगेगा न साली कुछ क्षन खामोशी रही उस दोरान खंबे के पीछे से निकल कर विमल प्रेत की तरह उनके करीब पहुँचा अब उसके चहरे पर सैंटम वाला वो मुखोटा चड़ा था जो उसने दो दिन पहले किनारी बाजार से खरीदा था जहां की वैसे साजो सामान की बहुताहत में दुकाने थी वो उनके सिर पर जा खड़ा हुआ तो उन्हें उसकी खब लगी वो छितक कर एक दूसरे से अलग हुए बधवास लड़की अपने अस्तव्यस्थ कप्रे व्यवस्थित करने लगी ओनी पॉनी वैसी हरकत अर्मान ने भी की कौन है बे? फिर कड़क कर बोला अंधा है विमल शांती से बोला दिखाई नहीं देता? चलता बन यहां से अभी अभी पहले जरा वो लड़की की तरफ घुमा तू इसकी सगे वाली है? न नहीं वो बड़ी मुश्किल से बोल पाई ये मेरा कुछ नहीं लगता आगे लगने वाला हो नहीं नहीं अभी जो करने जा रही थी गैर के साथ करने जा रही थी? ये ये जबरदस्ती मुझे यहां ले आया खहरजा साली अर्मान गुर्राया साली विमल की भवे उठीन तू साली है इसकी? न नहीं अभी ये बोला तो गग गाली गाली के तौर पर बोला तो ये जबरदस्ती तुझे यहां लाया? हाँ अभी ये जो करने पर आमादा था वो जबरदस्ती करना? लड़की से जवाब देते न बना वो बेचेमी से पहलू बदलने लगी यहां इसका अंजाम बुरा होने वाला है तू उसमें शरीक होना चाहती है कौन साला कहता है? अर्मान पूर्ववत आवेश से बोला मेरा अंजाम बुरा होने वाला है तुझे मेरे सिवाए कोई दिखाई दे रहा है यहां तू है कौन? बोलूँगा अभी मैं लड़की से बात कर रहा हूँ मेरे से बात कर मादर दो मिनट सबर कर ले फिर मैंने तेरे से ही बात करनी है विमल एक क्षण ठिट का फिर बोला प्लीज क्या बात करनी है? तू सुनेगा न? उसके जब्डे भिंचे मैंने एक सवाल किया था संबोधित हुआ, जवाब दे विमल लड़की से ना नहीं नहीं शरीक होना चाहती मोबंद रख सकती है हाँ अभी तो ना रख सकी खामोशी खैर रखेगी? हाँ, हाँ मैं तुझे चला जाने दू तो सेफ जगा पहुँचकर याद रख पाएगी कि तूने मुव बंद रखना है पुलीस को फोन नहीं करना? पुलीस को फोन हरगिस नहीं बॉइफ्रेंड की खातिर बॉइफ्रेंड मैं नहीं जानती ये कौन है यू बिच अर्मान फुम्फकारा मैं जिन्दगी में दोबारा इसकी सूरत नहीं देखना चाहती मुझे नहीं पता ये कौन है ठहर जा, कुत्ती अर्मान उस पर जपता विमल ने उसे रास्ते में ही थामा और परे धकेल दिया वो फिल जपता तो विमल का एक इतना प्रचंड घूंसा उसके जबने पर पड़ा की वो धराशाई हो गया बड़ी मुश्किल से वो उटकर खड़ा हुआ एक हाथ से वो जबना टतोलने लगा तूटा नहीं है विमल यू बोला जैसे उसे तसली दे रहा हो मैंने खा सहतियाद बरती की न टूटे तूट जाए तो वायर करना पड़ता है बहुत तकलीफ होती है खाया प्या भी नहीं जाता बोला भी नहीं जाता क्या समझा वो खामोश रहा विमल ने कुछ क्षण किसी प्रतिक्रिया का इंतजार किया फिर वापिस लड़की की तरफ आकरशित हुआ तूब बहुत खूपसूरत है वो बोला थैक्यू अब तक भैसे त्रस्ट लड़की मुसकरा कर इठला कर बोली लेकिन खूपसूरती सदा साथ नहीं देती तभी कभी तो जीवन की तरफ शरभंगुर साबित होती है म मैं समझी नहीं अंग भंग हो जाए तो सुंदरिया जिस रूप को शीशे में देखती अगाती नहीं उसकी परचाई से दरने लगती है म मैं अभी भी नहीं समझी क्योंकि अभी मैंने समझाया नहीं अब समझाता विमल ने जेब से नाईयों वाला उस तरह निकाला और आगे बढ़कर उसकी नाग पर रख दिया लड़की सिर से पाफ तक कापी ताजिन्दगी विमल का स्वर एकाएक हिंसक हुआ शीशा नहीं देख पाएगी नहीं वो बड़ी मुश्किल से बोल पाई नहीं एक जटका नीचे की तरफ अंग भंग जलवे खत्मा गुलजार खत्मा बहार खत्मा नहीं वो फुस फुस आई फिर भले ही बाहर निकलते ही यहां जो देखा उसकी दुहाई देने लगना मैं होंट सी लूंगी जुबान को ताला लगा लूंगी किसी को पुछ नहीं बोलूंगी मैं सीधी घर जाऊंगी मुझे तेरी बात पर एदबार है फिर भी ताकीत के तौर पर उस तरह इतना तेज था कि उसके बाल बराबर दबाव से नाक पर खून की एक बूर चहचुहा आई लड़की को पहले तो कुछ पता ही ना लगा फिर उसने जिजखते हुए अपनी नाक को चुआ तो नाक पर की खून की बूंद उसकी उंगली के पोर पर चमकी उसके चहरे पर हाहाकारी भाव आए जा उसने यू विमल की तरफ देखा जैसे जो सुना उस पर यकीन ना आ रहा हो अपने उस अंजाम को याद करती जा जो हो सकता था पर ना हुआ वो हिली आगे बढ़ी फिर एकाएक जैसे उसके पैरों में पंक लग गए विमल अर्मान की ओर घूमा अर्मान मोह बाए नेत्र फैलाए सब नजारा देख रहा था अब विमल बोला मैं जो पूछब तूने उसका जवाब देना है उसके चहरे पर अनिश्य के भाव आए मुझे ऐसी शकल बना के न दिखा तू खामोश नहीं रह सकता क्या जानना चाहते हो पिछले से पिछले सोमवार शाम को तू कहा था मैं कहा था जवाब दे भई सवाल न कर जारा तारीक को सोमवार के दिन शाम साथ बजे के बाद कहा था याद नहीं याद कर क्या याद करूँ जो मेरी हर शाम की रूटीन होती है उसी में मसरूफ था दोस्तों के साथ तहीं तफ्रीर में ही रहा होंगा गोल मोल जवाब नहीं चलेगा पात को सोच समझ फिर ठीक से याद करके बोल कि सोंबार 11 तारिक की शाम 7 बजे के बाद तू कहा था किन दोस्तों के साथ था और तुम सब क्या कर रहे थे बोला तो तफ्रीर कर रहे थे दोस्त कौन थे? तफ्रीर की किस्म क्या थी? याद नहीं याद कर याद नहीं याद कर भाई बोला न याद नहीं याद कर जरूरी है याद करना किसके लिए? मेरे लिए, लेकिन तेरे लिए भी बराबर मेरे लिए क्यों? क्योंकि जवाब पर तेरी जान का दारोंगार है वो हडबडाया फिर भी, फिर बोला पता तो लगे कि याद करना क्यों जरूरी है? लगेगा पहले जवाब दे याद नहीं तो तू नहीं बोलेगा? बोल तो रहा हूँ, बोल तो रहा हूँ, याद नहीं हम्व लगता है मेरी नर्मी तुझे गुम्रा कर रही है वो खामोश रहा उसकी सूरत से धृष्टता ज़लकी लगता है तू भूल गया है कि उस तरह अभी भी मेरे हाथ में है कतो नक्ता मर्द भी अच्छा नहीं लगता, अभी पहले धार पर रख विमल ने उस तरह वाला हाथ हवा में उठाया उसकी विमल से आख मिली तो उसे उसमें मौत नाच्टी दिखाई दी, हाथ नीचे करो वो फंसे कंड से बोला, विमल ने जैसे सुना ही नहीं सिर हिलाया, फिर हाथ नीचे किया, उस शाम हम कनौट प्लेस में थे बहुत जल्दी याद आ गया, वो खामोश रहा, हम में कौन-कौन शामिल थे? मैं और मेरे तीन दोस्त, कनौट प्लेस में कहा? एक बार में, बार का नाम बोल, ननाम तो याद नहीं कहा था? जन्पत की साइड में कनौट प्लेस के आउटर सरकल में कहीं था नाम क्यों नहीं याद? बस नहीं याद, सच पूछो तो नाम की तरफ हम में से किसी ने ध्यान ही नहीं दिया था कनौट प्लेस में आज की तारीक में 10-20-50 नहीं, 200 बार है कहीं खड़े सिर उठाओ, सामने बार दिखाई देता है एसा ही हमारे साथ हुआ, बरामदे में खड़े बतिया रहे थे सिर उठाया तो पाया बार के सामने खड़े थे, बस भीतर जा बैठे कब तक रहे वहाँ? मेरे ख्याल से ग्यारा तो बस ही गए थे, क्योंकि दिनर भी हमने वही किया था इतनी सी बात पर हुज़त क्यों की? हुज़त न की, एक बारगी तो सच में ही याद नहीं आया था दोस्त हालिया थे या पुराने? पुराने, जिग्री? हाँ तीनो? हाँ नाम बोलो, सच बोलना, जूट बोला तो अंजाम बुरा होगा नीरश चावला, यादवेंद्र थाकुर, भूशन तिवारी तीनों जिग्री? हाँ रेगुलर मिलना जुलना? हाँ तेरे पास मोबाइल कौन सा है? आइफोन एट वो तो लेटिस्ट है मैंने देखा नहीं कभी, देखे जरा वो हिचकिचाया विमल ने अपलक उसे देखा वो निगा चुराने लगा विमल ने उसके गले से उस तरे की धार लगा दी और खुद जेप से उसका मोबाइल फोन निकाला, कुछ खशन उसने फोन का मुआयना किया चावला ठाकुर तिवारी फिर बोला, सब तेरे जिगरी, एक का भी कांट्रेक्स में नाम दर्ज नहीं ना फेवरेट्स में नरी सेंस में क्यों भला तीनों में से किसी के पास भी मोबाल नहीं है उससे जवाब देते ना बना जूट ही बोला आखिर मेरी वार्निंग को किसी खातिर में ना लाया मैं पूरा इडियट लगा तेरे को जिसके आगे तेरा जूट चल जाना था वो परे देखने लगा विमल ने एक जापड उसके चहरे पर रसीद किया जिसका इरादा उसको चोट पहुचाना नहीं उसको बेजज़त करना था उसका मनोबल तोड़ना था अपमान से जलता वो अपना गाल सहलाने लगा घूम जा विमल सक्ती से बोला आगत के खिलाफ बिना वज़़ पूछे बिना हुज़त किये ततकाल वो विमल की तरफ तीट सेर कर खड़ा हुआ विमल ने जेप से एक स्टील वायर का रोल निकाला तार महीन थी लेकिन प्यानो वायर की तरह मजबूत थी उसने अर्मान के दोनों हाथ थाम कर जबरन उसकी पीठ पीछे किये और तार की मदद से कलाईयों के करीब उन्हें आपस में बांध दिया फिर उसने उसे फर्ष पर बैठने का आदेश दिया और वैसे ही तखनों के पास उसके पाव बांधे आखिर वो उकडू उसके सामने बैठा क्या मतलब है इसका अर्मान कठिन स्वर में बोला अभी तू जानता नहीं है मैं कौन हूं भी कहना होगा विमल सहेज भाव से बोला कग्या चाहते हो हाँ ये टोन ठीक है मैं दो एहम बातों की तरफ तेरी तवज्जो दिलाना चाहता हूं पहली ये है कि तेरे हाथ पाव रसी से नहीं प्यानो वायर से बंधे हैं मैं तेरे को इसी हालत में छोड़ के यहां से चल दूँगा तो पीछे खुद को बंधन मुक्त करने की तेरी भरपूर कोशिश होगी बंधन धीले करने की खातिर स्वाभाविक है कि तू अपने हाथ पाव उमेधेगा हाथ पाव रसी से बंधे हो तो ऐसा करने से रसी की पकड धीली हो जाती है और आखिर बंधक हाथों को आजाद करने में काम्याब हो जाता है फिर पाव खोल लेना मामूली बात होती है लेकिन हाथ पाव वैसे वायर से बंदे हो जैसे तेरे बंदे हैं, तो हाथ पाव उमेटने का नतीजा उलट निकलता है वायर धीली पढ़ने की जदचमडी में धंसने लगती है, और जहां धंसती है, वहाँ से खोन निकलने लगता है, समझ रहा है न मैं क्या कह रहा हूँ? समझ तो रहा हूँ लेकिन तू तुम दो बाते कहना चाहते थे, दूसरी बोलो बोलता हूँ, उस परली दीवार की तरफ देख क्या है वहाँ जहां मों फर्ष से मिलती है, वहाँ तवज्जो दे, रोशनी कदरन कम है लेकिन फिर भी गौर से देखेगा, तो तुझे कुछ साफ दिखाई देगा, दिखाई दिया हाँ क्या चीन्तिया है, लंबी कतार में उनमें कोई खूबी दिखाई दी हो नहीं कोई बात नहीं, मैं बताता हूँ, खूबी, पहली बात तो ये है कि वो काली नहीं, लाल है, और दूसरी बात ये है कि वो चीन्तिया नहीं, चीन्ते है तो इन लाल चीन्तों में एक खासियत होती है, क्या? खून से अच्रेक्ट होते हैं, खून की मुष्क दूर से ही पा लेते हैं, और फिर अपनी दगर छोड़कर मुष्क के पीछे चल देते हैं होता होगा ऐसा, मुझे क्यों अता रहे हो? नहीं समझा? नहीं भई, तू बंधन मुक्त होने की कोशिश करेगा, इस कोशिश में वायर से चमडी कतेगी, खून रिसने लगेगा, खून की मुष्क उन चीन्तों तक पहुँचेगी और फॉरण उनका मरकज वो मुकाम बन जाएगा जहां से खून की मुष्क उठ रही होगी तो तू तो वाके कुछ नहीं समझा, यार, अरे, दो घंते में वो कोहनियों तक तेरी बाह चट कर जाएंगे, न खाल बचेगी, न मास, एन जख सफेध हड्या निकाल देंगे, फिर क्यानों वायर तो अपने आप ही कलाईयों से अलग हो जाएगी, लेकिन पिंजर बन गए हा अपनी जुबान बंद रख पाएगा, उसने अपने एकाइक सूख हाएं होठोन पर जुबान फेरी, अब क्योंकि तुझे इस जिल की खबर लग गई है, इसलिए तेरी भरपूर कोशिश होगी की तार तेरी चमडी न चीलने पाए, खून न रिसने पाए, नहीं, उसने ज कब क्या करोगे? तेरी जीन्स का पाँचा फाड कर, विमल ने जेप से रेजर निकाल कर फिर हाथ में ले लिया, तेरी एक पिंदली पर हलका सा, छोटा सा कोई तीन इंच लंबा कट लगाऊंगा, गहरा बिलकुल नहीं, उथला, जो स्किन तक ही रहे, फ्रलेश तक न ऐसा की बस खोन रिषने लगे, तुझे कुछ महसूस नहीं होगा, बस हलकी सी नब्स चलती लगेगी पिंदली पर, फिफिर? फिर क्या? फिर मैं लाल चीन्तों को तेरी कांग पर पिकनिक करते देखूंगा, बीच बीच में अपना सवाल दोहराओंगा कि ग्यारा तारीक स लुमवार की शाम को तेरा क्या शगल था? हड़ी जाकने लगने तक भी तू खामोश रहेगा, जवाब नहीं देगा तो मैं अपनी हार मान लूँगा, मेरा बाप तुझे जिन्दा नहीं छोड़ेगा. बशर्ते कि जान जाएगा कि किसे जिन्दा नहीं छोड़ना, अब M पेले चाचा के नाम से भी धमकी जारी कर, कोई और सूर्मा बाकी हो तो उसका भी नाम. आजमा तु तुम जानना क्यों चाते हो कि उस सोमवार शाम को मैं कहा था, बड़ी देर में पूछना सूझा. बोलो बोलूंगा, पहले अपनी कथा कहो दोस्तों के साथ था, मेरे तीन दोस उस शाम कोई पांच बजे मेरे घर आये थे और ड्रिंक्स की दिमान करने लगे थे मेरे पास घर में विस्की की एक बोतल थी, जो हम चारों ने शेर की, बोतल साड़े साथ सो मिलिलिलिटर की थी जो खम होती पता ही ना लगी वो और पीना चाहते थे लेकिन उस दिन ड्राई दे था, बाजार से और बोतल नहीं ख्रीदी जा सकती थी फिर और पीने को गुरगाव बाडर जाने का फैसला हुआ, हम कार में सवार होकर घर से निकले रास्ते में एक अंधेरी स्ट्रैच थी जिस पर एक अकेली नौजवान औरत चली आ रही थी, नशे में दोस्तों पर पता नहीं या जुनून सवार हुआ कि गोली की तरह उन्होंने उसे उठा लेने का फैसला कर लिया तू तो यू कह रहा है जैसे कि उस फैसले में तू शामिल नहीं था, उसका सर जुग गया शामिल था, फिर धीरे से बोला जिगरी दोस्त थे, वन फॉर आल आल फॉर वन जैसी मजबूत दोस्ती थी लेकिन क्या लेकिन? मैं अपने ही इलाके में ऐसी वारदात करने के हक में नहीं था मैंने ऐसा बोला भी लेकिन दोस्तों ने उस बात पर कान से मक्खी उड़ाई हमने उसे उठा के कार में डाल लिया और ले उड़े उसकी सूरत न देखी न बोला न वो अंधेरी स्ट्रैच थी वहां स्ट्रीट लाइट्स नहीं जल रही थी कार में तो देखी होगी कार में तो बिलकुल अंधेरा था शीशों पर परदे पड़े थे विंड स्क्रीन के रास्ते चैफिक लाइट की कभी कोई रोशनी भीतर पड़ती थी तो वो इतनी वक्ती होती थी कि कुछ दिखता ही नहीं था फिर पता नहीं कहा से उसमें इतनी ताकत आ गई थी कि वो अकेली ही हम पर भारी पड़ने लगी थी आई सी लेकिन आखिर तो औरत थी अकेली कब तक लड़ती आखिर तो उसने काबू में आना ही था ठीक, सिर्ट ऐसा होने की नौबत आती जान पड़ रही थी कि बीच में विघना आ गया क्या हुआ उस औरत से हाथा पाए के दोरान कार की पीछे की एक खिरकी का परदा उखर गया था जिसकी वज़र से भीतर क्या हो रहा था बगल से गुजरती एक जीप वालों के नोटिस में आ गया जीप में कई सिख लड़के सवार थे जो जीप को हमारी कार के पैरेलल चलाने लगे और जोर जोर से हौन बजाने लगे फिर एक सिख लड़का हमें एकाएक मोबाईल के हवाले हुआ दिखाई दिया वो पुलीस कंच्रोल रूम को फोन करता तो पुलीस का उड़ंदस्ता हमें वहीं इंटरसेप्ट कर सकता था नतीस्तन हमारी कार एक मोड काटने के लिए जब कदरन स्लो हुई तो हमने कार का एक दर्वाजा खोला और चलती कार मेंसे उस औरत को बाहर फेंग दिया क्या हुआ उसका क्या पता क्या हुआ दोड़ती कार मेंसे बाहर फेंगी गई थी मर खब गई होगी नहीं भी मरी होगी तो हमें क्या साली कत्खनी बिल्ली ठीक से हमारे काम तो ना आई न अन्जाने में विमल ने दाथ किट-किट आए उसने गलत किया बड़ी मुश्किल से अपने पर काभू पाता हो बोला और क्या? मौज लेती, हमें मौज लेने देती हम पूरे आदर्मान के साथ प्रीपेड टैक्सी पर उसे घर रवाना करते वो तो साली पता नहीं कौन सी मिट्टी की बनी हुई थी कि खून ख्राबे पर आमादा थी इतना प्रोटेस्ट तो कोई कुमारी कन्या भी नहीं करती तुम्हें क्या पता वो कुमारी कन्या थी या नहीं? उम्र में ज्यादा थी, इतनी उम्र तक कोई औरत कुमारी नहीं रह सकती अच्छा हाँ, पर हसीन बहुत थी साली, बनी हुई भी बढ़िया थी, विमल का चहरा लाल होने लगा लेकिन क्या फाइदा? काबू में तो ना आई राजी से पेश आई होती तो हम चार जने त्रिलोग दर्शन करा देते उसे उसे खुद भी करते, लेकिन क्या फाइदा? साली इतनी प्राइम बोडी किसी काम ना आई तो तूने उसकी सूरत न देखी? मैंने क्या? हम चारों में से किसी ने भी न देखी हमारी तो सारी तवज्जों उसको काबू करने में ही लगी रही काबू में आ जाती तो सूरत देखते और भी बहुत कुछ, सब कुछ देखते वो तेरे इलाके की थी, कभी दिखाई दे जाए तो पहचान लेगा कैसे दिखाई दे जाए? बची होगी तब ना अब जवाब दे, इलाके में देखे तो पहचान लेगा उसने उस बात पर विचार किया, फिर इनकार में सिल खिलाया शनाक्त कटकाट से भी होती है औरतों की नहीं होती, अच्छी बनी हो तो सब एक जैसी लगती है औरतों का काफी तर्जुबा है तुझे वो हसा कुछ सिथ हसी फिर संजीदा हुआ जो लड़की अभी यहां से गई, फिट थी तेरे से नहोती तो यहां आती बताओ तो साली कहती थी जबरदस्ती लाया, खुद मरी जा रही थी किस वास्ते? समझो, किस वास्ते? लड़किया पटाने में महारत जान पड़ती है तुझे महारत की कोई जरूरत ही नहीं होती साली फ्री लोडर्स होती है ड्रिंक्स डिनर की अशोरिंस दो, लैविश ट्रीट दो, तयार हो जाती है सभी तो ऐसी नहीं होती तो क्या? मुझे क्या सब चाहिए होती है? अच्छा, ऐसा नहीं है अपनी तो एक ही पॉलिसी है भला, जो न दे उसका भी भला जो दे उसका भी काफी हो गया एकाएक विमल का स्वर शुष्ख हुआ अब नाम बोल नाम बोलू? किसका नाम बोलू? उन दोस्तों का जो उस सोमवार शाम तेरे साथ थे जो उस उस वार्दात में शरीक थे गलत नाम बोल कर मुझे गुमरा करने की कोशिश की तो अंजाम बुरा होगा उसने जोर से थूक निगली उसकी शकल से साफ ऐसा लगा कि असल में उसका यही इरादा था नाम और पूरे पते भी मोबाइल नमबर भी उसने नाम, पते, मोबाइल नमबर सब बोले जो उसके बोलने के साथ साथ विमल ने अपने मोबाइल में नोट्स में दर्ज कर लिये अशोग जोगी पता न्यू राजेंद्र नगर का अकील सैसी निवासी निजामुद्दीन इस्ट अमित गोयल निवासी सैट्टर पंद्रहे, नौइडा, तीसरे नाम और पते पर विमल का माथा ठनका ये अमित गोयल वो बोला इसके पिता का क्या नाम है पिता का नाम वो सत्पकाया हाँ वो तो मुझे मालूम नहीं, कभी जिक्र ही ना आया, नाम न सही, कारोबार तो मालूम होगा वो तो मालूम है पहाडगंज में तिम्बर का बड़ा बिजनेस है पेटा क्या करता है? पिता के बिजनेस में ही है वो भी पहाड़ंज में टिंबर के शोरूम में बैठता है? हमेशा नहीं हमेशा नहीं, क्योंकि अयाशी पर जोर है, उससे फुर्सत मिल जाए तो बाप का हाथ बनताता है, नहीं, वो खामोश रहा जवाब दे, भाई हाँ क्या हाँ? शोरूम पर उसकी हाजरी छित-पुठ ही होती है कैसे मालूम? बस मालूम क्योंकि यारबाशी में हाजरी ज्यादा होती है, ऐसे मालूम? हाँ विमल ने उसके मोबाईल में बारी-बारी तीनों के नाम पंच किये तो पाया तीनों नाम उसमें मौजूद थे और मोबाईल नमबर भी वही थे, जो अर्मान ने बोले थे तीनों नामों के साथ मतर के दाने जितनी नाम के स्वामियों की तस्वीरे थी उसने फोटोस को खोला वहाँ बेशुमार फोटोस दर्स थी, फिर भी वो तीन फोटो उसने जल्दी ही तलाश कर ली जिनसे फोन नमबरों के साथ मतर के दाने के व्यास की फोटो जोड़ी गई थी बाजरिया MMS उसने वो तीनों फोटो अपने फोन पर फारवर्ड की अमित गोयल कार कौन सी चला रहा है? उसने फिर सवाल किया, जो अवेलेबल हो, वो अन्मने भाव से बोला क्या मतलब? उनके पास तीन कारे हैं, जो उनकी कोठी के पहलू की राहदारी में आगे पीछे खड़ी होती है जो सबसे आगे हो, वो उस पर काबिश हो जाता है एक कार आई 20 है अर्मान के चहरे पर हैरानी के भाव आए बाकी दो कौन सी है? एक फोर्ड है शायद इको स्पोर्ट नाम है, दूसरी BMW है BMW सेकंड हैंड बाकी दो नहीं है लेकिन BMW हाँ BMW तो सेकंड हैंड भी बड़ी हैसियत वाले ही रख सकते हैं यानी तकड़ा बिजनेस है तिमबर का बाप का है तो सही रिहायश नौइडा सैक्टर पंद्रहे में यानी तकड़ा क्या, बहुत तकड़ा, क्या कहना चाहते हो? उस रोज जब ये लोग तुम्हारे घर पर आये थे, तो अमित गोईल की कार पर आये थे? कैसे जाना? जवाब दे हाँ कौन सी कार? फोल्ड कौन चला रहा था? मालिक खुद अमित गोईल? वो हिचकिचाया विमल ने कहरबरी निगा से उसे घूरा अकील वो बोला अमित गोईल की कार अकील सैफी चला रहा था? हाँ आती बार भी? जाती बार भी? हाँ इसका मतलब लड़की उठाने के एक्ट में वो शामिल नहीं था? नहीं, वो ड्राइविंग सीट पर था ना लेकिन चलती कार में जो हुआ होने वाला था, उसमें शामिल था हाँ, एक्सिडेंट का रिस्क था लेकिन शामिल था तुम्हें कोई अफसोज है? हाँ, है, तंच माल था, नाहक हाथ से निकल गया, वो सिख लड़के मेरा वो मतलब नहीं था लेकिन खैर, अब बोल क्या ख्याल है? जो कर्तु तुम लोगों ने की, तुम्हें उसकी सजा मिलनी चाहिए या नही? सजा कौन देगा? वो जुदा मसला है काहे की सजा किसी को क्या पदा हमने क्या किया? उपर वाले को पता है, वो सब देखता है वो सजा देने नीचे आएगा तकट भएगा कहते हैं, उसकी लाठी बयावाज होती है, उपर से ही चलती है बचकानी बाते हैं यानि तुझे सजा का कोई खौफ नहीं? नॉनसेंस अभी तेरे साथ जो बीत रही है, तू इसको सजा नहीं मानता? देखो, अब मुझे तुम कुछ और ही जान पड़ रहे हो, और क्या? अगर तुम कोई लुटेरे हो तो मेरा आइफोन तो पहले ही तुम्हारे पास है जेब में पर्स है, वो भी निकाल लो, घड़ी उतार लो, चेन जपट लो विमल हसा रईस बाप का बेटा है न तुम्हें क्या पता? इसलिए ये तेरे लिए मामूली नुकसान होंगे लेकिन तेरे प्रारब्ध में तेरा बड़ा नुकसान लिखा है बबड़ा नुकसान फैमिली ज्वेल्स का, क्या? तुम हमारे घर पर चोड़ी लेकिन पहले ये नुकसान तेरे दोस्तों का होगा तेरा नंबर आखिर में आएगा कक्या क्या पक रहे हो? आपदा से ज्यादा आपदा का इंतजार भारी पड़ता है तेरी जिन्दगी के आइंदा दिन तेरे पर भारी, बहुत भारी पड़ने वाले हैं खामखा लंबी-लंबी छोड़ रहे हो विमल ने उसका मोबाइल उसके करीब फर्ष पर रख दिया चलता हूँ फिर बोला चलता है, वो बौकलाया, मेरे को खोल के तो जा बधिया आगे संकट दिखाई दिया तो अदब भूल गया मेरे को खोल के तो जाओ खुद खोलना म मैं मैं कैसे एक गुड न्यूस है तेरे वास्ते कक्या वो लाल चींतिया चींतिया ही है चींते नहीं है, और उनमें ताजा खून से अट्राक्ट होने वाली कोई खूबी नहीं उसके नेत्र फैले अरे, खोल जाओ तू अब जय हिंद इतना तो बताते जाओ कि तुम हो कौन? मैं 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 हूँ मैं कौन? फैंटम दिघोस्थ हूँ वास्त पीछे फरियात करते अर्मान को छोड़कर लंबे डग भरता वो वहां से रुखसत हो गया 22 नवंबर शुक्रवार मुबारक अली से विमल सिर्फ एक बार मिला था जबकि उसने दिल्ली में कदम रखा था ताकि उसे खब्र हो जाती कि वही बसने के इरादे से अब वो दिल्ली में था अब दो महीने बाद दूसरी बार वो उसकी तलाश में निकला था मुबारक अली जो कभी मुंबई का बड़ा मवाली होता था अब एक मुदद से दिल्ली में था और वहां टैक्सी चलाता था सुजान सिंग पार्क में स्थित एमबैसेडर होटल का टैक्सी स्टैंड उसका स्थाइट हिया था वहां से वो कहीं का भी पैसेंजर उठाएं लोट कर वही आता था वो स्टैंड पर मौजूद था एक टैक्सी ज्राइवर अपनी टैक्सी की तरफ इशारा करता उसकी तरफ बढ़ा अरे साहब अपना रेगुलर पैसेंजर है मुबारक अली बोला मैं लेके जाएगा ना तकाल टैक्सी ज्राइवर ठिठक गया इसने सहमती में सिर हिलाया विमल को इशारा करता मुबारक अली अपनी टैक्सी की ओर बढ़ा विमल उसकी टैक्सी के करीब पहुचा सहेज भाव से उसने टैक्सी के पैसेंजर साइड के दरवाजे की तरफ हाथ बढ़ाया पीछू बैठ बाप ततकाल मुबारक अली बोला विमल की भवे उठीन दिरेवर लोग देखता है पैसेंजर को आगे बैठता देखेगा तो क्या सोचेगा पैसेंजर दिरेवर का फिरिंग उसका सगेवाला है तो सही बरोबर पन उनको तो नहीं पताना पन लगता है दिल्वी की जुबान अभी भी पकड में नहीं आई आई ना बरोबर वो तो तेरे को देखकर पुराना टेम याद आ गया इस वास्ते अपने आप ही पुरानी जुबान चल गई ठीट पीछू बैठ मेरे को तेरे से बात करने का करने का ना बरोबर पन पहले इधर से नक्की करने का क्या विमल ने सहमती में सिर हिलाया फिर टैक्सी की पिछली सीट पर सवार हो गया मुबारक अली स्टेरिंग के पीछे बैठा, उसने टैक्सी को पार्विफक से निकाल कर सड़क पर डाला, टैक्सी मंथर गती से चलती लोधी गार्डन के पहलू की सड़क अमरिता शेरगिल मार्क पर पहुँची, वो शांत, खामोश रहायशी इलाका था जहां वाहनों की आ भने पेड की च्छाव में फुटपाथ से लगा कर टैक्सी रोकी, उसने इगनीशन आफ किया और विमल की तरफ घूमा अभी बोल, नहीं, पहले बोल सब खैरियत है, खैरियत विमल के होठोन पर एक विद्रूपूर्ण मुस्कराहट आई, शायद भूल गया कि सवाल किस से कर रहा है मुबारक अली के माथे पर बल पड़े फिर कोई लफ़रा वो बोला चलता है विमल लापरवाही से बोला लेकिन है बरोबर? बड़ा नहीं, ऐसा नहीं जिसे मैं हैंडल न कर सकूँ किसी वास्ते इधर आया? नहीं, तेरे से मिलने के वास्ते इधर आया फिर तो वो क्या कहते हैं? अंग्रेजी में खुशामदीद बोलता है बाप अब तो बहुत टाइम हो गया इधर दिल लग गया? नहीं, बाप पुट आया मुबारक अली के लहजे में उदासी का दिल तो उधरीच लगता था, साला बहुत याद आता है मुंबई लौट सकता नहीं तेरे को मालूम नहीं लौट सकता मेरे पर खून का इल्जाम है उधर इतना ही होता तो गनीमत थी पुलीस हैड़क्वार्टर से एन पुलीस कमिशनर की नाग के नीचे से फरार हुआ वो क्या कहते हैं? अंग्रेजी में कर कर्ट कर्ट तुका और वागले की नवाजिश से हूँ आहद लिया था बाप कि उस नवाजिश के बदले में जिन्दगी में कभी तुका के काम आके दिखाऊंगा साला मौकाइच नहीं मिला तुका पहले ही उपर चला गया वागले भी भेज दिये गए इसलिए डबल मलाल है तुका के काम ना आया सही अगर मैं उसके कातिलों को ही वो काम मैंने कर दिया न मेरे को मुंबई से फरार ना होना पड़ा होता तो मैं करता एक ही बात है तूने किया तेरे अजीज ने किया एक ही बात है वो तो है भाजे कैसे हैं? सब खैरियत से हैं, तेरे को याद करते हैं, थास तोर से अली, वली चौदा हाँ, अल्ला के करम से नाम याद रहते हैं, सब के नाम तो याद रहते हैं, लेकिन कभी कभार ये मुगालता हो जाता है, कि कौन सा नाम किसका है अली वली जुडवा है इसलिए नहीं हाश्मी संजीदा सूरत है उची तालिम्याफरता है फिर चश्मा लगाता है जो बाकी भांजों में से कोई नहीं लगाता कुछ और के भी ऐसे वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में शिनाक्ती निशान है बाकियों में घिच पिच कर बैठत हूँ तकिया कलाम बरकरार है क्योंकि आदत में शुमार है सिर पर बाल है हाँ खलवाट खोपडी से मैं आजिस था खलवाट खोपडी और दाड़ी सूरत में तब्दीली लाने के लिए थी फिर जब पता लगा कि इधर मेरे को पहचानने वाला कोई नहीं था तो किनारा किया दाड़ी से खलवाट खोपडी से ठीक अभी बोल कैसे आया मेरे से मिलने आया मिल लिया न अभी बाकी बोल बाकी बोलू बाकी क्या बोलू जो तेरे जेहन में है मेरे जेहन में तो कुछ नहीं है बाप मुबारक अली से बात छुपाना और गाई से पेट छुपाना एकीच बात ऐसा बरोबर अब बोल खास कुछ नहीं है बोलने को ऐसे ही एक सवाल उठा था जेहन में सोचा तेरे से साजा करू किस बाबत? हिस्डो की बाबत क्या बोला बाब? दिल्ली गेट से, राजगाट से, आईटीओं से जब भी गुजरता हूं हिज्डो को रैड सिगनल पर खड़े कारवालों से भीक मांते देखता हूं भीक नहीं, बाब भीक नहीं, वसूली क्या? वसूली करते हैं कमबक्त मारे, उंगलियों में मोडे हुए नोट फनसाए होते हैं ताकि देखने वाले को वो क्या कहते हैं? अंग्रेजी में इशारा मिल जाए कि वो चिल्लर का कारोबार नहीं था, कम से कम दस का नोट कबूल करते हैं जबकि नुमायश के लिए उंगलियों में पचास के, सो के नोट भी अटकाए होते हैं मिया, मुझे उनके कारोबार से कुछ लेना देना नहीं था, मेरा सवाल तो किसी और ही मुद्दे की बाबत था और मुद्दा क्या, खुलासा कर, हिजरे आते कहा से हैं, क्या मतलब, ये खुद तो मल्टीपलाई कर नहीं सकते क्या नहीं कर सकते, अपने तादाद नहीं बढ़ा सकते, क्योंकि हिजरे हैं, तादाद बढ़ाने के लिए जो करना जरूरी होता है वो करने के नाकाबिल हैं फिर तादाद बढ़ती कैसे है इनकी उन्हें तो जिंदगी मौत की साइकल के हवाले धीरे-धीरे खम हो जाना चाहिए लेकिन खम तो नहीं हो जाते मरने वालों की जगह लेने के लिए नए आजाते हैं नए कहां से आजाते हैं कैसे आ जाते हैं? मुबारक अली ने जवाब न दिया, कईक्षन वो खामोश रहा, आखिर बोला. बोली तो, जब मैं छोटा था तो देहात में सुना करता था कि कभी किसी घर में इत्तफाक से घरवानों की बदकिस्मती कहूं तो बहतर होगा. बच्चा हिजडा पैदा हो जाता था तो हिजडों को देज सबेर उसकी खबर लग जाती थी और वो उस पर अपना दावा ठोकने आ जाते थे. क्या करते थे? मांग करते थे बाकाइदा की बच्चा उनके हवाले किया जाए. वो उन जैसा पैदा हुआ था तो उस पर उनी का हग बनता था. बाप अपना वो हग हासल करने के लिए वो खून खराबे पर उतर आते थे और बच्चे को कबजा के ही मानते थे. पुलीस दखल नहीं देती थी? निरे देहात में पुलीस कहा होती थी? करीब कहीं चौकी होती थी तो वहां का एक सिपाही पुलीस की हाजरी दर्स कराने के लिए कभी कभार गाव का चक्कर लगा लेता था. ऐसा कभी अगर होता था, तो अब मुम्किन नहीं. अब मेरे देहात में भी इतनी धांदली नहीं चल सकती कि कोई जबरन किसी का बच्चा छीनने आ जाए और गाव में उसकी सक्त मुखालफत नहो. बात तो तेरी दुरुस्त है. तो? तो तू बोल. मैं बोलू? अरे, मैं यहां बोलने नहीं आया, सुनने आया. ठीक है, मैं पता करूँगा, वो क्या कहते हैं? अंग्रेजी में तफ्तीश करूँगा इस बाबत. फिर मालूमात की खब करूँगा तेरे को. कैसे? फोन करूँगा. बढ़िया. चौबीस नवंबर, रवीवार. तीसरे इतवार के. दिन मुबारत अली का फोन आया. तेरे को कमरा बंगश मालूम? उसमें पूछा. मालूम. विमल बोला. उधर परवेस्टी स्टाल. बीच बाजार में. मालूम वो भी. परवेस्टी स्टाल के मालिक का नाम है. वहाँ पहुँच. और आके परवेस्ट को बोल मुबारक अली से मिलने का. परवेस्ट वहाँ होगा. हमेशा होता है. न हो तो ही स्टाल बंध होता है. आता हूँ. कमरा बंगश जामा मजज़ित के करीब का एक प्राची मुस्लिम इलाका था. ती स्टाल का मालिक परवेस्टाल पर मौजूद था. विमल वहाँ जाके खड़ा ही हुआ था कि वो खुद ही बोल पड़ा मुबारक अली से मिलना है. हाँ. विमल बोला. हाँ. साहब हो. स्टाल के बाजू में ही एक संकरी गली थी गली. ज्यादा लंबी नहीं थी. वो आगे से बंद थी और वहाँ एक नकाशिदार लकडी का बंद दर्वाजा था. परवेज ने सांकल खट-खटाई तो कोई दस साल के एक लड़के ने दर्वाजा खोला. बाबू साहब को परवेज ने आदेश दिया. बड़े मिया के पास लेके जा. लड़के ने सहमती में सिर हिलाया और एक और हटकर ख़रा हो गया. परवेज ने विमल को भीतर दाखिल होने का इशारा किया और खुद वहां से रुखसत हो गया. लड़के ने उसे एक बड़े कमरे में पहुँचाया और तीछे दर्वाजा भिरकाता खुद खामोशी से वहां से चला गया. कमरे में मुबारक अली मौजूद था. उसके करीब एक नहायत खूपसूरत युहती बैठी थी. वो पोलका डॉट्स के डिजाइन वाली वैसी लेडिंग्स पहने थी जो कैप्रीज कहलाती थी. उपर वो एक गोल गले की पूरी बाह की काइप्स कीवी पहने थी जिसमें से उसके उरोजों का उत्तेजक उभार स्पष्ट प्रकट हो रहा था. उसके कते हुए स्ट्रेट बाल बहुत आधुनिक, बहुत स्टाइलिश थे और चेहरे पर बहुत सलीके का मेकप था. विमल के स्वागत में मुबारक अली उठकर खड़ा हुआ तो वो भी खड़ी हो गई और बड़े अदब से मुस्कराई ये कॉल है. मुबारक अली बोला, वो क्या कहते हैं? अंग्रेजी में फास्ट करके फिरिंड है. नमस्ते कर, युवती ने बड़ी अदा से तनिक जुप कर दोनों हाथ जोड़कर नमस्ते की. बाप ये, ये है. नमस्ते बहन जी. विमल बोला, मुबारक अली बर्बस हसा, युवती ने भी बड़ी अदा से, बड़ी नजाकत से हसी में उसका साथ दिया. क्या हुआ? विमल तनिक हक्बकाया, बता, भई, मुबारक अली बोला, युवती ने सहमती से सिर हिलाया. अच्छी तरह से देखिया? आवाज से विमल से मुखातिब हुई, क्या? विमल फिर हर्बर आया. मुझे? तुम्हे? हाँ, देख लिया. अच्छी तरह से? हाँ, भई. कैसी लगी मैं? बढ़िया. बस बढ़िया. फिर महीन, मधुर. बहुत बढ़िया. ब्यूटीफुल. लाइक ए फिल्म स्टार. पानी आया मुख में? क्या? फिर वो मुबारक अली से मुखादिब हुआ रे मिया, ये कैसे सवाल कर रही है? मुबारक अली मुस्कुराया. जवाब दे. फिर बोला. जवाब दू. हाँ, बेचारी इतनी मनुहार से पूछ रही है. नहीं, विमल वापिस युवती की ओर देखता बोला. नहीं आया. अरे, युवती ने बड़ी अदा से हैरानी जताई क्यों भला? क्योंकि मैं शादी शुदा मर्द हूँ, आई ए में हैपीली मैरीड मैं. इसलिए सामने जले भी दिखाए दे तो मुह में रख लेने को दिल नहीं मचलता. दिल का क्या है? दिल तो लोभी कुट्ता है. ब्रावू! पसंद आए जनाब, आप मुझे. फिर उसने कहीं से एक तॉलिया बरामत किया. मेज पर पड़ी मिनरल वाटर की बोतल के पानी से उसे भिगोया और कहीं बार रगड कर अपने चहरे पर सिराया. उसने तॉलिया एक और डाला तो विमल ने पाया उसके चहरे पर से तमाम मेकप उतर चुका था. अब होंट पहले जैसे भरेब्रे और चित्ता करशक नहीं लग रहे थे. उसके होंट पतले थे. लेकिन उन पर लिपस्टिक इस धंग से पोती गई थी कि भरेब्रे जान पड़ते थे. चहरे से मेकप की परत हज जाने पर अब रगर करकी गई शेव का भी आभास मिल रहा था. वो हरापन जलक रहा था जो क्लोस शेव के बाद नौजवान शक्स की चम्री पर से जलकता है. मेस पर एक बैक पड़ा था, जिसमें से उसने पहले एक शर्ट निकाल कर पहनी, फिर जीन्स निकाल कर कैप्रीस के उपर ही पहनी. अब वो एक साधारन शक्ल सूरत वाला युवक लग रहा था, युवती जैसे जादू के जोर से गायब हो गई थी, विमल को देखता वो मुस्कुराया. विमल मुह बाए उसे देखता रहा. ये मुबारत अली राजदाराना लहजे से बोला वो है. कम्माल है, विमल के मुह से निकला. है न, इसका जल्वा जोबन देखकर ही रैड लाइट पर खड़े कारवाले इसे कोई बड़ा नोट थमा देते हैं. जानते बूझते विमल के मुह से निकला की हिजरा है. ये हिजरे के नाम से चिद्धा है, किनर बोल? सौरी. वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में? बोल बे क्या कहते हैं अंग्रेजी में? अल्तमश भारी, खुर्दुरी, मर्दाना. आइडियल. आवाज में बोला आदर्श. वही आई करके दील. वही मानता है. पढ़ा लिखा है. अंदर स्कोर. मुबारक अली बोला. विमल ने पूछा, सात्वी से उठा हूँ. अल्तमश यू बोला जैसे कोई गुना कबूल कर रहा हो. फिर भी आइडियल, ब्रावो, जैसे अलफाज से वाकिफ है. इंगलिश पढ़ने, बोलने का बहुत शौक था. अर्मान था कि मैं भी इंगलिश में गुफ्तगू कर सकू. इसलिए स्कूल छूट जाने बाद, बहुत बाद, जैसे तैसे ओनी पॉनी सीखी. सात्वी से क्यों उठा? स्कूल में लड़के तंग करते थे, छक्का बोलते थे, तीचर भी मजाक उड़ाते थे, हमजमातियों से ज्यादा परेशान करते थे, स्कूल में बने रहना दूभर हो गया था. ओ, मैं सात्वी तक तो पढ़ा, अमूमन तो मेरे जैसों ने स्कूल की शकल भी नहीं देखी होती, यानि तमाम के तमाम किन्नर अनपड, तमाम तो नहीं, शायद सुनकर हैरानी हो आपको की दिल्ली में ही मेरे जैसों में से पाँच फीसदी ऐसे हैं, जो ग्रैजुएट है ग्रैजुएट को नौकरी मिल जाती है, असलियत को छुपा के रखे तो मिल जाती है, असलियत खुल जाये तो निकाल बाहर किया जाता है, मेरा एक अपना वाकिफ है, जो पूरी एफीशिंसी से काल सेंटर की नौकरी करता था, कभी ऐसी नौबत नहीं आई थी कि एम्पला लेकिन जो ही पता लगा कि वो वो था, खरे पैर डिस्मिस कर दिया, ये तो नाइनसाफी है, और बड़ी नाइनसाफी पुलीस करती है, अपने साथ हुई ज्यात्ती की शिकायत लेकर कोई चांसजेंडर पुलीस के पास जाता है, तो पुलीस सुनती नहीं, दाट के भगा खिली अलग से उड़ाते हैं, इसी वज़से जब किसी के साथ नाइनसाफी होती है, तो उसकी पुलीस के पास जाने की हिम्मत नहीं होती, कोई किराय पर मकान नहीं देता, बानवे सीसदी को कोई नौकरी नहीं देता, भले ही कितना पढ़े लिखे हों, कभी मिल भी जाती ह तो कम तनख्वावाली मिलती है, ऐसी जिसे कोई दूसरा करने को तयार नहीं होता, तो क्या करते हैं? फूती कदीर को कोशते हैं, और क्या करते हैं? गुजारा कैसे चलता है? मोटे तोर पर शादी ब्या की आुलाद पैदा होने की बधाईयों से भीक मांगने से सेक्स वर्क से कुछ सबजी की, फ्रूट की रहरी भी लगाते हैं ओ! पढ़ाई की बहुत चाह थी मेरे को वो अर्मान भरे स्वर में बोला, पूरी ना हो सकी बैठ के बात करें, वो कैसा रहें? मुबारक अली बोला विमल ने सहमती में सिर हिलाया तीनों बैठ गए विमल और मुबारक अली अगल बगल, अलतमश उनके सामने बड़ी मुश्किल से इसकी खब लगी मुबारक अली बोला, फिर तिराहा बैरम खान के एक चौधरी को बीच में डाला तो काबू में आया थैंक्यू विमल बोला उसने मुसकरा कर थैंक्यू कुबूल किया किनर बहुत है, हिंदोस्तान में कम भी नहीं है, वो बोला सन बीस में सरकारी गिंती हुई थी तो आंक्रा पांच लाग के करीब बताया गया था लेकिन असल आंक्रा साथ लाग बताया जाता है दिल्ली में ही लाग से उपर है इतना फर्ग क्यों? अमूमन बताते नहीं अपने बारे में असलियत छुपा के रखते है ओ आपको जानकर हैरानी होगी कि 57 फीस भी किंडर सेक्स अलाइनमेंट सर्जरी से ठीक हो सकते है नॉर्मल हो सकते है लेकिन सर्जरी की फीस भरने के लिए पैसे नहीं सरकार की कोई मदद नहीं सुप्रीम कोट की तरफ से चानसजेंडर्स की भैतरी के लिए कुछ काईदे कानून मुकरर है लेकिन सरकारी अमला उन पर अमल करने में नाकाम है खुद अपने कानून उनकी भैतरी के लिए लाने में नाकाम है आते कहां से है दस हजार में से एक से तो तादाद में 60 लाख नहीं बन जाते होंगे बनाए जाते हैं वो धीरे से बोला बनाए जाते हैं का क्या मतलब अल्तमश ने मुबारक अली की तरफ देखा समझ बाप मुबारक अली बोला अच्छे भले आदमजात का अद काट दो तो क्या बनेगा वो विमल के चहरे पर देख़त के भाव आए खुलासा कर आदेश दिया मुबारक अली ने अल्तमश को अल्तमश ने सहमती में सिर हिलाया हौले से खंखार कर गला साफ किया फिर सुसन्यत्स्वर में बोला आजकल और एक अर्से से बच्चों की चोरी एक बड़ा कारोबार बन गया है आपको नहीं मालूम तो अब जान लीजिए कि हर सान पचास से पचपन हजार तक बच्चे गायब होते हैं चोरी होते हैं चोरी भी होते हैं और वैसे भी हात में आ जाते हैं वैसे कैसे ? घर से भागे हुए बच्चे होते हैं खोए हुए बच्चे होते हैं गिरोबाज ऐसे बच्चों पर निगाह रखते हैं ओ लेकिन ऐसे गिरोबाज बच्चा चुराएं तो बच्ची की जगह बच्चे को तरजीर देते हैं हैरानी की वात है, ऐसा क्यों? क्योंकि इस कारोबार में लगे लोगों में सब्र नहीं होता, उनको अपनी कर्तूत का फौरी नतीजा चाहिए होता है बच्ची के बड़े होने में धंदे पर बिठाये जाने के काबिल बनने में सानों लग जाते हैं इतना सब उन लोगों से, गिरोबाजों से नहीं होता, बच्चे जल्दी कमाओ बन जाते हैं कैसे? दो तरीके हैं, एक तो उनका अंग भंग करके उन्हें भीक मामने पर लगा देते हैं बच्चा एक तौम से, एक बाह से लाचार है, तो लोगबाग आतन उस पर तरस खाते हैं उसको पैसा देकर पुन्य कमाते हैं तौबा अच्छे भले तंदुरुस बच्चे की तांग तोड़ देते हैं बाह तोड़ देते हैं बच्चा खूबसूरत हो तो काठ ही देते हैं, तांग घुटने से, बाह कोहनी से या कंधी से दाता खूपसूरत निरीह हात या पाव से या दोनों से लाचार बच्चा जब चौराहे पर भीख मांगता है तो लोगों के मन में दया का समंदर ठाठे मारने लगता है आम मंगते को रुपया देते हैं, तो उसको 10 रुपय देते हैं, 20 रुपय देते हैं, कोई कोई तो 150 भी दे देता है, लेकिन कमाई का इतना घिनोना, इतना रिशन्स धन्धा, चार पैसे कमाने के लिए अच्छे भले तंदुरुस बच्चे के हाथ, आफ तोड़ देते हैं, उनको कोई एतराज नहीं, उनको एतराज के काबिल नहीं छोड़ा जाता, मतलब, छोटी उम्र में ही उन्हें नशे की लट लगा दी जाती है, इस हद तक की 13-14 साल का बच्चा ही पक्का नशेरी बन जाता है, शुरू में नशा गिरोबाज उसे मुफरत में देते हैं, बा इसी वजह से इतने छोटे छोटे लड़के भीड भरी बसों में ट्रेनों में ब्लेड चलाना, चाको चलाना सीख जाते हैं, चलती बस ट्रेन से चड़ने उतरने में, जेबे काटने में माहिर हो जाते हैं, पहले चरस गांजा पीना सीखते हैं, फिर सुई भी लगाने लग जाते हैं, फ्रलूइड पीने लगते हैं, फ्रलूइड क्या, स्याही मिटाने के लिए इस्तमाल किया जाने वाला, वाइपनर, उससे भी नशा होता है, धेर पियो तो होता है, एक पंदरा साल का लड़का तो, एक दिन में 20 डबल पी जाता था, डबल क्या, एक पैकिंग में फलूइड की दो शीशी होती है, इसलिए उसे डबल बोलते हैं, पुलीस कोई कार्यवाही नहीं करती, भेक्षा उन्मूलन अभियान के तहट कई बार कुछ बच्चों को पकड़ लेती है, लेकिन उन्हें सिखाया पढ़ाया गया होता है, कि ऐसी नौबत आने पर उन्होंने तोले के मालिक का नाम नहीं लेना, धमकी के तौर पर उसके चेहरे के आगे लोहे की दहक्ती सलाख लहराई जाती है, उसकी मजाल नहीं होती कुछ गलत बोलने की यहीं दोहाई देता है, कि मेले में मा बाप से बिचुर गया था, अब मजबूरी में भीक मांगता था, पुलीस यकीन कर लेती है, नहीं कर लेती तो यकीन कराने का आला होता है, ना टोले के मालिक के पास, क्या? अल्तमश ने उंगली और अंबूठे से सिक्का उचालने का एक्शन किया, रिश्वत पुलीस बच्चों को न भी पकड़े तो उनका हिस्सा उन तक पहुँचता है, तभी तो वो बेकतर चौराहों पर विचरते हैं, फिर भी पकड़ ले तो, तो क्या? बच्चा है, बालिक जैसी सजा तो उसे मिल नहीं सकती, नहीं बालिक की तरह उस पर मुकदमा चलाया जा सकता है, पुलीस वाने या तो शाम तक ठाने में बिधाते हैं, और फिर दो डंडे मार कर भगा देते हैं, या उसे बाल सुधार ग्रिह में भेज देते हैं, जहां का बंदोबस्त इतना जोलजाल होता है, कि दो दिन में वो वहां से भागने की जुगत कर लेता है. कुँ? जो बच्चे शकल सूरत में चोखे हों, उनको शादी ब्याहों में चोरी के लिए लगाया जाता है. वो कैसे? बच्चे को उम्दा कपड़े पहना कर, उम्दा तरीके से सजा कर, पूरी तरह से हाई क्लास बना कर शादी के पंदाल में घुसा दिया जाता है. ऐसे बच्चे पर कौन शक करेगा? जो देखेगा, सहज ही सोच लेगा कि किसी महमान के साथ होगा, या मेजबान की फैमिली से होगा, बच्चा खाता पीता है, और बेरोक्तोक सारे पंदाल में विचरता है, लड़की की शादी हो तो बाप बधाईयों के लिफाफे बतोर रहा होता है, और आगे लड़की की म को थमा रहा होता है, मा वो सारे लिफाफे एक बैट में भरती जाती है, महमानों की आमद घटने पर रैस्ट के लिए जब वो कहीं जाकर बैठती है, तो प्लेट में कुछ खाता, सजा धजा, इजद्दार बच्चा उसके करीब जा बैठता है, और मौका ताड़कर उसकी शादी पर पहनने के लिए खासतोर से खरीदी बेशकीमती सारी पर तोमेटो, सौस गिरा देता है, फोरन औरत को सारी संभालने की, नैपकिन से सौस पोचने की पढ़ जाती है, और लड़का बैग लेकर चमपत हो जाता है, जब तक मा को इस बात की खब लगती है, लड़क वो बैग हात आते ही इसी काम के लिए साथ आये, पंडाल के करीब कहीं छुप कर बैठे दूसरे लड़के को थमा देता है, जो फोरन वहां से हवा हो जाता है, और खुद दुहाई देने लगता है, कि भूखा था, खाने के लालच में घुस आया था, उसे किसी बैग की चो तो क्या? आये दिन शादिया होती है, अगली शादी में आ जाएगा, उससे अगली शादी में आ जाएगा, ठीक ऐसे ही कदरन बड़े बच्चों को रैड लाइट पर खड़ी कारों में से कींती सामान चुराने पर लगाया जाता है, वो क्या करते हैं? कई तरीके आजमाते हैं, मसलन एक बच्चा कार की खिड की ठत्त्रा कर कार चलाते मालिक की तवज्जो अपनी तरफ करता है, और बोल पीछे पैट्रोल लीक कर रहा था, मानिक चैक करने के लिए पीछे जाता है, वो आगे से उसका लैट आप या बैग, या मोबाई या जो भी कींती सामान आगे पड़ा दिखाई दे, चुट्कियों में गायप कर देता है या किसी कार के पिछले पहिये में चुपचाप सुआ घुसेर देते हैं, और आगे चौराहे से पार चले जाते हैं, बत्ती हरी होने पर कार चौराहा पार करती है, तो पहिया बैठ जाता है, मानिक उतर के पहिया तब्दील करने लगता है, जब फारिक होता है, तो पाता है लैप्टॉप गायब है, जाइवर औरत है, तो पाती है, उसका बैग गायब है। हमव। अकेले कार चालक का रैड लाइट पर ध्यान बनताने के उनके पास बहुत तरीके हैं, जिन में से कुछ वो खुद सीख जाते हैं, और कुछ उनके उस्ताद लोग सिखाते हैं। जाते हैं, अब चोरी के सामान के समित न पकरे जाएं तो कैसे उन्हें चोर साबित किया जा सकता है, ठीक। यो पकड में आया बच्चा कभी अपना पता ठीक नहीं बताता, माबाप का नाम भी गलत बताता है, फिर जब उसकी कोट में पेशी होती है, तो वहां नकली माबाप आ जाते हैं। नकली माबाप क्या मतलब? कोई सा मर्द, कोई सी औरत, भले ही वो एक दूसरे को जानते भी नहों बच्चे को, तो वो जानते होते ही नहीं कोट में पेश होते हैं, उसे अपना बच्चा बताते हैं, और उसकी बेगुनाही की दुहाई देते हैं, फिर जमानत कराने के लिए वकील आ जाता है, जो ऐस भाड़े का टट्टू होता है, कि कोई भी बच्चा पकड़ा जाए, दिल्ली के च्छ कोट में से किसी भी कोट में उसका केस लगे, जमानत की अर्जी लगाने के लिए बच्चे की तरफ से वही वकील पेश होगा, मैजिस्ट्रे कमाम रैकेट को समझता है, जानता है पुल बच्चे को जमानत पर छोड़ना पड़ता है, फिर अगली तेशी पर बच्चा गैरहाजर पाया जाता है, और पुलीस को ढूंडे नहीं मिलता क्यों उसका नाम पता, उसके माँ बाप का नाम सब गलत होता है, और डॉट साथ भाई, तोकने के लिए सौरी, तुम्हारी इन बातों से मेरी जनरल नौलज में तो बहुत इजाफा हुआ, लेकिन वो मतलब हल नहीं हुआ जिसकी वज़से तुम यहाँ हूँ, मैं यहाँ हूँ अल्तमश के चहरे पर उल्जन के भाव आए तुमने कहा था गिरोबास बच्चों से दो तरीकों से कमाई करते हैं, एक तरीकी का तुर तुमने बड़ा वसी खुलासा कर दिया, अब दूसरे तरीके पर आओ, दूसरा तरीका क्या है? बच्चों को हिज्ड़ों के किसी तोले को बेच देते हैं, अच्छी कीमत मिलती है अच्छी कीमत चुकाने वाले को क्या मिलता है? उनको अपनी तादाद में इजाफा करने का जरिया मिलता है वो कैसे? वो खरीदे गए बच्चे को जो की पंदरा साल तक का हो सकता है, हिजरा बनाते हैं कैसे? उसका अदद गोटिया उड़ा देते हैं दाता इतना जुल्म उन्हें नहीं लगता, वो ऐसा कदम न उठाएं तो इस फानी दुनिया में उनका वजूद ही बाकी न रहे कैसे करते हैं ये काम, मालूम? इसने सहबती में सिर हिलाया कैसे करते हैं? उसने फिर बैट की तरफ तवज्जो दी, बैट को उसने अपने करीब खीच लिया और फिर उसमें से हरे बांस का कोई एक फुट लंबा तुकड़ा निकाला ये बांस, वो तुकड़ा विमल के सामने करता बोला आधे रास्ते तक बीच में से दो फार कटा हुआ है कहां से कटा हुआ है? ये गौर से देखने पर ही मालूम होता है अभी देखना उसने बांस के उपरी सिरे को दाएं बाएं से पकड़ा और दोनों हाथों को एक दूसरे से विपरीद दिशा में चलाया तो दोनों सिरे चिम्टे की तरह खुल गए उसने हाथ हटाये तो दोनों सिरे फिर वापिस आन मिले ऐसा उसने दो तीन बार किया आपने देखा वो बोला कि बांस के चिरे हुए हिस्से को जबरन खोल कर छोड़ा जाए तो वो यूँ वापिस अपने मुकाम पर आ जाता है जैसे बीच में कोई स्प्रिंग लगा हो हाँ देखा विमल बोला अब ये देखिए उसने बैग में से एक गाजर निकाली बांस के उपरी सिरे को चिम्टे की तरफ फिर खोला दोनों सिरों के बीच में अंकटे हिस्से के करीब गाजर रखी और दोनों सिरों को छोड़ दिया गाजर मजबूती से चिम्टे में फंस गई यूँ कि उसकी एक तरफ सिर्फ जड़ थी और दूसरी तरफ बाकी गाजर थी उसने गाजर को एक उंगली से धकेल कर दिखाया कि वो इतनी मजबूती से बांस में फसी हुई थी कि अपनी जगह से हिल नहीं रही थी बैक से उसने जो अगली आइटम बरामद की वो नाईयों वाला उस तरह था उसने बांस को बाएं हाथ में और उस तरह को खोल के दाएं हाथ में थामा फिर बिना किसी वार्मिंग के उसने उस तरह चलाया गाजर कटकर परे जाकर गिरी वो बांस के करीब एंट जड़ से कटी थी अब बांस की दूसरी तरफ सिर्फ उसकी जड़ दिखाई दे रही थी विमल के चहरे पर हाहारी भाव आए क्या समझे जनाब अल्तमश बोला समझा भई विमल बोला जो समझाना चाहते हो वही समझा तभी तो दहशत में हूँ गाजर अदत की जगत ही गोटियों का कोई गाजर जैसा इंतिजाम मुझे खड़े पैर न सूझा बहरहाल दोनों अदत के लिए यू एक ही वार काफी होता है ये तो जुल्म है बलकि कहर है गुरू इस काम को अंजाम देता है इस काम को पुनर्जन का नाम दिया जाता है कैस्ट्रेशन को निर्वान प्राप्ती माना जाता है चेला ये काम राजी से कराता है वो निर्वान कहलाता है लेकिन इतनी तकलीफ नहीं होती होती है तो बहुत वक्ती होती है अरे इतने नाजुकं धारदार औजार के एक ही वार से उड़ा दिये, लड़ता जान से नहीं जाना नहीं जाता, आज तक कोई जान से नहीं गया, लेकिन साक्षात मौत का नजारा वो भी नहीं, थोड़ी देर के लिए बेहोश हो जाता है, बस जब होश में आता है, तो ना खून बहता पाता है, ना ना काबिले बरदाश्ट दर्द महसूस करता है कमार है किन्नरों का भी भगवान होता है, किन्नर बहुचरा माता के भक्त होते हैं, जिसे की दुरगा का अवतार माना जाता है गुजरात में बहुचरा माता का बाकाइदा मंदिर है, जहां हिजरे जाते हैं, गुरु को बहुचरा माता के प्रतिनिधी का दर्जा हासल होता है इसलिए गुरु की गद्धी चलती है, उसे किन्नरों का दोस, उपदेशक, पत्प्रदर्शक समझा जाता है वो जब इस काम को अंजाम देता है, तो फौरन बाद बाकी बचे हिस्से पर एक खास जगह की खास तरह की मिट्टी थोपता है, जिससे खून बहना फौरन बंध हो जाता है, और दर्द भी धीरे धीरे घटने लगता है, यो निर्वान इंपोटेंट मेल से पोटेंट किंडर बन जाता है, गुरु शिक्षा देता है, कि जो अपनी राजी से बहुचरा देवी के आशिरवाद से किंडर बनता है, वो जन्म जन्मांतर का किंडर ही रहता है, हूँ नए बने किंडर को 40 दिन का एकांतवास करना पड़ता है, उसके बाद उसका श्रिंगार किया जाता है, उसे दुलहन का लिबास पहनाया जाता है, बड़ी धूमधाम से उसका जुलूस निकाला जाता है, और तब उसका निर्वान मुकम्मल माना जाता है तो यूँ हिज्रे बनाए जाते हैं। हाँ, ये सब अक्सर होता है। इसका जवाब ये है कि दिल्ली में एक आल इंडिया हिज्रा कल्यान सभा है, जिसका कहना है कि सिर्फ एक फीसदी हिज्रे स्वाभाविक तोर से पैदा होते हैं। बाकियों को मजबूरी बनाती है, ओूँ। आपकी एक और जानकारी के लिए भजनपुरे में एक हिज्रा कल्ब है, जिसका नाम जीनत कल्ब है, जिसे स्पेस नाम की एक एंजियो चलाती है, जीनत कल्ब सिर्फ हिज्रों के लिए है, वहाँ बाइसेक्सुल नहीं जा सकते, गे नहीं जा सकते। ऐसे तोले बहुत है दिल्ली में तो ज्यादा नहीं है लेकिन इतना बड़ा मुल्क है क्या पता लगता है कमाई का एक जरिया और देखा मैंने उसका जिक्र नहीं किया तूने कौन सा चौराहों पर लाल बत्ती पर कारवानों से वसूली वो सिलसिला हालिया है किन्नरों का असल कारोवार तो आज भी शादी गया हो पर लड़का पैरा होने पर उगाही है खारापीता घर हो तो लड़का पैरा होने पर लड़ जगर कर नगे नाचने लगने की धमकी देकर 20-20-30-30-30 रुपए आम ज़ाड लेते हैं उन्हें लोगों के इस विश्वास का भी फाइदा पहुचता है कि हिजडों की दौाएं बहुत कारगर होती है मालूम कैसे पढ़ता है कहीं लड़का हुआ है जन्म और मृत्यू पंजीकरन कार्याले से, शादी की खबर घोरी वालों से, बैंड वालों से, इवेंट कोवार्डिनेटर्स से, सब हिजडों से हमदर्दी दिखाते हैं और और आप बताईए इस बार अल्तमश के गले से एकाएक महीन जनाना आवाज निकली तेरा ये कर्तब जनाना मेकप से भी ज्यादा बाकमाल है, सॉलिड, ऑथेंटिक जनाना आवाज कैसे कर लिदा है? जवाब में वो केवल मुस्कुराया फिर उसने अपना पेट थप्थ पाया पापी पेट का सवाल है तरजुमानी मुबारक अली नेकी, अल्कमश ने संजीदगी से सहमती में सिरहिलाया फिलहाल काफी है, अल्कमश विमल बोला लेकिन उम्मीद है कि आगे भी काम आओगे आगे भी अल्कमश मर्दाना आवाज में बोला रेजर हैंडल करने में तुम्हारी महारत काबिले तारीफ है, शुक्रिया उसने सहमती में सिरहिला कर शुक्रिया कुबूल किया और अपना सामान बटोर कर बैट में वापस भर लिया फिर उसने सवालिया निगा से मुबारत अली की और देखा मुबारत अली ने पाँच पाँच सो के दो नोट निकाल कर उसकी तरफ बढ़ाए मैं देता हूँ न विमल जेब की तरफ हाथ बढ़ाता व्यग्र भाव से बोला तू हजार देगा मुबारत अली विनोतपूर्ण भाव से बोला हजार का नोट बंध हो गया है मजा कर रही हो तेरा मेरा न कर बाप ले बे अलतमश ने नोट थाम लिये मुबाइल विमल बोला अलतमश ने सहमती में सिर हिलाया नमबर छोड के जाओ मेरे पास है मुबारक अली बोला है न कुम्हारे पास किर ठीक है अलतमश ने अपना बैक संभाला लेकिन उठने का उपक्रम न किया विमल ने उसकी जगह सवालिया निगा मुबारक अली पर डाली धंदे का टेम है मुबारक अली बोला तयारी करेगा न ओ अलतमश ने पंदरा मिनिट लगाए और फिर रूपवती युवती बन गया इस दोरान विमल खामोशी से मंत्रमुग्द भाव से वो ट्रांसफार्मेशन देखता रहा अलतमश चित्तार्शक भाव से मुस्कुराया उसने एक तौबाशिकन अंग्राई ली थिर मादक स्त्री स्वर में बोला मीशा मिस हाइड ओफ डॉक्टर जैकिल विमल के मुँ से निकला तू तो कमार है यार सात्वी से उठा नहीं हो सकता बोला न उसका लहजा फिर मरदाना हुआ स्कूल से उठा तो खुद अपना उस्ताद बना क्या खूब बना शाबाशी है तेरे को तेरी लगन को शुक्रिया जनाब वो एक क्षण फित का फिर बोला आप तो बड़ा लोग हो कार पर आये होंगे बड़ा लोग तो नहीं लेकिन हाँ कार पर आया हूँ क्यों कहां छोड़ी करीब ही जामा मस्जद की पार्विंग में क्यों आगे किधर जाओगे अरे भाई क्यों पूछ रहे हो इतने सवाल आईटीओ की तरफ कही जा रहे होते तो मुझे लिफ्रट मिल जाती कतिवाद में मुबारक अली का मुख खुला लेकिन विमल पहले ही बोल पड़ा उधर ही जा रहा हूँ आईटीओं से ही गुजरूंगा मुझे साथ बिठाने में अगर आपकी हेथी न हो तो पागल अरे जब मेरे को पता नहीं लगा कि तू वो है तो जो मुझे मेरे साथ बैठा देखेंगे उन्हें पता लगेगा तो बाहर जा मैं आता हूँ अल्तमश ने बैग उठाया और चेहरे पर कृतग्यता के भाव लिये वहां से रुखसत हुआ क्या इरादा है बाप पीछे मुबारक अली तनित चिंतित भाव से बोला विमल ने बताया कर लेगा तेरा क्या ख्याल है कर लेगा मुबारक अली पूरे विश्वास के साथ बोला इजद आबरू का दाव है कर लेगा फिर मुबारक अली जैसा जामबास दोस्त चौदर जियाले भांजे धोबियों की पलतन जो बिखर गई है लेकिन फिर जमा की जा सकती है बढ़िया फिर मुश्किलात से जूजे बिना आदमजात को अपनी ताकत का एहसास भी तो नहीं होता लाख रुपए की बात कही ग्रिहस्थ ना बन सका जो प्रारब्ध में लिखा है वही तो होना है मेरा क्या जोर है लेकिन मैं ग्रिहस्थ ना बन सका ये मेरे लिए नीलम के लिए उतनी बुरी खबर नहीं जितनी दुश्मनों के लिए है जो अभी इस बात से वाकिफ भी नहीं फता तेरी होगी ना हो ना होने के अंदेशे से कोई कोशिश तो नहीं छोड़ सकता दुरुस्त कहा सूरा सो सहराये अंग ना पहरे लो जूजे सब बंद खोली के छाड़े तन का मूव बात समझ में तो नहीं आई लेकिन तूने कही है इसलिए उंदा ही होगी चलता हूँ मुबारत अली ने सहमती में सिर हिलाया कहा उतरेगा विमल नॉर्मल रफ्तार से कार चला रहा था और कार अब आईटीो के चौराहे पर पहुँचने वाली थी जब उसने पैसेंजर सीट पर बैठे अल्तमश से सवाल किया था इससे अगले क्रॉसिंग पर अल्तमश के स्वर में संकोच का पुट आया आपने अपनी मन्जिल की बाबत नहीं बताया यहां से आगे अगर सिकंदरा रोड पकड़ेंगे तो वही पकडूंगा, कनौट प्लेस जाना है तो मैं मंडी हाउस उतर जाऊंगा ठीक है उनके एन तीछे एक ओल्तो थी जिसकी फ्रंट सीट पर दो नौजवान लड़के बैठे उसे रियर व्यू मिरर में दिखाई दिये थे पिछली सीट पर भी एक लड़के की मौजूदगी का उसे आभास मिला था दिल्ली गेट के बाद से ही वो औल्तो उसे अपने पीछे दिखाई दे रही थी क्रोसिंग अभी आया नहीं होता था आगे बत्ती हरी हो या लाल हो औल्तो का अतियुतावला ड्राइवर हौन बजाने लगता था आईटीयो के क्रासिंग पर पहुँचते ही बत्ती हरी हो गई थी वो फिर भी पीछे से हौन बजा रहा था अगले चौराहे पर उन्हें बत्ती लाल मिली विमल ने कार रोक दी औल्तो एन उसके पीछे आके खड़ी हुई हौन बजने लगा विमल ने अपनी तरफ का शीशा गिराया और सिर निकाल कर पीछे देखा औल्तो का ड्राइवर उसे कार आगे बढ़ाने का गुस्ताक इशारा करने लगा विमल ने हाथ के इशारे से आगे रैड सिगनल की तरफ उसका ध्यान आकर शित किया औल्तो के ड्राइवर के होंट यू साफ हिले जैसे गाली दे रहा हो अबे आगे ले न फिर चला कर बोला विमल ने फिर रैड सिगनल की तरफ इशारा किया आल्टो का ड्राइविंग साइड का दर्वाजा एक जटके से खुला, छलांग मार कर एक जीसिती शर्टधारी यूवब बाहर निकला और सडक को रौंदता उसके करीब पहुँचा. अबे आगे क्यों नहीं लेता, वो कल्पतासा बोला. लाल बत्ती है विमल शान्ती से बोला साले, इतवार का दिन है, तेरे आगे सडक खाली थी तब, जब मैंने तेरे को आगे लेने को बोला था. मेरे को सुनाई नहीं दिया था. बहन के दी ने, हौन तो सुनाई दिया था, या वो भी नहीं. दिया था? दिया था, पर आगे लाल बत्ती है. मादर अपने बाप को तो जाने दे. बाप के लिए भी लाल बत्ती है. देखो तो साले को, बाते चो, रहा है बेहन. मुझे तो जाने दे. बत्ती हरी होने पर जाना. विमल एक क्षण ठिटका फिर बोला, बाप जी, ठेहर जा, साले. तभी बत्ती हरी हो गई. साले, कंजर के बीज, अगर अपने बाप की आुलाद है, तो क्रांसिंग पार करके रुखना. विमल ने कार आगे बढ़ा दी. वो यूवक भी लपक कर वापिस उल्टों में जा बैठा. विमल ने क्रासिंग पार किया और कार को सिकंदरा रोड पर थोड़ा आगे ले जाकर रोका. उल्टों पीछे से आई और बड़े फिल्मी अंदास से ब्रेकों की चर्चराहट के साथ विमल की कार के आगे यू रुकी जैसे उसे जबरन रोका गया हो. जीन सतीशट वाला अल्टों का जाइवर बाहर निकला और रिट्स की और बढ़ा उसके साथ उस जैसे ही दो और यूवक थे. बाहर निकल बहन डॉट जीन सतीशट वाला कणक के बोला. विमल बाहर निकला अलतमश ने भी बाहर निकलने की कोशिश की लेकिन विमल का सक्त इशारा पाकर उसने कोशिश छोड़ दी नहीं विमल शांती से बोला नहीं जानता तू जानता है मैं कौन हूँ कौन है? क्या बला है तू? सुनेगा तो गश खा जाएगा साले, क्यों माशुक के सामने बेजज़त होने को डोल रहा है? कर बेज़ज़त ठहर जा, साले, पहले तेरी लंबी जुबान ही हलक से खीचता हूँ उसका हाथ चला विमल ने हाथ को रास्ते में ठाम लिया अगले ही क्षण वो सड़क पर चार फुट परे लुड़का पड़ा था उसके साथियों ने हैरानी से अपने धराशाई साथी को देखा फिर नतुने फुलाते इकठे उस पर जपते उनका भी वही हाल हुआ फिर तीनों में से सबसे पहले जीस टीशट वाला उठकर खड़ा हुआ अब उसके हाथ में गन दिखाई दे रही थी गन से आश्वस दोनों साथी भी उच्छल कर अपने पैरों पर खड़े हुए साले अपने बाप से पंगे जानता नहीं मैं कौन हूँ नहीं विमल शान्ती से बोला नहीं जानता तु जानता है मैं कौन हूँ कौन है क्या बला है तू सुनेगा तो गश्छ खा जाएगा साले क्यों माशुक के सामने बेजज़त होने को डोल रहा है कर बेज़त ठहर जा, साले, पहले तेरी लंबी जुबान ही हलक से खीचता हूँ उसका हाथ चला विमल ने हाथ को रास्ते में ठाम लिया अगले ही क्षण वो सड़क पर चार फुट परे लुड़का पड़ा था उसके साथियों ने हैरानी से अपने धराशाई साथी को देखा फिर नतुने फुलाते इकठे उस पर जपते उनका भी वही हाल हुआ फिर तीनों में से सबसे पहले जीनसतीशट वाला उठकर खड़ा हुआ अब उसके हाथ में गन दिखाई दे रही थी गन से आश्वस दोनों साथी भी उच्छल कर अपने पैरों पर खड़े हुए जीनसतीशट वाले ने करीब आकर गन विमल की तरफ तानी और फुम्फकारता सा बोला अब बोल मा के गार दू बुलेच पहले गन हैंडल करना सीख तो ले भड़वे सेफ्टी लैच ओन है उसकी निगा स्वयन मेव ही नीचे जुग गई विमल की लाग चली गन उसके हाथ से निकल कर हवा में उपर उचल गई उसकी दोलती चली वो भर भरा कर अपने साथियों पर गिरा तीनो धराशाई हो गए विमल ने गन हवा में लपक ली उसने गन उसकी तरफ कान दी तीनो भैभीत दिखाई देने लगे उठो विमल ने आदेश दिया तीनो सप्रयास उठकर खड़े हुए अब बोल क्या नहीं जानता मैं कौन है जीन सिटी शट वाले ने करीब आकर गन विमल की तरफ तानी और फुम्फकारता सा बोला अब बोल मा के गार दू बुलेच पहले गन हैंडल करना सीख तो ले भड़े सेस्टी लैच ओन है उसकी निगा स्वयन मेव ही नीचे जुग गई विमल की लाग चली गन उसके हाथ से निकल कर हवा में उपर उचल गई उसकी दोलती चली वो भर भरा कर अपने साथियों पर गिरा तीनो धराशाई हो गए विमल ने गन हवा में लपक ली उसने गन उसकी तरफ तान दी तीनो भैभीत दिखाई देने लगे उठो विमल ने आदेश दिया तीनो सप्रयास उठकर खड़े हुए अब बोल क्या नहीं जानता मैं कौन है तू उसने जवाब न दिया उसके गले की घंती जोर से उचली वो रविवार का दिन था लेकिन सडक पर मोटर ट्रैफिक की कोई कमी नहीं थी कलबता पैदल यातरी वहाँ कोई नहीं था कई कार वालों ने वो नजारा देखा लेकिन किसी ने रुखने की कोशिश न की ऐसा ही स्थापित मिजास था दिल्ली वालों का इन्वाल्वमेंट से हर कोई बचता था बोल भाई विमल गन वाले को घूरता पुरिसरार लहजे से बोला उसने मुह खोला बंद किया जोर से थूक निगली विमल ने उसके साथियों की तरफ देखा एसी टी है एक दबे स्वर में बोला ये विमल हैरानी से बोला इसका डैड नार्थ वेस्ट डिस्ट्रिक्ट का ओ तो उसके दम पर उचलता है खुद को एसी पी समझता है कोई कुछ न बोला खैर अच्छा है पुलीस वाला है पुलीस वालों को ट्रेनिंग होती है फर्स्ट एड की उसने गन वाले की तरफ देखा आके देगा तुझे कक्या इस बार बड़ी मुश्किल से वो बोल पाया हड़ी जोड लेगा न तब तक के लिए जब तक की तु हस्पताल नहीं पहुँचाया जाता है हड़ी अभी तोडूंगा न तेरी बुलेट गार के तेरी जुबान में उसके चहरे पर हवाया उड़ने लगी तू भी तो यही करने वाला था मैं तो हड़ी ही तोड के सबर कर लूँगा तू तो शायद मुझे मार ही डालता किस ये क्योंकि तेरे हुक्म पर मैंने लाल बत्ती जम करना मंजूर न किया क्योंकि तेरा किसी काईदे कानून पर कोई एहतराम नहीं क्योंकि तेरा डैड खुद काईदे कानून का रखवाला है ठीक उसके मुझ से बोल न फूटा अभी डैड यहां प्रकट भरेगा और तुझे डैड होने से बचा लेगा ठीक खामोशी ये गन लाइसेंस है उसने जवाब न दिया विमल ने गन की नाल से उसकी नाप की हड़ी पर दस्तक दी वो पीडा से बिलबिला गया जवाब दे विमल का स्वर हिंसक हुआ न नहीं एसीपी का बेटा नहीं जानता की अनलाइसेंस्ट फायराम्स का पोजेशन गंभीर अपराध है या जानता है लेकिन परवाह नहीं करता क्योंकि सैया भय कोत्वान नो उसने जवाब न दिया मैं विमल उसके साथियों से बोला इसकी तांग तोरने लगा हूँ हस्पताल यहां से ज्यादा दूर नहीं है लेके जाना दोनों बधवास दिखाई देने लगे तूने मेरी उंगली के नाखून को भी छुआ एकाएक फरजंद ए A.C.P. में पता नहीं कहा दिलेरी आ गई तो मेरा बाप तुझे जिन्दा नहीं छोड़ेगा अच्छा करेगा विमल उदासीन भाव से बोला मैं खुद इस वाहियात नामुराद जिन्दगी से बेजार हूँ जिसमें मेरी आउका तुम्हारे जैसे मोरी के कीरो जितनी भी नहीं है किसी के मुँ से बोल न फूटा तु कहता है तेरा बाप मुझे जिन्दा नहीं छोड़ेगा मैं कहता हूँ कि जिन्मेदार, गैरतमंद, इंसाफ कसन बाप होगा तो रेरे जैसी आउलाद को जिन्दा नहीं छोड़ेगा जो आए दिन अपनी ऐसी ही हरक्तों से उसकी वर्दी को दागदार करती है या पेड और दीज दोनों एक ही जैसे है तु नहीं बच सकेगा, मैंने तेरी कार का नंबर याद कर लिया है विमल ने असाय भाव से गरदन हिलाई रसी जल गई वो बोला कोई सबक देना पड़ेगा तुझे बन नहीं गया, विमल ने घूमकर अलतमश को इशारा किया वो कार से निकल कर विमल के करीब पहुँचा तो विमल ने उसके कान में कुछ कहा अलतमश ने सहमती में सिर हिलाया, वो वापिस जाकर बैट में से उस तरह निकाल लाया वो उन तीनों के सामने जा खड़ा हुआ और उस तरह खोल कर उसकी धार पर रखने लगा तीनों अपने एकाएक सूख आए होठोन पर जुबान फेरने लगे गैरतमन मर्द की नाक की बहुत महिमा होती है विमल बोला किसी को गंवारा नहीं होता कि उसकी नाक नीची हो जाए नाक इतनी नीची हो जाए कि पाफ का अंगुठा चूने लगे तो कहर है तुम खड़े हो, कैसे तुम्हारी नाक पाफ का अंगुठा छूने लगेगी, समझ में आया, अब तीनों की सूर्ते कादस की तरह सफेद निगल आई यानि की आया, लेकिन तुम्हें क्या परवाह होगी, तुम कोई गैरतमंद मर्द थोड़े ही हो, या हो किसी के मुँ से बोल न फूटा, चल, भई गहरी सांस लेता विमल बोला, शुरू कर अपना सर्जिकल स्ट्राइक अल्तमश ने सहमती में सिर हिलाया, उसका उस्तरे वाला हाथ सीधा हुआ रहम एकाएक गन वाले के दोनों साथी बिलगते से बोले, रहम क्यों? विमल के माथे पर बल पड़े हमने कुछ नहीं किया एक बोला आप जानते हैं, हमने कुछ नहीं किया करने को आमाधा बराबर थे नहीं दूसरा बोला तभी जब वो आगब गुला मेरे सामने आकर खड़ा हुआ था तो तुम उसके दाएं बाएं मौजूद थे मेह साथी का साथ देने के लिए हमें नहीं मालूम था ये क्या करने जा रहा था हमें गन की तो दूसरा दैनिया स्वर में बोला कतई कोई खबर नहीं थी ये गन इस्तमाल करता तो इसके गुना में तुम बराबर के शरीक माने जाते To aid and abat a crime is also a crime हम शर्मिन्दा है हमें इस बार माफ कर दीजिए आइंदा हम ऐसी सोबत ही छोड़ देंगे सुन लिया विमल गन वाले से बोला अब तु उनके लिए छूत की बीमारी है जो अभी थोड़ी देर पहले तेरे जिगरी थे गन वाले की सूरत ने कई रंग बदले अब इनको बोल सालो जानते नहीं हो मेरा बाप कौन है ये दरकर फिर तेरे सगे बन जाएंगे उसमें मुहन न खोला तेरा बाप ACT है तो उसमें तेरा कोई कमाल नहीं है अपने में कोई कमाल पैदा कर फिर अकड़ना उसका सिर जुग गया सिर क्यों जुगाता है तेरे हाथ में तो ताकत है तुझे मेरी कार का नंबर याद है नहीं याद वो होठोन में बुदबुदाया जिसके जरीए ACP साहब चुटकियों में मुझे खोज निकालेंगे और आउलाद की आनबान शान बरकरार रखने के लिए मुझे सूली पर टांग देंगे है ना उसने इंकार में सिर हिलाया नहीं जाके आप दीती नहीं सुनाएगा अपने डैड को अपनी करतूर पर परदा डार कर एक की आठ लगा कर भड़काएगा नहीं बाप को तेरी हतक का बदला लेने के लिए कुछ कर गुजरने के लिए उसने फिर इंकार में सिरहिलाया मोर से बोल ननही अपनी कर्तूर पर शर्मिन्दा है हाँ सौरी बोल सौरी विमल ने उसके साथियों की तरफ देखा तो दोनों समवेट स्वर में सौरी बोले विमल ने अनुमोधन में सिरहिलाया उसने गन में से गोलिया निकाल कर एके करके जितनी दूर सैंकी जा सकती थी सैंक दी और गन गन के मालिक को लोटा दी उसके चहरे पर सक्त हैरानी के भाव आये जिज़कते हुए उसने गन थामी बच्चे इन चीजों से नहीं खेला करते अपनी महीन आवास को थोड़ा भारी करके जामेतिक अंदास से बोला चल जाए तो खून निकल आता है कोई कुछ न बोला जाओ विमल बोला कोई न हिला जैसे यकीन न आ रहा हो कि उन्हें जाने दिया जा रहा था अरे जाओ भई जहां पहुँचना था पहुँचो देर हो रही होगी तीनों जिजगते हुए घूमे और भारी कदमों से चलते औल्टों की तरफ बढ़े औल्टों के रवाना होते तक विमल और अल्तमश सड़क पर ही खड़े रहे फिर दोनों कार में सवार हुए एक मिनिट अल्तमश अपनी मर्दाना आवाज में बोला एक मिनिट रुखिए इगनीशन ओन करने को आमादा विमल ने हाथ रोक दिया उसने गरदन घुमा कर सवालिया निगा अल्तमश पर डाली अकेले अल्तमश मंत्रमुग्द स्वर में बोला तीन से भिड़ गए पलग जपकते तीनों को धूल चता दी तो एक में गन तानी तो वैसी ही चुटकियों में गन खुद कबजा ली अरे तो कैसे किया बस हो गया कैसे किया अरे सब देख तो रहा था तू हाँ, देख रहा था वो तीन, आप एक, वो हथियार बंद, आप निहत्थे फिर भी खौफ न खाया मेरे मज़भ में खौफ खाना बुझदिली का ही दूसरा नाम है आप कोई मामूली आदमी नहीं है, मेरा दिल गवाही देता है, आप कोई मामूली आदमी नहीं है, कौन है आप, मैं हूँ खुदा का एक गुनहगार बंदा जो अपने बनाने वाले से अपने गुना बक्षवाने का तमन्नाई है, आप कमाल के हैं, मैंने कभी आप जैसा आदमी नहीं देखा, बेखौफ, बेखतर, बेधरक, बेरिया, जब आप इन तीनों से रूरू थे तो आपकी सूरत पर ऐसा जलाल था कि देखते ही बनता था, जब उस छोकरे ने आप पर गन तानी थी, तो आपकी आखों से मुझे कहर बरसरा लगा था, मेरा दिल गवाही देने लगा था कि उस नादान ने आप पर गन तान कर अपनी मौत का सामान किया था, फ जमकती हुई तलवार हूँ मैं, बेशक आप है, लेकिन, अरे मजा किया मैंने, लेकिन, छोड़ लेकिन, तु ये बता, अपनी राय दे, लड़का कहता था, उसने मेरी कार का नमर याद कर लिया था, क्या उसके आसरे वो कोई पंदा करने की कोशिश करिया, मुझे क्यों, बहुत दरा हुआ था, जो फर्जी दिलेरी दिखा रहा था, उसकी नमायश आपके लिए नहीं, उसके साथियों के लिए थी, जिनके सामने उसकी किरकिरी हो रही थी, ठीक, फिर भी दिखाएगा तो पच्चताएगा, क्यों भला, मैंने अपने मोबाइल कैमरे पर उसकी कर्तूत रिकॉर्ड कर ली है, कर्तूत जब उसने गन निकाल कर आप पर तानी थी, तूने वो सब रिकॉर्ड कर लिया, हाँ, बड़ी दूरदेशी दिखाई, अब वो कोई पंगा करेगा, तो पहले उसे इस बात की सफाई देनी होगी कि क्यों सरेरा वो किसी पर गन तान रहा था और उसे जान से मार देने की धंकी दे रहा था, क्यों उसके पास गैर लाइसिंसी गन थी, कमाल किया, यार, तूने, दिखा, अलतमश ने अपने मोबाइल पर की रिकार्डिंग उसे दिखाई, गुड, विमल बोला, इसे मेरे को फारवर्ड कर और खुद भी इसे महफूज रखना, अलतमश ने सहमती में सिर हिलाया, विमल ने इगनीशन ओन किया और कार आगे बढ़ाई, होस्टिलिटी, इस मुल्क में बर्मनी बढ़ती जा रही है, रास्ते में विमल संजीदगी से बोला असिशनुता बढ़ती जा रही है, और तॉलरेंस, बरद गट्टी जा रही है, जाबर का जोर दिनों दिन बढ़ता जा रहा है, 902M, जिसके हाथ में ताकत आ जाती है, वो उसे वाजब गैरवाजब तरीकों से आजमाने से बाज नहीं आता, ऐसे माहौल में कमजोर क्या करे? क्या करे? अल्तमश ने संजीतगी से पूछा, दो ही रास्ते हैं, उसके सामने या तो वो ताकतवर से बचके रहे या उससे ज्यादा ताकतवर बन कर दिखाए, आप कौन है? सच बताईएगा, कमजोर या ताकतवर? कमजोर तो आप कौन सा रास्ता अक्तियार करते हैं? दोनो मेरी कोशिश ताकतवर से बचके रहने की होती है, लेकिन कभी-कभी हालात ऐसे बन जाते हैं, कि ताकतवर से ज्यादा ताकतवर बन कर दिखाना पड़ता है, जैसे अभी पीछे बने, गन की ताकत को खातिर में ना लाए, यही समझ लो, यहां रोक दीजिए, उसके निर्देश अनुसार विमल ने मंडी हांस के सामने फुटपाच से लगा कर कार रोकी, लिफट का शुक्रिया, अलतमश बोला, विमल ने मुस्करा कर शुक्रिया कुबूल किया, अलतमश ने अपने बैट का मुँ खोल कर उसमें हाथ दुबोया और बाहर निकाला, यह, यह, वो बोला, विमल ने देखा अलतमश उसकी तरफ पाँच पाँच सो, के दो नोट बढ़ा रहा था, वही नोट जो उसे मुबारत अली से हासल हुए थे, यह क्या, विमल बोला, जनाब, उसकी आवाज भरा गई, मैं आपकी हर खिदमत करूंगा लेकिन उजरत हासल करके नहीं, अरे ये उद्रत नहीं है, सहयोग का शुक्रिया है मुझे शुक्रिया कुभूल है दर्कार उसकी भी नहीं है, जरूरी वो भी नहीं है लेकिन कुबूल है मैं आपसे बहुत मुतास्सिर हुआ अगर आप मेरा मेरे जजबात का मान रखना चाते हैं तो ये वापिस कुबूल फरमाईए अरे तुम्हें इसकी जरूरत है हमारे लिए अपना वक्त जाया किया तुमने इसकी कोई कमपेंसेशन होनी चाहिए या नहीं वो कमपेंसेशन ये है कि मुझे आपके इतनी करीब बैठने की इजज़त हासिल हुई अरे, ये हजार है, तुम्हें तो अभी हजारों हजारों मिलने है मैं मांग के लूंगा, मुझे दाता को पहचानना आता है मुझे मालूम है नौबत आएगी तो सवाली को नाउमीद नहीं होना पड़ेगा जनाब करम कीजिए, कबूल फरमाईए मशीनी अंदाज से विमल ने नोट थामे एक हिजणा बेठाशा जरूरतमंध हिजणा उससे इसकदर मुतासिर हुआ था ऐसा ही जहुरा था विमल का, जिससे वो खुद पूरी तरह से वाकिस नहीं था आइंदा तीन दिन विमल ने मुतवातर अमित गोयल पर निगाह रखी तीनों ही दिन उसकी शाम किसी बार में या किसी डिसकों में दोस्तों के साथ गुजरी तब सिर्फ एक बार वो अपने सहारोपी विकास जिंदल के साथ और अर्मान त्रिपाठी के साथ दिखाई दिया वरना हर बार उसके तफ्रीबाज ग्रूप में उसे नई सूर्ते दिखाई दी और हर बार आधी रात के कहीं बाद महफिल बखरास हुई आठ नवंबर गुरुवार चौथे दिन उसकी उस रुटीन में तबदीली आई उस शाम को वसंत कुंज में हाइड पार्क नामक एक नाइट क्लब में हाजरी भर रहा था लेकिन उस रोज उसके साथ दोस्तों का हुजूम नहीं था एक नौजवान लड़की थी लड़की नहायत खूपसूरत थी और रखर खाव में पूरे जलाल पर थी चेहरे का मेकप और हैर स्टाइल ऐसा था जैसे सीधे ब्यूटी पालर से वहाँ पहुची हो वो लाल रंग की कालर वाली खुले गले की शर्ट के साथ सफेद जीन्स जैकेट पहने थी उसके मुकाबले में अमित गोयल भी अपने लिहांस से सजाद जाही था वो आई लव अमेरिका छपी काली टी-शर्ट और देनिम की जीन्स जैकेट पहने था उसके देखते देखते दोनों भीतर चले गए थोड़ी देर बाद उसने भीतर जाने की कोशिश की तो वर्दीधारी, फौजियों जैसे कदावर, हटे-कटे दर्बान ने सकती से उसे रोग दिया क्या हुआ विमल हैरानी से बोला साहब, मेल गैस्ट की अकेले एंट्री मना है दर्बान बोला, साथ में फीमेल कमपैनियन होना जरूरी है अच्छा, ये रूल नए, अनजाने गैस्ट के लिए है या सब के लिए है? सब के लिए है बड़ा सक्त रूल है रात के वक्त इधर की ऐसी सब जगों पर ऐसा ही है ओ विचारपूर्ण मुद्रा बनाए विमल में दोर से परेहता वैसा विघन आने की उसे कोई अपेक्षा नहीं थी पहले तीन दिन छोकरा दोस्तों के साथ जहांजा गया था वहां ऐसी कोई पाबंदी पेश नहीं आई थी में दोर से थोड़ा हटकर चार-पांच नौजवान लड़कियां खड़ी आपस में बतिया रही थी उसमें से एक ने उसकी तरफ देखा आई कांटाक हुआ तो मुस्कुराती हुई बोली विमल बोला लड़की ग्रूप से हटकर उसके करीब आ खड़ी हुई यस वो बोली यू सेड नो प्रॉब्लम यस अबाउट वाट अबाउट गैटिंग इन उसने अंगूठे से नाइट क्लब के बंद में दोर की तरफ इशारा किया अच्छा विमल की भवे उठीम हाँ कैसे क्या बोला कमपैनियन बिना भीतर जाना मना है ना मैं तुम्हारी कमपैनियन ओ थैक्यू नहीं चलेगा क्या मतलब खाली थैंक्यू नहीं चलेगा दे से पेमेंट कैन बी इन कैश और इन काइंड यू आर सजेस्टिंग पेमेंट इन काइंड अभी समझे समझा कितना लड़की ने उसे पंजा दिखाया My dear, I don't need a lay You are dreaming for five thou, you won't even get a hand job दाका पाँच सिर्फ क्लब में दाख लेके वो बोला हाँ, ज्यादा है तो, दो, बनिया है पर्चून पर्चून की दुकान है विमल खामोश रहा चार, वो बोली तीन, हाँ बोल नहीं तो जाके बैठता हूँ कहा, पर्चून की दुकान पर वो हसी, फिर बोली ओके दोंट टेक इट्टू हाट, मैं विमल ने उसे तीन हजार रुपए दिये थैक्यू वो बोली उसने अपनी जीन्स की पॉकेट में नोट खोसे बड़ी आत्मियता से उसकी बाह में बाह पिरोई और यूगेट की तरफ बढ़ी जैसे वो विमल के साथ ना हो, विमल उसके साथ हो दर्बान ने सादर दर्वाजा खोला जरूर वो उस रैकेट से वाक्षी था बाकी लड़किया भी जरूर बाहर इसलिए मौजूद थी कि किसी को कमपैनियन की जरूरत होगी जो की फीस भर कर उपलब थी वो भीतर पहुँचे विमल की निगाह पैन होती रोश्नियों से जगमगाते और म्यूजिक से गूंजदे हाल में घूमी तो अमित गोयल और उसकी सखी उसे बैंड स्टैंड के करीब की एक टेबल पर बैठे दिखाई दिये दोनों ड्रिंक्स एंजॉय कर रहे थे काले कोट वाला एक स्टीवार्ड उनके करीब पचा एक टेबल सर वो अदब से बोला यस विमल बोला प्लीज नियर बैंड स्टैंड इफ पॉसिबल स्टीवार्ड ने पीछे निगाह दोडाई जहां वो दोनों बैठे थे उनके करीब ही एक टेबल खाली थी आईए स्टीवार्ड बोला उसने दोनों को उस टेबल पर पहुँचाया फिर वेटर को इशारा किया आई विल हैव ए लार्ज वोट का विड लाइन लड़की उत्सा से बोली विमल ने घूर कर उसे देखा वेटर अपने स्क्रैच पैड पर ओर्डर नोट करने लगा लार्ज ग्लान्फिडिक विड वॉटर विमल बोला वेटर चला गया गूर क्यों रहे थे पीछे लड़की बोली विमल ने जवाब दिया तुम पागल हो नादान हो नौसिखिये हो मैंने तुम्हें मजात में बनिया कहा तो क्या सच में ही खुद को वनिया साबित करके दिखाओगे विमल का सिर मशीनी अंदाज से इंकार में हिला तुम्हारी सूरत बता रही है कि तुम नेक, भले, इजद्दार, खांदानी आदमी हो यहां एश की तलब में आने वाले बिगडेल छोकरे नहीं हो इसलिए मैंने खुद तुम्हें अप्रोच किया मेरा एक वोट का ज्रिंक तुम्हें भारी पड़ता है तो तो आई विल पे फॉर माई ज्रिंक नो नेवर भीतर आ जाने के बाद कमपैनियन का रोल खम हो जाता है तुम चाहो तो मैं अभी उठके यहां से जा सकती नहीं तुम्हें कोई नहीं टोकेगा कमपैनियन के बारे में कोई सवाल नहीं करेगा फिर भी नहीं प्लीज स्टे शोर यज स्टे प्लीज माईंड इट आई में और्डर ए रिपीट आई बू दू दाट फॉर यू आई एवन रिपीट दी रिपीटिड रिपीट, वो हसी, ओके, वो बोली I am sorry for my conduct, you need not be ऐसी जगों के तौर तरीकों की मुझे सच में कोई वाक्फियत नहीं अब होगी दोर ज्रेंक्स के साथ नाम क्या है तुम्हारा? विमल बोला उसकी भवे उठीन जाने की कोई जिद नहीं है, पेड कमपैनियन का नाम जानना ऐसी जगों के तौर तरीकों के खिलाफ है तो नहीं पूछता वो मुस्कुराई, फिर बोली, प्रियंका, मैं विमल हल्लो, हैंसम आई अल्रेडी डिड डिड वाट? वो जोर से हसी पसंद आये तुम मुझे कई क्षण खामोशी में गुजरे फिर बोली एक बात बोलू एकाएक वो बोली बोलो तुम्हारी तवज्जो कहीं और है क्या बोला? तुम सिजिकली मेरे साथ हो लेकिन तुम्हारा ध्यान कहीं और ही है और कहा? बगल की टेबल पर जहां वो खड़े कान और पकोडे जैसी नाक वाला लड़का स्वाती के साथ बैठा है तुम उस लड़की को जानती हो सथी तो नहीं है पर जानती हूँ कैसे? यहां की रेगुलर है तीछे सब इसे बार स्रलाई कहते है हैसियत वाले नौजवानों की यारी की ताक में रहती है ठीक क्या ठीक? ऐसी ही कमपनी में वो है इस वक्त तुम्हें कैसे मालूम? मेरा मतलब है ऐसा जान पड़ता है ओ, जान पड़ता है तभी बैंड दांस की धुन बजाने लगा कई जोड़े तेबल्स छोड़कर बैंड स्टैंड के सामने बने दांस फलोर पर पहुँच गए उनमें अमित गोयल और उसकी उस शाम की डेट भी थी मुझे दांस नहीं आता विमल बोला लेकिन मैं करना चाहता हूँ क्योप है? यो कमपैनियन को बाहों में भरने का मौका मिलता नॉनसेंस मैं जानती हूँ तुम वैसे मर्द नहीं हो कैसे जानती हो? बस जानती हूँ, इंत्यूशन है, अंदर की आवाज है सही अब दांस का बोलो, तुम्हें तो ओना पौना आता होगा पूरा पूरा आता है, आओ दोनों दांस फलोर पर पहुँच गए और म्यूजिक की धुन पर जूमने लगे यूँ जानबूच कर प्रियमता के साथ विमल अमित गोयल के बहुत करीब सरत आया मैं नशे में कहीं भूल न जाओ वो अपनी डांस की संगिनी को कदरन उची आवाज में कह रहा था ताकि वो संगीत के शोर में सुनी जा सकती मिलना कब लड़की ने पूछा शाम को और कब कल यहीं अरे शाम को तो हुआ शाम को कब कोई वक्त भी तो बोलो नौ बजे कहा बार पर भीतर दम दम जब बार भीतर है तो और कहा एस्टरिस्क भीतर कैसे आओगे अकेले को तो मुझे कोई नहीं रोकता यहाँ अच्छा हाँ मेरा जुगार है गुड ठीक है नौ बजे लेट न होना पांच मिनट पहले पहुचूंगी कोई रोके तोके तो मेरा नाम लेना बोलना अमित गोयल के साथ हो ठीक दिच न करना वरना बुरी तरह पेश आऊंगा ख्याल भी नहीं करूंगी किसी से इतनी जल्दी कभी नहीं भीकता मैं इसे अपनी खुशकिस्मती समझो की तभी बैंड बजना बंध हो गया दांस करते जोडों ने तालिया बजाई और अपनी मेजों पर वापिस लोटे विमल ने नए ड्रिंक्स का ओर्डर किया इस बार गोयल और उसकी संगिनी टेबल पर पहले की तरह आमने सामने बैठने की जगा अगल गल बैठे और विमल ने कहीं बार अमिद गोयल का हाथ अपनी संगिनी की लाल शर्ट के खुले गिरेबान के भीतर सरकते देखा और संगिनी को उसकी उस हरकत से कोई एतराज भी न दिखाई दिया ड्रिंक्स का सेकंड राउंड खत्म हुआ तो तीसरा ड्रिंक विमल ने सिर्फ प्रियंका के लिए मंगवाया प्रियंका की भवे उठीन पर उसने जुबानी कोई एतराज न किया सुनो एकाई विमल उसकी तरफ जुबकर तनिक राज़दाराना लहजे से बोला तुम चाहो तो मेरा एक काम कर सकती हो क्या? प्रियंका सशंक भाव से बोली मैं तुम्हारी उस जहमत की बाकाइदा फीस भरूँगा अरे काम क्या? मैं पकोड़ा नाक लड़के की कमपैनियन से जिसका नाम तुमने स्वाती बताया दो मिनट अकेले में बात करना चाहता हूँ उसके चहरे पर हैरानी के भाव आए लसूरे की तरह लरकी से चिपका हुआ है लगता नहीं क्लोजिंग ताइम तक भी पीछा छोड़ेगा बीच में ये बड़ी हद उठकर लेडी स्टाइलेट में जाएगी जहां मैं नहीं जा सकता पकोड़ा नाक भी तो कभीनत भी ताइलेट जाएगा तब स्वाती टेबल पर अकेली होगी पर तन्हा नहीं होगी मैं इतने लोगों के बीच नहीं अकेले में उससे बात करना चाहता हूँ क्या बात? है कोई बात जिसे तुम नहीं समझोगी कोई खास बात? यही समझ लो खास ही होगी आम बात तो तनहाई के बिना भी की जा सकती है, ठीट तुम एक ऐसी लड़की से अकेले में कोई खास बात करना चाते हो जिसे तुम बिलकुल नहीं जानते जिसकी आज से पहले तुमने कभी सूरत नहीं देखी, जो ऐसे लड़के की कमपनी में है, जिससे तुम्हारी कोई वाक्षियत नहीं Now, don't get difficult विमल एक क्षण फिटका, फिर बोला, please I am not getting difficult, I am getting Puzzled Drop that also Closing time पर जब ये बाहर निकलेगी मुझे यकीन है, तब भी अकेली नहीं होगी, पकोडा नाक तब भी उसके साथ होगा क्योंकि उसने आज शाम की उस पर अपनी investment की रिक्वरी करनी होगी, वो तो है और स्वाती को उस रिक्वरी से कोई एतराज भी नहीं होगा अब बोलो क्या कहती हो सोचने दो मैं तुम्हारी मदद की कीमत अदा करूँगा अरे सोचने दो विमल खामोश हो गया आधा घंता यू ही गुजरा फिर स्वाती उठी और मेजों के बीच से होती एक तरफ बढ़ चली आती हूँ प्रियंका बोली वो भी उसके पीछे हो ली विमल कतीक्षा करने लगा पाँच मिनट बाद प्रियंका लोटी बिलकुल रियर में दाई तरफ वो विमल के कान के पास मुह ले जाकर बोली असिस्टेंट मैनेजर का आफिस है बाहर असिस्टेंट मैनेजर लिखी नेम प्लेट लगी है वहाँ पहुचो वहाँ पहुचो विमल सक्पकाया वहाँ वो तुम्हारा इंतजार कर रही है सैट करके आई हो ना असिस्टेंट मैनेजर नहीं होगा वहाँ वहाँ अकेली है वो पाँच मिनट वहाँ कोई नहीं आएगा काइम ख्राब ना करो जाओ विमल फुर्ती से उठा और आगे बढ़ा असिस्टेंट मैनेजर का आफिस उसने बड़ी सहूलियत से तलाश कर लिया वो अनिश्चित सी वहाँ एक विजिटर्स चैर पर बैठी हुई थी वक्त कम है विमल उसके पहलू में दूसरी चैर पर बैठका बोला इसलिए मैं सीधा मतलब की बात पर आता हूँ तुम अमित गोयल की कमपनी में हो और इस कमपनी को कल नौ बजे रिपीत करने वाली हो तुम्हें कैसे मालूम? वो हबकाई सी बोली है मालूम किसी तरह से हो कौन तुम? मैं वो शक्स हूँ जो दो मिनट तुम से बात करना चाता है, कर रहा है क्या बात? जैसा की फिक्स हुआ है, कल शाम नौ बजे तुमने यहां नहीं आना है अमित गोयल को उसके कहे मुताबिक कल यहां बार पर नहीं मिलना है कौन कहता है? मैं कहना हूँ क्यों? बहस ना करो, कल यहां आने से तुम्हें जबर्दस्ती भी रोका जा सकता है लेकिन मैं खामखा की फौजदारी पसंद नहीं करता, इसलिए दरखवास कर रहा हूँ कल यहां ना आना अरे, क्यों? क्यों ना आना? कोई वजह भी तो हो, विमल ने असहाय भाव से गर्दन हिलाई बहस ही करोगी फिर बोला, ठीक है, सुनो क्यों ना आना क्योंकि विमल ने अपलक उसे देखा किसी पर तुम्हारी जिन्दगी का दारुमदार है क्या? वो हगबकाई जान प्यारी हो विमल बर्ष से सर्द लहजे से बोला जान से ज्यादा खूपसूरती प्यारी हो तो मेरा कहना मानना तुम हो कौन? वो तमक कर बोली होते कौन हो मुझे धमकाने वाले? विमल ने जेब से उस तरह निकाल कर उसे खोला और उसकी धार उसके एक कपोल पर तिकाई ततकान वो भैभीत दिखाई देने लगी मामूली काम है विमल बोला जो तुमने मेरे कहने पर करना है कल नौ बजे यहाँ ना आना हाँ बोलो वर्ना विमल ने उस तरह की धार उसके दूसरे कपोल पर शफिट की तुमारे दात खूपसूरत है वो धी में किंतु हिंसक भाव से बोला मोतियों जैसे मुझ खोलती हो तो मोतियों की तरह ही जिल मिलाते हैं दोनों गाल कान तक करे होंगे तो मुझ खोलने की हसने की जहमत किये बिनाही दिखाई देंगे नहीं वो सिर से पाव तक कापी अब बोलो क्या ख्याल है मैंने मैंने उसे यूँ धोका दिया वो बड़ी मुश्किल से बोल पाई तो तो वो मेरा बुरा हाल करेगा उससे ज्यादा जो तुम्हारा अभी हो सकता है उससे जवाब देते ना न वो तुम्हारा कोई बुरा हाल नहीं करेगा मैं इस बात की गारंटी करता हूँ तुम हो कौन? कोई बुरा हाल करना तो दूर कल के बाद वो तुम्हारे पास भी नहीं फटकेगा ता जिन्देगी कभी तुम्हें अपनी शक्ल नहीं दिखाएगा तु तुम्हें क्या मालूम? मुझे ही मालूम, अब जल्दी फैसला करो रेजर हटाओ पहले फैसला करो मैं कल शाम नौ बजे यहां नहीं आऊंगी वो फोन करेगा कैसे करेगा? उसे मेरा मोबाइल नंबर नहीं मालूम आज पहली मुलाकात है आज जैसी इंतिमेट मुलाकात पहली है वैसे सूरत से मैं उसे पहले से पहचानती थी कैसे? कही नखी, किसी नकिसी नाइट स्पॉट पर अकसर दिख जाता था अब इतनी intimacy set हो चुकी होने के बाद phone number पूछेगा तो जरूर। मैं नहीं बताऊंगी। अभी तुम्हारा उसका बहुत देर का साथ है, वो जिद करेगा। तो गलत number बताऊंगी। पक्की बात। हाँ। फिर समझो तुम्हारी खूपसूर्ती बीती बात होने से बजगई। उसने उस तरह हटाया। लड़की ने चैन की लंबी सांस ली। अभी यहां से उठोगी और सब कुछ जाके उसे बता दोगी। नहीं। ऐसा जोश आए तो याद रखना। मैं क्लोजिंग टाइम तक यहीं हूँ। मुझे मालूम हुए बिना नहीं रहेगा। फिर जो अब होना टल गया है। तब होगा। फिर कतेफते चेहरे के साथ बेशक आना कल यहां साथी का साथ देने। मैं? मैं कुछ नहीं बोलूँगी, शुक्रिया तु। तुम हो कौन? कल यहां आई तो पता चल जाएगा, ना आई तो। दोबारा कभी मेरी सूरत नहीं देखोगी। उस तरह जेब में रखता विमल उठा। दिव्या को कैसे जानते हो? वो व्यग्र भाव से। बोली। दिव्या, वो कौन है? ओ, तो तुम्हें उसने कोई और नाम बताया। हाँ, प्रियंका, तुम्हारा नाम तो स्वाती ही है ना? हाँ, बाई, स्वाती। कुछ तो बोल के जाओ कौन हो? सैंटम, घोस्थू वाक्स। विमल उससे पहले वहां से बाहर निकल गया। 29 नवंबर शुक्रवारगले रोज रात 9 बजे विमल, नीलम और अल्तमशाइड पार्प में मौजूद थे, स्वाती वहां नहीं पहुची थी। अमित गोयल ड्रिंक लिए बार पर बैठा था और बार बार दर्वाजे की तरफ देख रहा था, जोन जो वक्त गुजरता जा रहा था, त्योन्तियों उसकी बेचेनी बढ़ती जा रही थी। विमल को इस साभाई विग्वाला का मुंबई से भेजा खास सामान उसी रोज हासिल हुआ था, वरना वो पिछले रोज भी वहां छोटे मोटे मेकप में पहुचा होता। उस वक्त वो भी आधुनिक फैशन को रेखांकित करती जीन्स जैकेट और टीशट पहने था। उसके उपरले होंट पर मूच थी जो होठोन की कोरों से बाहर तक पहुचती थी और निचले होंट और थोडी के बीच बालों का तिकोन था जो किसोल पैच या जाज डॉट कहलाता था। उसकी भवे अब घनी थी और सिर पर भूरे बालों का विक था। जिसके साथ लंबी कलमे भी शामिल थी। जमा आखों में बिनानंबर के नीले कांटाक्ट लेंज थे और बाईं आख के नीचे एक काला मस्सा था। नीलम भी उससे मैच करते मौड बहुरूप में थी। वो खुले गले की कमीज और मुश्किल से पसलियों के सिरे तक पहुचने वाली जैकेट और तकनों तक आने वाली ऐसी रंग्दिरंगी स्कर्ट पहने थी। जो स्कर्ट कम और घगरी ज्यादा जान पड़ती थी। उस में चूडी से बस जरा ही छोटे एरिंग थे। बाई कलाई में लगभग कोहनी तक मैटल की चूडिया थी और दोनों हाथों की तीन-तीन उंगलियों में विभिन्न। रंगों के पत्थरों से जड़ी अंगुठिया थी। मेकप से उसकी आखे जरूरत से ज्यादा काली थी और होंट सुर्क थे। लगते थे और अलतमश बाकाइदा बड़ी अदा से मुस्करा के उन्हें तरह देता था। साड़े नौ बज गए। बार पर अमित गोयल के हाथ में अब दूसरा जाम था। वो साथ में सिगरेट फूक रहा था और अंगारों पर लोटता जान पड़ता था। अब विमल संजीदगी से बोला अलतमश ने सहमती में सिर हिलाया। और देर की तो हो सकता है कोई और लड़की चिपक जाए। मैं अभी गया। संभाल लेगा ना। वो बोला। ये भी कोई पूछने की बात है। सारा दिन तो रिहरसल करता रहा। गुड अलतमश यू लहराती चाल चलता। कृत्रिम स्तनों को जान बूच कर जुमबिश देता बार की और बढ़ा की देखने वालों का कलेजा मूँ को आने लगा। वो बार पर पहुचा। उसने अमित गोयल के बाजू के एक खाली बार स्टूल पर कबजा किया। जान बूच कर उसने अमित की तरफ निगा उठाने से परहिज किया। वोट दहेल। अल्कमश अपनी महीन आवाज में उतावलापन जलकाता बोला बार मैन को बुलाने को क्या बैल बजाने का। ऐसे ही आ जाएगा। अमित बोला। किधर से आ जाएगा। किधर से आटो करके आएगा। ये लो आ गया। बार मैन ने परली तरफ उसके सामने आकर सिर नवा कर उसका अभिवादन किया और बोला योर प्लेजर मैम। यू सर्व मिंट जेलप। विमल का सिखाया पढ़ाया। अल्तमश बोला। यस मैम सैट मी अप ए मिंट जेलप। राइट अवे मैम। बार मैन उसके लिए मिंट और बोर्बन विहसकी की कॉक्टिल तैयार करने लगा। यू गुदबुदाया जैसे स्वता भाशन कर रहा हो। कौन? अमिच सक्पकाया सा बोला। बार मैन बिकाज ही इस डिलेंग योर ड्रिंग? नो, मैन अरे, यू आर आलसो स्टुड अप वाट डू यू मीन आलसो? इधर भी यही हाल है क्या? कोई मीटिंग का प्रॉमिस करके दिच किया? हाँ, पता नहीं कहा मर गई साली तुम्हारा अपना साली के साथ देच? अरे, नहीं, मैम, गर्ल्फ्रेंड के साथ बच साली बोला गाली दिया, तुम्हारी तरह मेरी तरह? तुम सन ओफ ए बिच बोला ना? अच्छा वो बार्मैन ने ड्रिंक उसके सामने रखा अल्तमश ने गिलास थामा और अर्थपूर्ण भाव से अमित की तरफ देखा अमित ने काउंटर पर से अपना जाम उठाया और तनिक हरबडाय लहजे से बोला चीर्स चीर्स तुम्हारा ड्रिंक मेरी तरफ से गुड़ मचली चारा निगल रही थी काहे? वो मासूमियत से बोला काहे? दिल्ली की नहीं हो मुंबई की जान पड़ती हो हाँ, कैसे जाना? तुम्हारी भाशा से, तुम्हारे डायलेक्ट से, काहे से ओ हाँ, क्लेवर कैसे आना हुआ? इधर नर्ट फ्रिलक्स का वास्ते एक वैप सिल्म का शूटिंग है ओ एक्ट्रेस हो फर्स्ट टाइमर नो प्रॉब्लम हर कोई शुरू में फर्स्ट टाइमर ही होता है राइट मेरा नाम अमित है, अमित गोयल गोल, गोयल, गोयल ओ, गोयल मैं मीशा, हलो अमित हलो मीशा तू तुम्हारा गर्ला फ्रेंड नहीं आया? हाँ, जैसे तुम्हारा बाइ फ्रेंड नहीं आया? यस, दी सन ओफ ए बिच, आई विल फिक्स हिस वेगन मिलेगा, तब न? हाँ, वो तो है तब तक क्या करोगी? तुम क्या करोगे? मैं तो कर रहा हूं क्या, इत्मी खूपसूरत मुंबई की मेडन के साथ ज्रिंक शेयर कर रहा हूं ओ, यू? अल्कमश ने खुश होकर दिखाया लेकिन एकाएक अमित के स्वर में संदे का पुट पैदा हुआ, तुम तो अकेली नहीं हो क्या बोला? मैंने तुम्हें उधर टेबल पर उस कपल के साथ बैठे देखा था यस, वी वर सपोजड टू बी फोर्सम, यू नो फोर्सम दो जोडे, चार जने ओ उसका डेट आया, मेरा डेट बलडी रासकल मेरे को दिच किया मेरी भी यही कहानी है, लेकिन हम अप चाहे तो अपनी अपनी कहानी भूल सकते है बोले तो हम एक दूसरे की डेट हो सकते है, ऐसा? तुम लोग फिर फोर्सम नो यस तो गुट लेकिन तुम्हारे साथियों को भी तो पसंद आए आएगा, आओ किधर? टेबल पर, अरे, फोर्सम होने का या नहीं होने का? ओ ओ बातम सब दोनों ने गिलास खाली किये, अमित ने बार का बिल चुकता किया, फिर दोनों बार से रुखसत हुए, बार से हटते ही ऐसे मामलों में तजुर्बेकार अमित ने अपना हाथ उसकी कमर में डाला, कोई एतरास पेश न हुआ तो सहेच स्वाभाविक भाव से उपर सरकाया, उसकी उंगलिया एक उन्नत उरोज के संपर्क में आई, उसने सशंक भाव से अलतमश की तरफ देखा तो पाया उसके चहरे पर कोई प्रतिक्रिया प्रकट नहीं हुई थी, उसने एक बार स्तन को भीच कर हाथ वापिस खीच लिया, क्योंकि तब तक वो टेबल पर पहुँ आज गए थे, ये अमित है, अलतमश ने परिचय दिया नाइस काई, बार पर मिला, अभी इधर, वेलकम, विमल बोला, मैं विमल, ये मेरी कमपैनियन नी, कोमल, चोतरफा हल्लो, हल्लो हुई, फिर चारो इकठे बैठ गए, ड्रिंक्स का नया दौर ओर किया गया, वो सिलसिला नीलम के लिए दिक्कत वाला था, लेकिन दिखावा जरूरी था, आदा घंटा हसी ठिठोली में गुजरा, उस दौरान सरकता सकता अमित अलतमश के इतने करीब सरक आया की बस, दबोचने की ही कसर बाकी बची, फिर उसका हाथ उसकी बगल में सरका, वक्ष पर तिका और वही तिका रहा, मेरे पास दो हैं, अलतमश उसके कान के पास, मुह ले जाकर फुस फुस आया, क्या, अमित तनिक सत्पकाया, जो टटोल रहे हो अभी सुबह गिने, साली, उसके पास भी दो हैं, बहन की दीनी, अलतमश हसा, विमल और नीलम ने यूँ जाहिर किया जैसे वो उनकी खुसर खुसर से बेख बर थे, ज्रिंक्स रिपीट हुए, फिर आधा घंटा और गुजरा, उस दोरान अमित की हरक्ते और बोल्ड होती चली गई, उसको बढ़ावा देने के लिए अलतमश ने कही बार अपना हाथ उसकी जांग पर पढ़ जाने दिया, एक बात बोलू, इस बार अमित अलतमश के कान के पास होन्ट ले जाकर फुस फुस आया, विमल और नीलम तब तनमेता से आपस में बतियाते होने का बहाना कर रही थे, दो बोलो, मैन, अलतमश भी गबे स्वर में बोला, तेरे ये, कुछ खास ही है, क्या बोला, मैन, वाट बट, यू वोन्ट माइन, नो, हाण, नो, माई स्वीट, फर्म, फर्म, लाइक एक रॉक, ओ, बड़े और खड़े, नो सैंगिंग, नो सपोर्ट, ओ, मांगता है, अमित की आखों में वासना की चमक आई, उसने एक सतर्क निगाव विमल और नीलं की तरफ डाली तो पाया कि वो एक दूसरे में मगन थे अमित ने जवाब देने की जगा उसकी कमर में हाथ डाल कर उसे अपने साथ भीचा, अलतमश ने कोई एतराज न किया मेरे को जवाब मिल गया, वो कुतिल भाव से अपना निचला होंट चुबलाता दबे स्वर में बोला, क्या मांगता है, हाँ पर खाली पैर नहीं, बाकी भी सब कुछ, यू नौटी मैं, मेरे को ड्रिंक में घोल के पीना मांगता है साला, अमित हसा, फाश हसी, तब तक उसको काफी नशा हो चुका था, फिर नया ज्रिंक अभी भी उसके सामने था, विमल हौले से खांसा, अल्तमश ने उसकी तरफ देखा तो विमल ने उसको गुप्त इशारा किया, अल्तमश ने सावधानी से सहमती में सिर हिलाया, ये टाइम, फिर बोला, है मेरे को, क्यों? अमित बोला, साला मुंबई याद आता उधर होटल अकामोडोशन, डैन इजी, साला आवर्स में भी रूम मिलता है, और कोई चक चक भी नहीं, कोई प्रूफ ओफ आइडेंटिटी नहीं, कोई प्रूफ ओफ रेजिडेंस नहीं, कोई प्री बुकिंग का लफरा नहीं, साला इतना मज़ा आ रहा था कि मुंबई में होते तो अभी का अभी इस पार्टी का वेन्यू शिफ्ट करते और इसे all night affair बना के छोड़ते, अमित की आखों में एक वहशी चमक आई, तुम चाहती हो ऐसा, वो बोला, अरे तभी तो बोला, बट इधर साला कुछ नहीं हो सकता, हो तो सकता है, क्या बोला, मैं इंतजाम कर सकता हूं, सच में, अल्तमश ने नकली उत्सा जाहिर किया, हाँ, क्या कर सकता है, मैं, अगर सबकी एक राए हो तो मैं इस शांदार मीटिंग को all night affair बनाने का इंतजाम कर सकता हूं, अल्तमश ने विमल की तरफ देखा, विमल ने नीलम की तरफ देखा, नीलम ने लजाने का अभिने करते हुए हामी भर्दी विमल का सिर्भी सहमती में हिला, आई एम गेम, अमित को कोहनी मारता, अल्तमश बोला क्या इंतजाम कर सकते हो, इस्ट ओफ कैलाश में अमित बोला, हमारा, एक घर है, नौइडा शफित करने से पहले जहां कि हम रहते थे, हमारी वो कोठी खाली पड़ी है, लेकिन फरनिश्ट है, जब शफित किया था तो वहां से हमने कुछ भी नहीं हटाया था, क्योंकि तब ख्याल था कि नौइडा दिल न लगा तो वहीं लौट आएं नौनसेंस, अरे बोला न कोठी खाली पड़ी है, और, और क्या, चाबी मेरे पास है, यू मीन, अल्थमर्ष संदिक धभाव से बोला हम वहां जा सकते हैं, हाँ, कोई लफरा नहीं, कोई लोचा नहीं, हाँ, हुर्रे, अल्थमर्ष ने हर्षनात किया और फिर अमित के अपनी ओर के गाल पर एक चुम्बन अंकित किया, अमित निहाल हो गया, वो उसके साथ अभिसार के सपने देखने भी लगा, विमल और नीलम ने भी खुश होके दिखाया, उधर अल्थमर्ष ने पूछा ड्रिंक्स का इंत बिलकुल ठीक, मेरी कार यहां से दूर खड़ी है, मैं उसे गेट पर लेके आता हूँ, तब तक तुम लोग बाहर आओ, ठीक है, वो उठकर चला गया, फंस तो गया, पीछे अल्तमश बोला, न सिर्फ फंस गया, बढ़िया फंस गया, विमल धीरे से बोला, हमारा काम आसान कर दिया उसने, वरना हमें कोई ठीया तलाश ना पड़ता, बढ़िया, विमल ने बिल मंगा कर चुकता किया, तीनों वहां से बाहर निकले, में गेट से थोड़ा परे एक आई बीस खड़ी थी, उसकी जाइविंग सीट पर अमित मौजूद था, उसने हौन बजा कर उनका ध्यान अपनी तरफ आकरशित किया, तीनों कार के करीब पहुँचे, अलतमश आगे पैसेंजर सीट पर सवार हो गया, तो विमल और नीलम पीछे बैट गए, अमित ने कार आगे बढ़ा दी, रात बाकी, अलतमश चहकता हुआ सा गाने लगा, बात बाकी, 20 मिनट में वो इस्ट ओफ कैलाश पहुँच गए, अमित ने एक सुनसान अंधेरी कोठी के आगे कार रोकी, चारों बाहर निकले, आउटर गेट को भी ताला लगा हुआ था, जिसे अमित ने खोला, फिर भीतर जाकर में दोर का ताला खोला, सब भीतर दाखिल हुए, अमित ने एक स्विच ओन किया, रोशनी हुई तो उन्होंने पाया कि वो ड्राइंग रूम में थे जहां का सारा फनीचर सफेच चादरों से धका हुआ था, ड्राइंग रूम पार करके अमित ने पिछवाडे का एक दर्वाजा खोला और उन्हें इशारा किया, तीनों उस की फर्निशिंग ड्राइंग रूम की तरह कवर्ड नहीं है, गुड, अल्तमश उत्सा से बोला, बैडरूम इस ओके, मेरे को देखने का, वो एक क्षण फित का, फिर बोला, तुमको भी देखना होगा, विमल ने सहमती में सिर हिलाया, गुड, दिखाओ, भाई, कैसा है अमित आगे बढ़ा, उसने अहातासा पार किया और सामने के दो बंद दर्वाजों में से बाएं पर पहुचा, उसने दर्वाजा खोल कर भीतर की बत्ती जलाई, फिर विमल और नीलम की तरफ इशारा किया, दोनों ने यू सहमती में सिर हिलाये जैसे सब समझ गए हो अमित वहां से हटा और दाएं दर्वाजे पर पहुचा, उसने उसे खोला और भीतर दाखिल हो गया, भीतर बत्ती जली लेकिन वो दर्वाजे पर प्रकट न हुआ अल्तमश हिचकिचाता हुआ उस तरफ बढ़ा, वो कमरे में पहुचा तो उसने पाया कि अमित कहीं से विहसकी की बोतल और दो गिलास बरामत कर भी चुका था पहले चेर्ज बोल ले, वो बोला, जल्दी क्या है, अमित की भवे उठीन अल्तमश मादक स्वर में बोला बैड्रूम में खड़े हो, मेरे सामने खड़े हो, मैं तो समझी थी तुम्हें कोई और ही जल्दी होगी है तो सही, वो ततकाल बोला, वो ततकाल बोला, लेकिन सोचा शायद तुम्हें उतावलापन पसंद न हो पसंद है, वो मर्द क्या जिसके सामने योवन का घट हो और वो प्यास बुझाने को उतावला न हो बहुत पोईतिक बात कही लेकिन पसंद आई, अब कबूल करो उतावले हो किया मेरे लिए मरे जा रहे हो बुरी तरह से, शुरू से, मुम्किन होता तो हाइड पार्क में ही लिटा लेता अब तो है मुम्किन हाँ, अब तो है और यहां आए किसी है करेक्ट, बोतल का पीछा छोड़ो उसने गिलास और बोतल एक टेबल पर रख दी अलतमश उसके करीब पहुँचा उसने बड़े उत्तेजत भाव से मुस्कराते हुए उसकी छाती पर हात रखा और उसे तब तक पीछे चलाता रहा जब तक उसकी तांगे घुटनों के पीछे से बैड से न चुने लगी फिर बड़ी अदा से उसने उसे बैड पर धकेल दिया क्या इरादा है? अमित वासनालिक्त लहजे से बोला तुम्हारा क्या इरादा है? अलतमश मैच करते लहजे से बोला वही तु मुह से बोलो दो टूक मरे जा रहे हो मरा जा रहा हूँ मैं हो ना? हो ना ओके आई विल अनद्रेस यू अरे अनद्रेस यूरसेल्फ आ बाद में पहले तुम क्यों? क्योंकि मुंबई स्टाइल राइड मारने का मुंबई स्टाइल क्या? वुमेन ओन टॉप वाह एंड इन कंट्रोल वो कैसे? मालूम पड़ेगा सीधे लेट जाओ पाव फैला कर आखे बंद कर लो लेकिन मैं, यू विल बी इन सेवेंथ हेवन जस्ट यू वेट ओके? बैड कास्ट आईरन की थी उसने अमित के दोनों हाथ बैक्रेस्ट की रेलिंग से बांध दिये ये क्या कर दी है? अमित भरतने को हुआ अभी पाव भी ऐसे ही बांधने का फिर द्यूरिंग एक्शन सिर्फ मिडल जंप मारेगा साला राइड ऐसा एंजॉय करेगा कि तीनों लोग दिखाई दे जाएंगे ओ, ओ, अभी समझा यस, यस वुमेन ओन टॉप एंड इन कंट्रोल, एनी ओबजेक्शन? नो, नो, लेकिन अब वक्त बरबाद न कर, जल्दी कर जो करना है अभी उसने उसकी पतलून की बेल्ट खोलकर अलग की, हुक खोले, जिप सरकाई और पतलून तखनों तक नीचे सरकादी वो तयार था उसने उसकी कमीज और जैकेट बगलो तक उपर चड़ा दी अब तू भी तो उतार देखू, कैसी बनी हुई है चतुल के पता नहीं लगा हाथों से भी और निगाहों से भी अरे, क्या बग कह रही है ये बाते बाद में कर लेना अल्तमश ने सीटी बजाई दर्वाजा खुला विमन ने भीतर कदम रखा वो बैड के पायताने आकर खड़ा हो गया संजीदगी से उसने अपलक अमित की तरफ देखा एकाएक अमित को फिजा भारी लगने लगी रती सुख पाने का उसका मूर चुट्कियों में हवा हो गया तक्या क्या बात है वो फंसे कंट से बोला किसी ने जवाब न दिया अमित को वातावर्ण में मौत व्याप लगने लगी हाथ पाव को जटक कर वो स्वयम को बंधन मुक्त करने की कोशिश करने लगा लेकिन काम्याब न हो सका विमल ने अल्तमश की तरफ देखा अल्तमश ने सहमती में सिर हिलाया उसने अपने फैसी हैंड बैग में से बांस का चिम्ता उस तरह और पोलिथीन की एक थैली बरामत की जिसमें की नम मित्ती भरी जान पड़ती थी उसने बांस की उपरी सिरे आजू-बाजू फैलाए और वापिस छोड़े कक्या डौट पलक जपकते अमित के गुप्तां बांस के चिम्ते की तरह खुले हिस्से में मजबूती से फसे हुए थे अरे ये कक्या क्या कर रही है फिर अल्तमश ने उस तरह खोला और वो बड़े संकेतात्मक धंग से उसकी धार परखने लगा तब एकाएक अमित की समझ में आया कि क्या होने वाला था गौद नहीं नहीं विमल ने उसको गला फाड़ कर चलाने को तयार पाया तो उसने लपक कर उसका मुह दबोच लिया अल्तमश ने उस तरह चलाया अमित का शरीर कुछ खशन बंधनों में तडपा फिर शांथ हो गया अल्तमश पोलिथीन की ठैली से नम मिट्टी निकाल कर उसकी खोन आलूदा जांगों के बीच थोपने लगा मर तो नहीं जाएगा विमल चिंतित भाव से बोला आज तक तो कोई नहीं मरा अल्तमश बोला बशर्ते की दहशत में दम न निकल जाए अभी 30 नवंबर शनिवार पता नहीं कहा मर गया कमबक्त हाई हाई शुप शुप बोलो प्रभात बेला में लाला रगुनात गोयल कलप रहा था कि लड़का रात को घर नहीं आया था हाला कि ऐसा कोई पहली बार नहीं हुआ था कोस नहीं रही थी बीवी भी फिक्रमंद थी लेकिन बेते को ये प्रभात बेला है रगुनात गोयल जलाया आठ बजने को है आ जाएगा बीवी बोली ना आए भार में जाए लेकिन फोन तो करे खप तो करे कि नहीं आ रहा था खुद तो फोन किया ही नहीं जवाब भी नहीं दे रहा आए तो आज अच्छी तरह से डाटना जैसे उस पर कोई असर होगा कान से मक्खी उड़ाएगा कमीना जाहिर करेगा बाप न बोला कुट्ता भौका हे भगवान अरे जुबान को लगाम दो अपनी मैं तो आजिज आ गया हूँ ऐसी आुलाद होने से तो न होना भला अब कह रहे हो वो दिन भूल गए जब नगरी नगरी द्वारे द्वारे मुझे साथ लेकर दौाएं मांगते फिरते थे कि मेरी कोख हरी हो बारह साल बारह साल में उपरवाने ने तुम्हें बाप कहतर पुकारने वाली आवाज सुनाई तब क्या पता था बड़ी हो के ऐसी निकलेगी सब ठीक हो जाएगा अलाद ना हो एक दोहक हो के मर जाए सो दोहक हो और नालायक निकले तो दोहक हो का कोई और छोर ही नहीं अरे भगवान के लिए बुरे बोल न बोलो बच्चे के लिए तेरे ही लाड प्यार ने विगाड़ा है उसे खाम खा मैंने तो मा की ममता नियोचावर की अपने बच्चे पर तुमने क्या किया खजाने खोल दिये जा बेता एश कर उसी का तो पच्चतावा है नाहक है आजकल के नौजवानों का सब का यही लाइस्टाइल है गोली लगे आजकल को लाइस्टाइल को अब कोस्ते ही रहोगे की कुछ करोगे भी क्या करू क्या करू मेरे से पूचते हो क्या करू अरे पता करो कहीं से इस्ट ओफ कैलाश ही होगा कमीना रात का नशा अभी तक नहीं उत्रा होगा, इसी लिए मोबाइल पर जवाब नहीं मिल रहा तुम्ही ने उसको सला दी थी की लेट हो जाया करे तो नौइडा तक की लांग जाइव न किया करे, पुराने घर में चला जाया करे उसी की भलाई के लिए तुन्न हो के गाड़ी चलाएगा तो या तो एकसिडेंट करेगा या पुलीस पकड़ लेगी, हाँ मैंने सला दी थी लेकिन ये तो नहीं कहा था कि पुराने घर में गर्क हुआ हुआ हो तो यहां खबर ही ना करे अब बस करो, और कुछ करो, पता करो लड़के का, मुझे बुरे-बुरे ख्याल आ रहे हैं, अच्छा, आने लगे पहले से आ रहे थे लेकिन, खामोश थी मैं जस्से से बात करता हूँ जस्सा जस्वीर सिंग उसका मुरीद था और्ड जॉब मैं था, चुबल शूटर था, कुछ अर्षा रगुनात गोयल फोन से उलजा रहा आखिर फोन से फारिग हुआ, जस्से को इस्ट ओफ कैलाश भीजा है, वो बीवी से बोला तेरा लाल वहां न हुआ तो, प्रॉब्लम होगी, तो जी भर के फिक्र करना तो क्या करोगे? क्या करूंगा? एक सौ नंबर डायल करूंगा, शायद पता लगे की पड़ा है, तहीं एक्सिडेंटल केस बना हाई राम मुसीपतों का पिटारा बन गया हुआ है, ये लड़का, एक जहमत से अभी निकला नहीं होता कि दूसरी में कदम रख देता है मैं ही जानता हूँ कि कैसे मैंने उसे भगवानदास रोड़ वाले रेप केस में सजा पाने से बचाया था वो चश्मदीद गवा, वो फैब इंडिया का मलियारी मुलाजिन, साला टके का आदमी पचास लाख मांगता था गवाही से फिनने की एवस में साले को मालूम भी नहीं होगा कि लाख में कितनी बिंदिया होती थी फिर भी तीस लेके ही माना पंदरा उस सबाइंस्पेक्टर ने लिए जिसके हवाले उसका केस था वो भी बीस लाख की मांग से नहीं हिल रहा था बड़ी मुश्किल से हिला और पंदरा लेने को तयार हुआ तब जाके कहीं छुटा हमारा नौनिहान गवाह न मुकरता तो सजा होके रहनी थी आजकल इस मामले में कानून इतना सक्त है कि बतौर सजा उम्रकैद होती है फासी भी होती है दीवी के शरीर ने जुर जुरी ली केस में उसके साथ जो दो और लड़के गिरफतार थे मैंने उनके पिताओं से बात की की केस को रफादफा करने के लिए 45 लाक रुप्यों का खचा था खचा शेयर करें दोनों ने पोपले मून से कह दिया कि उनकी तो ऐसी हैसियत नहीं थी कमबक्तों की जबकि एक दीडिय में और दूसरा एकसाइस के महकमे में अफसर है और दोनों ही महतमों में रिश्वत का दरिया बहता है मैं क्या जानता नहीं फिर भी खजे की बात तेश आई तो दोनों ने ही हाथ खड़े कर दिये दुनिया बहुत चालाक है चालाकी की उन्होंने हमारे साथ और क्या अलाद की सलामती के लिए लोग घर बार बेच देते हैं खुद को बेच देते हैं उन्होंने क्या किया कह दिया हैसियत नहीं है मेरी हैसियत सच में न होती तो क्या कर दे आलाद को उम्रकैत के लिए जेल चला जाने देते फासी चड जाने देते फिर जिस पैसे को गांट से न निकाला उसे शहद लगा के चालते हद है साली लालच और खुदगरजी की चमली जाए पर दमडी न मैंने किया तमाम जहमत मैंने की और उसका फाइदा उन्होंने फोकट में उठाया हमारा लड़का छूटा तो उनके लड़के अपने आप ही छूट गए हींग लगी न फिटकरी रंग चोखा चलो किसी का भला ही हुआ न हमें पुन्य मिलेगा मिल रहा है न ये पुन्य मिल रहा है कि उस वाके से कोई सबक लेने की जगा और शेर हो गया हमारा नौनिहाल हुआ जो कुछ नहीं बाप ने छुड़ा जो लिया सक्ती करो किस पर सक्ती करू दिखाई दे तो सक्ती करू काबू में आए तो सक्ती करू दो पर बाद सोके उठता है जबकि मैं घर नहीं होता आधी रात के कहीं बाद लोता है जबकि मैं सो चुका होता हूँ फिर भी कभी काबू में आ जाए इत्तफाक से तो मेरी सुनकर मुझे ही गलत ठहराने लगता है अकसर तो सुनता ही नहीं मैंने अभी कुछ कहना शुरू ही किया होता है तो अंग्रेज का बच्चा हो डैड ले ओफ बोल देता है मुझे कहता है मैं ओल्ड फैशन हूँ आजकल की जिन्दगी के तौरतरीकों को नहीं समझता हूँ मौडन लाइफ फास्ट लेन में है मैं पिछड गया हूँ क्या करू अपना पिछड़ापन दूर करने के लिए तेरे को साथ ले जाके डिसकों में दान्स करू या उसको बोलू शाम की तफरी के लिए एक लड़की मेरे लिए भी सैट कर दिया करें क्या कह रहे हो जी मैं मौडन लाइफ के खिलाफ नहीं उसकी फास्ट लेन वाली रफ्टार के भी खिलाफ नहीं लेकिन कंट्रोल में तो रहें जो करता है किसी लिमिट में तो करें अती की वर्जना सब जगा है वो नहीं समझता उसे पैसा देना बंद कर दो वो तुझे पता लेगा तू नहीं पतेगी तो उसके पास उसका भी हल है क्या स्वैच की चार लाख की घरी लेके दी थी उसको उसके बर्थरे पर उसे गिरवी रख के पैसे खड़े कर लिए मैंने घरी की बाबत पूछा तो असलियत बकी नाक रगर कर पैसा दिया तो घरी वापिस लेकर आया सुधर जाएगा पाव में बेरी पड़ेगी तो सुधर जाएगा कहां से पड़ेगी कंबत के यहीं लच्छन रहे तो पौन लड़की देगा उसे सब देंगे रिष्टों की लाइन लग जाएगी वक्त आने दो वक्त आने दू आया नहीं वक्त अभी अकबार में शादी के लिए इस्तिहार छपवाओं मैं बिरादरी में फैलाती हूँ देख लेना रिष्टों की जड़ी लग जाएगी एक से एक बढ़ कर रिष्टे आएंगे मेरे लाल के लिए ये मा की अकल नहीं मा की ममता बोल रही है फोन की घंती बजी रगुनात ने काल रिसीव की दूसरी तरफ से जो बोला गया उसे सुनते ही उसका चहरा चाप की तरह सफेध हो गया बीवी से उसमें एकाएक आई वो तबदीली छुपी न रही क्या हुआ जी? वो व्यग्र भाव से बोली सब खैर्यत तो है ना रगुनात ने बेसबरी से हाथ उठा कर उसे चुप रहने का आदेश दिया कुछ क्षण और फोन सुना फिर फटसा पड़ा उसे एम्स में पहुँचा नहीं नहीं ग्रीन पार्क लेके जा वहां डॉक्तर सक्सेना का नर्सिंग होम है ग्रीन पार्क पहुच कर किसी से भी पूछना बोलेगा कहा है मैं आता हूँ उसने मोबाईल जेब के हवाले किया क्या हुआ जी बीवी अब आतनकित भाव से बोली कोई बुरी खब्र है बताते क्यों नहीं हूँ कापती आवार्व में रगुनात ने बताया बीवी की उससे बधालत हुई उसे गशा गया अर्मान त्रिपाठी पशेमान था बलकी खौफजदा था उसके जिगरी दोस्त अमित गोयल के साथ जो बीती थी उसकी खबर बाजरिया अपने पिता उसे सुबह ही लग गई थी रगुनात गोयल उसके पिता का वैसा ही परम मित्र था जैसा की अमित उसका था वस्तुता उसकी अमित से वाक्षित हुई ही इस वज़ह से थी कि दोनों के पिता एक दूसरे के मित्र थे उसके पिता ने उसे खबर तो दी थी लेकिन साथ ही सक्त हिदायत दी थी कि वो उस वाक्य का जिक्र हर जिस भी किसी से ना करे तमाम दिन उसके जेहन में सैंटम के नकाब वाले अपने आत्ताई की क्रूर आवाज नगाडे की तरह बजती रही थी तेरे प्रारब्ध में तेरा बड़ा नुकसान लिखा है लेकिन पहले ये नुकसान तेरे दोस्तों का होगा तेरा नंबर आखिर में आएगा अब उसकी समझ में ये भी बाखु भी आ गया था कि फैमिली ज्वेल से उसका क्या मतलब था अनायास ही उसके शरीर में सहरन दोड़ गई वो अपनी कलपना नर्सिंग होम में पड़े अमित की जगह करने लगा आपदा से ज्यादा आपदा का इंतजार भारी पड़ता है तेरी जिंदगी के आइंदा दिन तेरे पर भारी बहुत भारी पड़ने वाले हैं अमित पर जो बीती थी वो क्यों बीती थी सिर्फ वो जानता था अमित भी जानता हो सकता था लेकिन पता नहीं वो अभी कुछ कहने के काबिल था या नहीं था कई बार उसके मन में आया कि अपने भीतर मचे हाहाकार को वो अपने पिता से साजह करे लेकिन ऐसा करना अगवा और बलातकार जैसे जगन्य अपराधों में अपनी शिरकत कबूल करना होता वो ऐसा करता तो अपनी ही नहीं अपने दोस्तों की भी पोल खोलता इस बात में शुबह की कोई गुझायश नहीं थी कि अमित का विशिष्ट अंग भंग उस फैंटम की नकाब वाले नहीं किया था और उसका किसी न किसी तरीके से कोई रिष्टा उस औरत से था जिसे उन्होंने उस रोज जबरन उठा कर कार में डाला था वो ज़रूर निश्चित तोर पर नहीं जानता था कि वारदात में वो शरीक था बाकियों के बारे में तो जरूर बिल्कुल ही नहीं जानता था, इसी वज़ा से उसका जोर हकीकत उससे कबूलवाने पर था, उसने उसको गुमरा करने की बहुत कोशिश की थी, लेकिन कामियाब नहीं हो सका था, हकीकत उसे कबूलनी पड़ी थी. लेकिन उसके पीछे पड़ा तो कैसे पड़ा वो, कैसे उसे उसकी खास्तोर से उसकी बाबत थी, जब वो बाकियों के बारे में कुछ नहीं जानता था, तो एक उसके बारे में कुछ या सब कुछ कैसे जानता था, उस औरत से जाना, क्या वो औरत उसकी सिर्फ उसकी सूरत द कैसे मुम्किन था? कार में तो पर्दों की वज़से इतना अंधेरा था कि खुद वो चारों ही उसकी सूरत नहीं देख पाए थे. खुंखार जंगली बिल्ली की तरह उनसे लड़ती जूचती वो कैसे देख पाई खास उसकी सूरत नहीं हो सकता था. तो अपनी तो का कोई जवाब उसे न सूझा. उसकी तवज्जो फिर अपने आत्ताई की तरफ गई. पता नहीं वो अगवा औरत का क्या लगता था लेकिन लगता ही नहीं था. बहुत करीदी था. तभी तो औरत की दुर्गत करने वालों को पाताल से भी खोद निकालने पर. आमादा था. दो को तो निकाल भी चुका था. एक को तो सजा भी दे चुका था. सजा. उसके शरीर में फिर जुर्जुरी दोडी. गौड. ऐसी सजा. जो न कभी देखी न सुनी. फॉरेन में कहीं जरूर किसी औरत ने अपने बेवफा पती का गुप्ताम चुरी से काट डाला था और वो वाक्या इतना मशूर हुआ था कि ऐसे अंभन के लिए एक नया शब्द बन गया था. क्योंकि उस औरत का नाम लोरेना बॉबिट था जिसने स्टेक नाइफ से अपने पती जॉन वेन बॉबिट का लिंग काट दिया था. गौड. गौड. जरूर नर्ग का नजारा हुआ होगा भुक्त भुगी को. जो कि अब अमित था. और आगे वो खुद आखिर में होने वाला था. नकापोश के चले जाने के बाद उस रोज बड़ी मुश्किल से वो लुड़कता. कलाबाजिया खाता खंडेहर के दहाने पर पहुँचा था और तब तक गला फाड़ फाड़ कर बचाओ. बचाओ चलाता रहा था जब तक की एक व्यक्ती उधर नहीं पहुँच गया था. उसने उसे बंधन मुक्त किया था और बताया था कि वो आटो वाला था जिसने बाहर सड़क पर से गुजरते इत्तफाक से ही उसकी चीक पुकार सुन ली थी. उचे जाने पर कि उसकी वो हालत क्यों कर हुई थी? उसने कहा था कि वो गुंडों के एक ग्रूप के काबू में आ गया था, जिनों ने उसका तमाम कीम्ती सामान भी जपट लिया था और कार भी काबू में कर ली थी. आटो वाले ने उसे महरौली थाने पहुचाने की पेशकश की थी जो कि उसने यह कहकर ठुकरा दी थी कि ऐसा वो बाद में होश ठिकाने आ जाने पर भी कर सकता था. वहां से जहा जाना था, कैसे जाता? वो सवाल होने पर उसके मुह से निकलने ही लगा था कि ओला मंगवाता की उसे याद आया कि उसने तो दावा किया था कि गुंडे उसका सब कुछ लूट कर ले गए थे. मोबाइल और कार भी, उसने ये कहकर आटो वाले से तीछा चुड़ाया था कि वो थोड़ी देर वही रेस्ट करना चाता था. शाम को अर्मान अपने पिता के साथ ग्रीन पार्क डॉक्तर सकसेनाज नर्सिंग होम पहुचा. रगुनात गोयल की अपने दोस को खास हिदायत थी कि मिजाजपुरसी के लिए त्रिपाठी शाम से पहले वहां ना आये. इस पाबंदी की उसने कोई वजह बयान नहीं की थी. शायद उसे बताया गया था कि शाम से पहले अमित की हालत की बाबत कोई फाइनल रिपोर्ट जारी नहीं होने वाली थी. हुए. या मुलाकाती को शाम को ही आने दिया जाता था. वेटिंग लाउंज में पितापुत्र रगुनात गोयल से रुगरू. जस्सा उसके साथ था. सयोगवश उस घड़ी वहां और कोई नहीं था, बीवी बेटे के पास थी. क्या हाल है? सहानुभूति पूर्ण स्वर में चिंता में. ने पहला स्टैंडर्ड सवाल किया. ठीक है. रगुनात गमगीन लहजे से बोला, बिलकुल? बिलकुल कहां से होगा? इतना बड़ा कांड हो गया, इतनी जल्दी बिलकुल कहां से होगा? ओ. लेकिन इतना ठीक है कि कल घर ले जा सकेंगे. बिलकुल ठीक होने में तो. अगर उसे बिलकुल ठीक होना माना जाएगा, हफरता दस दिन लगेंगे. ओ. डॉक्तर कहते हैं कि काटने वाले ने काटने के बाद कती जगह पर कोई खास मित्ती थोप दी थी जिसमें कोई medicinal effect था जिसकी वजह से खोन बहना बंध हो गया था और दर्द में भी कमी आती चली गई थी वैसा न हुआ होता तो अभागा excessive bleeding से भी मर गया होता रगुनात की आवाज भरा गई सब्र चिन्तामनी बोला सब्र क्या सब रगुनात रुंधे कंट से बोलावंश नाश कर दिया किसी हराम के जने ने पता नहीं किस जन्म का बदला उतारा लेकिन उसके दाथ कित-कित आए छोड़ूंगा मैं भी नहीं जस्सा ढूंड के रहेगा उसे जिसकी ये कर्तूत है जस्से का सिर्ष्वयम में उपर नीचे हिला कुट्टे को ऐसी मौत मारूंगा कि साथ पुष्टे पना मांग जाएंगी जरूर जरूर लड़का कुछ बोला आखिर हुआ क्या था कुछ तो बोला क्या वसंत कुंच के हाइड पार्क नाम के नाइट क्लब में था जहां की एक नौजवान लड़की से उसकी मुलाकात हुई थी जो की ऐसी जगों पर कोई बड़ी बात नहीं है कोई बड़ी बात नहीं आजकल दिल्ली में उस लड़की के साथ एक जोड़ा और था तफ्रीव के लिए वो इकठे मिल बैठे तो उनके बीच में ये बात उठी की उस घड़ी की तफ्रीव को प्लाइमैक्स तक पहुचाने के लिए कोई तनहा जगह होनी चाहिए थी किसने उठाई पता नहीं लड़के की हालत ऐसी बातों की डिटेल में जाने लायक अभी नहीं है ओ, सौरी उस बाबत कई बार इसरार हुआ तो लड़का इस्ट ओफ कैलाश की हमारी खाली परी कोठी की बाबत बोल बैठा मुलाजे में वो उन्हें वहां ले गया फिर वहा उसका गला फिर रुन्द गया लेकिन कोई वज़ा तो होगी आखिर किया क्यों उन लोगों ने ऐसा क्या पता क्यों किया लड़का ही कुछ बताएगा तो पता चलेगा वो लोग अंजान थे पहली बार मिले थे बारमेट्स वाली वाक्षियत बनी थी कोई जाती दुश्मनी का दखल तो नहीं हो सकता रगुनात ने खामोशी से सहमती जताई या सैडिस्ट होंगे साले रगुनात की भवे उठीन कुछ जहनी तोर पर बीमार ऐसे लोग होते हैं जो दूसरे को प्रताडित करके सुख पाते हैं उपर से नशे में थे ऐसे लोग जो न कर गुजरे थोड़ा है वो जो मेल पार्टनर साथ था वही साला होगा लाइलाज सैडिस्ट जो नशे में वो वार्दात कर बैठा रगुनात का सिर इनकार में हिला यानी चिंतामरी बोला जो किया उस लड़की ने किया जो उनके साथ विदाउट कमपैनियन थी क्या जरूर जो इसी वज़ा से अमित को कमपैनियन बनाने के लिए जट तयार हो गई थी लड़का कहता है इस्ट ओफ कैलाश वाली हमारी कोठी के एक बैडरूम में वो उस लड़की के साथ अकेला था तब लड़की के साथ का जोड़ा दूसरे बैडरूम में था यानि उन दोनों को खबर ही ना लगी की बात में आया खाली मर्द मेल पातरनर दूसरी लड़की का वो न आई न लड़का यही कहता है अकेला आया कैसे कैसे सूझा आना लड़की का कोई इशारा पाकर आया लड़का कहता है कि आखिर जो उसके साथ बीती उसके दौरान उस मर्द की हैसियत महज दर्शत की थी जो किया लड़की ने किया हाँ यकीन नहीं आता अमिक यहीं कहता है लेकिन रगुनात जब उस शक्स ने अपने सामने इतना बड़ा कांड होने दिया तो उसे महज दर्शत तो नहीं कहा जा सकता रगुनात की भवे उठीम इससे तो साफ जाहिर होता है कि वो दोनों बलकी तीनों इस वाके में शरीक थे उस तीनों की वो मिली भगत थी इस फर्ग के साथ की उनकी उस नापाक स्कीम को अमली जामा उस लड़की ने पहनाया था जो की अमित के साथ थी इसी काम के लिए अमित के साथ थी हो सकता है हो सकता है नहीं है पापा इस राइट अर्मान बोला इस टैंड से तु रीजन नो रगुनात में हिचकिचाते हुए सहमती में सिर हिलाया लेकिन चिंतामनी बोला जो हुआ वो हुआ क्यों बेवज़ा तो कोई काम नहीं होता वो तो है अमित क्या कहता है अभी कुछ नहीं कहता बात में शायद कहें हैरानी की बात है एक अकेली लड़की की अमित के साथ क्या दुश्मनी हो सकती थी अकेली क्यों अभी तुमने खुद तो कहा कि उन तीनों की मिली भगत थी अमित के साथ तो अकेली थी वाके के वक्त नहीं फिर भी अभी ये एक उलजी हुई गुत्थी है अमित ही कुछ बोलेगा तो सुलजेगी अकेली लड़की ने इतना बड़ा कान कर दिखाया अमित ने कर लेने दिया ऐसी हरकत के लिए मर्द को काबू में करना पड़ता है कैसे कर पाई? मालूम पड़ेगा न रिपोर्ट दर्स कराई? नहीं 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 भई, रिपोर्ट दर्स कराने का मतलब इस बात का धिंदोरा पीठना होता की मेरा जवामर बेता अब मर्द नहीं रहा था इस बार उसका गला ही न रुन्धा आखे भी दबडबा आई सब्र, रगुनात, सब्र इसी लिए तो अमित को इस प्राइवेट नर्सिंग होम में पहुँचाया जिसका मालिक अलपेश सक्सेना मेरा वाकिफ है और कहीं ले जाते को मेडिको लिगल केस बनता रिपोर्ट अपने आप ही दर्ज हो जाती वो तो ठीक है लेगन पुलीस में जाये बिना तफरतीश कैसे होगी पता कैसे लगेगा कि ये घिनावनी वारदात करने वाले लोग कौन थे खास्तोर से वो लड़की कौन थी जो करेगा जस्सा करेगा लेकिन पुलीस नहीं पुलीस में जाना अमित की बाकी जिन्दगी की बेचारगी का धिनोरा पीतना होगा मुझे यकीन है कि खुद अमित ही ऐसा नहीं चाहेगा ये कर लेगा देखेंगे रगुनात ने गहरी थंडी सांस ली न कर पाया तो हरी इच्छा इस बार जस्से ने कोई प्रतिक्रिया न दिखाई लेकिन पुलीस नहीं रगुनात बोला हम अमित से मिल सकते हैं मिल तो सकते हो होश में है लेकिन सिलहाल न मिलना ही बहतर होगा चिंतामरी को भवे उठीन मिलना उसकी शर्मिंदिगी का बायस बनेगा ओ सिलहाल मैं ऐसा नहीं चाहता उसे संभलने के लिए हालाँ से समझाता करने के लिए वक्त देना जरूरी है ठीक वैसा हो जाने तक मैं खुद उससे ज्यादा सवाल नहीं करना चाहता भावी से तो मिल सकते हैं नहीं मिलो तो अच्छा है बार-बार गश खा रही है तुम हमदर्दी जताओगे तो उसके अभी हरे जखमही खुर्चोगे ओ फिर तो चलते हैं रगुनात रगुनात ने सहमती में सिर हिलाया फिर आएंगे आना अर्मान ग्रीन पार्क में ही अपने पिता से अलग हो गया पिता ने सवाल किया तो उसने बहाना बनाया कि उस इलाके में उसका एक दोस्त रहता था जिससे वो मिलना चाहता था पिता की कार दृष्टी से ओजल हो गई तो वो वापिस नर्सिंग होम पर पहुँचा उसने आती बार ही नोट किया था कि नर्सिंग के करीब एक रेस्टोरेंट था जो कि शाम की उस घरी कोई रश वाली जगा नहीं जान पड़ता था उसने जसे को फोन लगाया ततकाल उत्तर मिला मैं अर्मान वो बोला मालूम स्क्रीन पर नाम आया ना थोड़ी देर के लिए बाहर आ सकता है आसता हूं क्या बात है बात करनी है खास बड़े त्रिपाठी साहब ने वो तो गए मैंने तू बाहर है हाँ नर्सिंग होम से थोड़ा परे जो रेस्टोरंट है उसके सामने आता हूं भीतर आना ठीक है अर्मान भी रेस्टोरंट में दाखिल हुआ और उसके लगभग खाली पड़े प्रिष्ट भाग में एक टेबल पर बैठ गया वेटर आया तो उसने दो चाय का आर्डर किया जस्सा और चाय इकठे ही टेबल पर पहुँचे जस्सा उसके सामने बैठने लगा तो अर्मान ने उसे अपने पहलू की ओर की खाली कुर्सी पर बैठने का इशारा किया जस्सा बैठ गया तो उसने एक चाय उसके आगे सरका दी क्या बात है जस्सा उसक भाव से बोला बोलता हूँ अर्मान दबे किंतु संतुलित स्वर में बोला लंबी बात है ताइम है न तेरे पास है कहीं गोयल साहब धूंडते हूँ ऐसा नहीं होगा होगा तो मोबाइल खड़काएंगे ओ अब बोल गोयल साहब पुलीस में नहीं जाना चाहबे उन्होंने तेरे पर भरोसा जताया कि तू कुछ कर गुजरेगा धून लेगा साले हरामियों को खास तोर से लड़की को जिसने वारदात को अंजाम दिया उमीद तो है कैसे खुलासा कर इस शहर में जरायम पेशा लोगों से मेरी खासी वाक्षियत है आखिर मैं भी कभी ऐसा ही होता था कारे चुराया करता था फिर लोकल अंदर वर्ड में भी मेरे कनेक्शन है ठीट ठीट लेकिन इस मामले में ऐसे लोग मेरे किस काम आएंगी आएंगे जो हुआ है वो कोई मामूली वाक्या नहीं किसी पर्सनल रंजिश का नतीजा नहीं जैसा कि लाला जी सोच समझ रहे है ये प्रोफेशन जॉब है प्रोफेशन जॉब को प्रोफेशन ही अंजाम दे सकता है इसलिए मेरे कनेक्शन काम आएंगे आते आते आएंगे लेकिन आएंगे सुन तो मैं तेरी कुछ ऐसी मदद कर सकता हूँ जिससे ये काम रफ्रतार से हो सकता है जैसे शार्ट कट से मन्जिल पर जल्दी पहुँचा जा सकता है और कोई फौरी नतीजा सामने आ सकता है तू? तू मदद कर सकता है हाँ कैसे? जानता हूँ कुछ खास ऐसे क्या जानता है? जैसे मैं ऐसा कुछ जानता हूँ जिसे मैं अपने पापा के सामने नहीं दोहरा सकता गोयल साहब के सामने तो बिल्कुल ही नहीं दोहरा सकता, लेकिन तेरे सामने दोहरा सकता हूँ, क्योंकि गोयल साहब ने तेरे पर जो भरूसा जटाया है, तो अगर उस पर खरा उतर कर दिखाता है, तो उससे मेरा भी भला होता है, तेरा भी, हाँ, बहुत उलजी उलजी बा चाय की एक चुसकी भरी जस्से ने चाय की तरफ तवज्जो ही न दी उसने अपलक अर्मान की तरफ देखा अर्मान की निगा न भटकी आखिर जस्से ने ही निगा फिराई फिर बोला क्या जानता है जो जानता हूं उससे उस वज़ा पर रोश्नी पर सकती है जो अमित के आजसे की बुन्याद बनी, बढ़िया आगे बोल, आगे एक शर्मना कहानी है, ओए काका मेरे से कैसी शर्म, मैं तो घर का बंदा हूँ, सिर्फ तेरे कानों के लिए, मैंने पकड़ा नहिंट, तेरी बात मेरे से आगे नहीं जाएगी, पक्की बात, ओई, पक्की क्या, कच्ची क्या, बोल दिया न जसे ने, तो सुन, अर्मान ने सविस्तार अपनी और अमित गोयल, शकील शेक और अशोक जोगी की सोमवार ग्यारा तारीक की साजी करतूर बयान करना शुरू किया, जोन जो वो बोलता गया, जसे की हैरानी में इजाफा होता गया, कहानी का सिरा आया तो अर्मान ख्षन भर को ठिटका, उसने अपनी थंडी होती चाय का एक घूत भरा, दाता, जस्सा असाय भाव से गरगन हिलाता बोला ये लड़का तो गोयल साहब के पिछले जन्म की सजा बनता जा रहा है, जनाना जिस्म की इतनी तलब, एक वार पर्मान की भवे उठीं, तुझे नहीं मालूम, क्या, सारे शहर को मालूम है, तुझे नहीं मालूम, अरे, क्या, नहीं मालूम की अपने विकास जिंदल और केतन साहनी नाम के तेरे जैसे दो साथियों के साथ पिछले दिनों गिरफतार था, वो तो मालूम है, भगवान द विकास रोडवाले अगवा और जबर्जिना के केस में गिरफ्तार हुआ था लेकिन नाजायस गिरफ्तार हुआ था, कोट ने उसे और विकास और केतन को बाईज़त बरी किया था। बाईज़त नहीं, लैक ओफ इविडेंस की बिना पर बरी हुए थे तीनों, पुलीस का उनके खिलाफ चश्मदीद गवा खड़े पैर मुकर गया था। सरकारी गवा मुकर गया, ऐसा तहीं होता है, होता है, हुआ, गोयल साहब ने कहा ऐसा हो, ऐसा हो गया, मैजिस्ट्रेट को लैट आफ इविडेंस की बिना पर मजबूरन आरोपियों को छोड़ना पड़ा, ये बाईज़त बरी होना तो नहुआ, लेकिन इंसाफ तो हुआ, अमित का तो सच में ही उस वारदाच से कोई लेना देना नहीं था, तुझे क्या पता, वो मेरा दोस्त है, करीबी है, जब वो कहता है, गलग कहता है, उसने, उसने मेरे से जूट बोला, इस बार तो बोला, इज़त ख्राब होती पाई होगी, कर्तूद आई गई हो गई होती तो दीम हांकता तेरे सामने और तेरे जैसों के सामने उल्टी पड़ गई तो शर्मिंदिगी का बायस बन गई, हमेशा काम्याबी की लंबी-लंबी हांकता कैसे जुबान पर लाता उन्होंने उन्होंने छुरवाया, हाँ, 45 लाख रुपए नकत गवा को और केस के इंचार्ज पुलीस वाले को पूजे और भी कई तरह के कई खज हुए, कमार है, कोई सबक न लिया नामाकूल ने, एक जहमत से अभी निकला नहीं था कि दूसरी में कदम डाल दिया, ऐसी भी क्या जिन्सी भूख, अब उल्ती पड़ गई न, भूख मिताने चला था, निवाला छुने के काबिल न बचा, आसल में भगवान दास रोड़ वाली वारदात उसी का कारनामा था, और मैं क्या कह रहा हूँ, यकीन नहीं आता, अमित ने मेरे से परदादारी की, फंसा पकड़ा गया, इसलिए उसके जिक्र से अपनी किर्किरी होती महसूस करता होगा, आपसदारी में कैसी किर्किरी? पूछना, मालूम करना, अर्मान खामोश हो गया, खेर, गहरी सांस लेता जस्ता बोला, जो किस्मत में लिखा होता है, वो तो हासल होना ही होता, है, अब तु ये बता कि जो कहानी तूने की, उसमें मेरे लायक क्या है? कहानी पूरी नहीं हुई अभी, जससे अर्मान बोला तेरे लायक आगे है, अच्छा, अभी आगे भी है हाँ, बोल, पहुच आगे, मैं सुन रहा हूँ अर्मान ने सहमती में सिर हिलाया फिर उसने अकेले खुद के साथ बीती महरौली के रेस्टोरंट वाली कथा की, जिसका हौलनाक समापन एक करीबी खंडेहर इमारत में हुआ था जिसमें उसे मजबूरन ग्यारा तारीक की वारदात में शामिल अपने साथियों के नाम बताने पड़े थे आखिर वो खामोश हुआ कुछ क्षण जस्सा मंत्रमुग्ध सा उसे देखता रहा, फिर बोला ये तो तूने बड़ी खरना कथा की, काके इसका तो मतलब है कि जो अंजाम अमित का हुआ, वो रशीत शेक और अशोग जोगी का भी हो सकता है और आखिर में तेरा भी हो सकता है मैं और क्या कह रहा हूं? तू वो जाहिर है कि क्वरार है, तभी कह रहा था कि मैं अगर कुछ कर दिखा रहा हूं तो उसमें तेरा भी भला है, बाकि दो भी परदार है अभी नहीं ओ ये, रहे रब्दा ना, उन्हें तो तेरे से पहले एक परदार होना चाहिए तेरा नमबर तो आना है वो तो रब ना करे आखिर में ठीक, ठीक, लेकिन अमित के साथ बीती की मुझे आज सुबह ही खब लगी है तब से नहीं टाइम मिला उनसे बात करने का करेगा तो सही? जरूर आज ही करूंगा आने वाली मुसीबत की पहले से खबर हो तो उससे बचाव की जुगत की जा सकती है ठीक, लेकिन तो कहता है महरौली में एक, सिर्फ एक आदमी तेरे गले पड़ा उसने तेरे से अमित का नाम उगलवाया लेकिन उसकी दुरगत उसने तो न की वो तो किसी लड़की ने की उस लड़की के साथ एक औरत आदमी और थे न मेरा दिल गवाही देता है कि औरत के साथ का वो आदमी फैंटम की नकाब वाला वही आदमी था जिसने महरौली के खंधरों में मेरा दिल बैठा देने में कसर नहीं छोड़ी थी औरत उसकी बाबत मैं क्या कह सकता हूँ लेकिन एक दूर की कौडी सूझती है क्या वो वो औरत थी जिसे हम चार दोस्तों ने उठाया था और बाद में चलती कार में से बाहर थेंका था लेकिन जो पता नहीं क्या करिश्मा हुआ की मरने से बज़ गई थी मॉडल टाउन में रहने वाली कोई औरत अर्मान की भवे उठीन ओ ये जब तू कहता है कि मार्केट से कोई ख्रीदारी करके अपनी ख्रीदारी के साथ पैदल लोट रही थी तो मॉडल टाउन में ही तो रहती होगी मॉडल टाउन में भी मार्केट के करीब ही कहीं तो रहती होगी ऐसे क्या देखता है रोजमर्रा की शॉपिंग के लिए वो भी औरत, वो भी सूरज धले, कोई मील, दो मील चल कर तो नहीं आता ये बात तो ठीक है उस वारदात के बाद वो खड़े पैर मॉडल टाउन छोड़ तो नहीं गई होगी नहीं तो तेरे को उसको ट्रेस करने की कोशिश करनी चाहिए थी इतने जरिये थे तेरे पास उसको ट्रेस कर लेने के वो मॉडल टाउन में रहती थी कम्यूनिटी सेंटर की मार्केट के करीब तहीं रहती थी नोची खनसोटी जाने की वज़ से चलती कार में से बाहर धकेली जाने की वज़ से घायल थी, तेरे को इतनी मूह से बोलने वाली बातों की तरफ तवज्जो देनी चाहिए थी पहले ऐसी कोई तवज्जो देने की कोई वज़ा कहा थी अमित के साथ जो बीती वो अब बीती, तेरे साथ जो बीती, वो तो हफ्ता पहले बीती करता कुछ क्या करता? यार, अर्मान तनिक चिड़ कर बोला मैं कोई जासूस हूँ कोई ऐसी पड़ताल का तजुर्बा रखने वाला पुलीसिया हूँ उस औरत की सूरत भी देखी होती तो कोई बात थी सूरत के अलावा और भी बाते होती हैं, जिनसे बंदा पहचाना जाता है जैसे कटकाट, चालढाल बंदा पहचाना जाता है, बंदी नहीं पहचानती जाती क्या बोला? मेरी उम्र में तमाम हसीन, बुढ़िया बनी हुई औरते एक जैसी लगती है जिस बहन की दीनी की फिगर 38, 25, 37 हो, उसकी कोई सूरत देखता है वो भी अंधेरे में वो भी अंधेरे में उसका भोग लगाते वक्त तेरी माया तू जाने, ये जस्से के शौक नहीं तू समझता है कि मैं कोशिश करता तो उस औरत का मॉडल टाउन में कोई अतापता निकाल सकता था चल, मेरी नालायकी है मैंने ऐसी कोई कोशिश नहीं की, तू तो लायत है तू कर कोशिश, तू मेरे पास बहुत काम है, गोयल साहब को मेरे से बहुत उम्मीदे है मैंने उनकी उम्मीदों पर खरा उतर कर दिखाना है दिखाना, लेकिन तू ये क्यों भूलता है, कि जिस काम का तू हवाला दे रहा है, ये भी उसी की एक्स्टेंशन है फिर भी, अभी तो तू ही कुछ कर, काके, क्योंकि अभी कोई एक्स्टेंशन मेरा निशाना नहीं, अभी मैं में लाइन पर ही रहना चाता हूँ अर्मान ने गिला करती निगा जस्से पर डाली ऐसे न देख मुझे, बात को समझ, बात के मर्म को समझ, फिर ये न भूल की मौडल काउन तेरा देखा भाला, जाचा परखा इलाका है, जबकि मैं उस इलाके से, वहां के बाशंदों से मामूली तोर पर भी वाकिफ नहीं, काके, कोशिश करेगा, तो इस मामले में तू कु परता हूं कुछ, जीता रह, अब तू मतलब की बात पर आ, मतलब की बात, ये बोल इतनी कथा तूने क्यों की, वो भी जस्से से, इतने खुफिया तरीके से, वारदात से इतने दिनों बाद, समझा, नहीं, नहीं समझा, मोटी अकल है न मेरी, मजाक न कर, तो सुन, जो मादर, महरौली के खंधरों में मेरे पर हावी हुआ था, साफ जाहिर था कि मेरे से अपनी सूरत छुपाने के लिए हाथ के हाथ उसने अपने मुपर सैंटम का मुखोटा लगा लिया था, और कोई तबदीली वो अपनी अविरिंस में नहीं लाया था, न खड़े पैर जा सकता था, ये भी जाहिर है कि वो महरौली के उस रेस्टोरन से ही मेरे पीछे लगा था, जिसमें मैं तफ्रीहन एक लड़की के साथ था, वो लड़की कहा गई, कहीं न गई, खंधहर में मेरे साथ थी, उसका भोग लगाने की गरच से ही मैं उसे खंधहर में लेके गया था, क्या, दिन्दहारे, हाँ, दिन्दहारे, अब खरदार जो कोई कमेंट पास किया, वो तयार थी? हाँ, तभी तो बिना हुज़त कि एक खंधहर में मेरे साथ गई, ऐसे मौकों पर थोड़ी बहुत नानुकर, नखरेबाजी लड़किया करती ही है, लेकिन हामी उनकी बराबर होती है, जिनको तफ्रीह की ऐसी एक्स्टेंशन कुबूल नहीं होती, उनको साथी के साथ तनह हाई में जाना ही कुबूल नहीं होता, ज्यान ना बगहार, का के मेरे को ये ज्यान नहीं चाहिए, तू बोल लड़की का क्या हुआ, उसे उस शक्स ने धमका कर खामोश रहने की वार्निंग देकर रुखसत कर दिया, फिर तेरे गले पड़ा, हाँ, उसने, ताके हम फिर असल बात से भटक रही हैं, तू कह रहा था, उसने हाथ के हाथ मुँपर मुखोटा लगाया था, बाकी कोई तब्दीली खुद में उसने नहीं की हो सकती थी, इससे आगे बोल, उसकी मन्होस शकल के अलावा, जो मुझे मुखोटे की वज़ा से दिख नहीं रही थी, मुझे उसके बारे में सब याद है, उसका डील डॉल, कद काट, खास्तोर से उसकी उस वक्त की पोशा, क्या थी पोशा, क्या पहने था, वो कॉडरोई की दार्क ब्राउन पैंट, लाइट ब्राउन थी, बटन कोट और मैचिंग ब्राउन शर्ट पहने था, उसके पैरों में चम्रे के ब्राउन जूते थे, मैंने पकड़ा तेरा बयान जो तूने खास शिद्दत से दिया, आगे बोल, आज कल रेटेग रेस्टोरेंट्स में, जिनके पास लिकर लाइसेंस भी हो, CCTV सिस्टम लगाया जाना मैंडिटरी है, मैंने कोई कैमरा देखा तो नहीं था, लेकिन मुझे यकीन है, कि वहाँ हो तेरे महरौली वाले रेस्टोरेंट में, हाँ, जिसका नाम तूने अभी तक नहीं बोला, सौरी, लोटस पॉन्ड, कहा है महरौली में, कुतूप के करीब ही है, अप्रोच रोड के सिरे पर उसकी डायरेक्शन का बहुत बड़ा बोर्ड लगा है, ठीक, तेरा CCTV कैमरों पर दोर है, तू ये कहना चाहता है, कि उनमें तेरे हमलावर का अक्स आया हो सकता है, मेरे को पूरा यथीन है, कि मेरे पर निगाह रखने के लिए वो लोटस पॉन्ड में था, मेरे पीछे लगा ही वहाँ पजा था, और वहीं से मुझे फॉलो करता करीबी उजार खंडहर में पहुचा था, जससे अगर तू उस रेस्टोरेंट की 21 तारी की CCTV फुटेज को स्कैन करने की जुगत कर सके तो हमें मालूम हो सकता है, उस मा के दीने की सूरत कैसी थी, बशर्ते की उस जैसी पोशक वाले वहाँ और लोग भी मौजूद नहों, ऐसा कैसे हो सकता है, क्यों न के क्या है, बहुत कॉमन है वो, ठीक, ठीक, लेकिन वैसी ज्रैस पहने कोई दूसरा तीसरा वहां हुआ भी, तो जरूरी तो नहीं उसकी उम्र और कदकाट भी मेरे हमलावर जैसा हो, ठीक है, मैं समझ गया तेरी बात, मैं वहां से 21 नवंबर गुरवार दोपहर के आसपास की फुटेज निकलवाऊंगा, वो लोग कोपरेट करेंगे, आसानी से तो नहीं करेंगे, क्या करेगा? साप छोड़ दूँगा, दोबारा कोई मूतने नहीं जाएगा लोटस वाले पॉंड में, जहां साप निकल आए, वहां कौन दोबारा कदम रखेगा? हर कस्टमर यही सोचेगा की एक दिखाई दिया था, और भी हो सकते थे, कौन जाएगा फिर वहां? भामभा कर रहा होगा ठिया अगले ही रोज से, फिर कुतुप के आसपास रेस्टोरेंस का घाटा है कोई? साली एक इंट उखारो तीन निकलते हैं. अर्मान ने भाव से उसकी तरफ देखा. मुझे उमीद है मैनेजर पर मेरी धंकी कारगर होगी, उसने पुलीस बुला ली तो? बुला ले, साथ जन्म साबित नहीं कर पाएगा कि जस्से ने ऐसी कोई धंकी उसे दी थी. ओ! साप पकड़ना पुलीस का काम नहीं, का के जस्सों को पकड पकड़ना पुलीस का काम है. पकड़े उनके हाथ में ताकत है, पकर सकते हैं, लेकिन पकड़े रख कर दिखाएं. ठीक! फिर मदारी के जोले में कोई एक ही ट्रिक नहीं होती. ऐसे बहुत कर्तब आते हैं, मेरे को जो धिथाए दिखाते लोगों को कोप्रेक करने पर भूर कर सकते हैं. कैसे सीखे? कहां से सीखे? सीखे कहीं से? वक्त सब सिखा देता है. ऐसे ही तो गोयल साहब का ट्रबल शूटर नहीं हूँ, वो भी एक दो साल. से नहीं, 14 साल से, आज तक तो हुआ नहीं की बॉस. कि कोई ट्रबल जस्सा न शूट कर सका हो. गुड तू जरूर कुछ कर गुजरेगा. तेरी बात ख्म हो गई? अभी नहीं. तो कर न ख्म. फालू बातों में क्यों वक्त जाया कर रहा है? जस्से, जैसे जैसे जोजो बीता, उससे साफ जाहिर है कि जो मेरा हमलावर था, उसी की करतूद अमित ने भुखती है. इसलिए ये लाजमी है कि जैसे वो मेरी ताक में लोटस पॉंड में था, वैसे कल अमित की सिरात में हाइड पार्क में था, ये अपने आप में हैरानी की बात है कि अमित वहां अकेला था क्यों है रानी की बात है क्योंकि आज तक तो कभी ऐसा हुआ नहीं कि अमित को शाम की तफ्री के लिए लड़की सैट करने में कभी कोई दिक्कत पेश आई हो फिर भी अकेला था ना सर्फ अकेला था लगता है किसी साजिश के तहट अकेला था ताकि वहां वो लड़की उससे चिपकाई जाती जिसने आखिर उसका अम्नुभम किया जससे इस लिहाज से मेरा हमलावर हाइड पार्क की CCTV फुटेज में दिखाई देना चाहिए साथ में उसकी कमपैनियन भी और साथ में वो कमपैनियन लेस लड़की जो अमित के साथ चिपकी अगर मेरा हमलावर वहां भी हुआ तो ये डबल कन्फरमेशन होगी कि उसकी सूरत कैसी है फिर दिल्ली की दो करोड की आबादी में आराम से हम उसे धून लेंगे पागल है तू अरे वो सूरत हमारी जानी पचानी निकल सकती है हो सकता है उस सूरत से हम पहले से वाकिफ हो ओ ओ ओ फिर उसके साथ की औरत और उस लड़की की भी शिनाक्त होगी लड़की का तो कोई क्लू हमारे पास नहीं है लेकिन तेरी माने तो औरत का तो है वो मॉडल टाउन में कही रहती है मॉडल टाउन की म्यूनिसिपल मार्केट के करीब कही रहती है CCTV के जरिये हम उस औरत की शकल से वाकिफ हो पाए तो सोच कितना आसान होगा उसे मॉडल टाउन में तलाश कर लेना फिर जो उसका मर्द वो मेरा हमलावर फिर अपना जस्सा उसे काबू में करेगा और चुटियों में उसे कवलवा लेगा कि वो लड़की कौन थी जिसने अमित की दुरगत की नहीं मशीनी अंदार से जस्से का सिर सहमरी में हिला काके फिर बोला तेरी बात तेरी लौजित पसंद आई मुझे मैं करता हूँ कुछ कुछ नहीं जस्से सब कुछ और जल्दी ये न भूल की मुझे मिला के अभी तीन और जने हैं जो अमित वाले अंजाम को पहुँच सकते हैं ऐसा कुछ नहीं होगा मैं ऐसी नौबत नहीं आने दूँगा पर काके आईनदा दिनों में तेरा खवरदार रहना फिर भी जरूरी है खवरदार हो और बाकी दो दोस्तों को भी खवरदार कर तुम तीनों को खास तोर से तुझे क्योंकि तू मेरे बौस के जिगरी दोस्त का बेटा है इसलिए मुझे तेरी ज्यादा फिक्र है, आइंदा दिनों में मौजमेले के लिए इधर उधर भटकने के अपने शगल को लगाम देना होगा। नहीं? हाँ! रहेडाक परदान? हाँ, बहुत! शाबाश! जस्ता उठ खड़ा हुआ, जल्दी ही तेरे से मिलूँगा, किसी कारगर नतीजे के साथ मिलूँगा। मीटिंग बखरास हुई, दिसंबर रविवार, मैं उस तरे से आजिज हूँ। वो सुबा का वो वक्त था, जबकि मुबारत अली का टैक्सी लेकर निकलने का टाइम अभी नहीं हुआ था। दोनों तिराहां बैरम खान के करीब के विमल के पहले से जाने फचाने 31 काल में मौझूद थे और चाय और ओमलेट नोश फर्मा रहे थे। ये भी कोई हत्यार हुआ। किसी के आगे उस तरह चमकाओ तो अंदेशा होता है, कहीं ये समझ ले हज्जाम है, हजामत बनाना मांगता है। मुबारत अली की हसी छूट गई। मजाक, वो बोला मजाक करता है, बाप, नहीं, मैं बिलकुल संजीदा हूँ, उस तरह नहीं चलेगा, मजबूरी में चलाया बराबर लेकिन, बस, और नहीं, तो, मेरे को गन मांता हूँ, क्या, वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में, पिराबलम है, तेलिवारे पहुँच। अब तन्वीर एहमद को दरकार नहीं होती, दूसरी बार ही पुराने वाकिफ की तरह मिला था, इस बार भाव खाया, न मिला, हाँ, लेकिन और वज़र से, और वज़र, अल्ला को प्यारा हो गया, अरे, क्या हुआ? वही हुआ जिसका पहली मुलाकात में ही मैंने अंदेशा जताया था, मैंने वान किया था उसे की एक दिन अपनी तमाम होश्यारियों और फंदेबाजियों के बावजूद वो अपने वकील का आफिस लगने वाले कमरे में ही अपने तमाम आडे तिर्छे, उल्ते सीधे चल अपने लड़के इंजमाम ने जनवाया, आफिस में मरा पाया गया, कोई जराय में शाग्राहत ही शूट कर गया, उसी गन से जो वो उससे खरीदने आया था, तन्वीर एहमद की गन भी ले गया, जान भी ले गया, अल्लाह अब वहाँ गैरकानोनी फायरार्म्स की सेल का धंधा बंध है, फरजंद कहता है कि वो धंधा चलाना अबबा के ही बस का था, खूप चांदी काटी, आखिर खुद कट लिया अफसोस अब गन का कोई इंतजाम चाहिए मुझे, एक हाथ आई थी लेकिन किसी काम की नहीं थी हाथ आई थी कैसे? विमल ने पिछले इतवार अपने साथ बीता रोडरेज का वाक्या बयान किया अल्ला, मुबारक अली बोला नसीब मारे ने महज इसलिए तेरे पर गन तानी की तेरी वज़र से रेड लाइट जम्प न कर सका हाँ विमल बोला विमल बोला और खुली मा बहन की गालियां दी अल्ला, क्या होगा इस नसल का एसी पी का बेटा होने की एंट थी बोली चला देता क्या पता तूने पहले ही उसकी गन कबजा ली हाँ उसी को कह रहा है किसी काम की नहीं थी हाँ, घोडा अटकता था, सेफरती कैच था ही नहीं नाल में जंग लगा साफ दिखता था, पता नहीं बावकते जरूरत चलती भी थी या नहीं शायद दराने धमकाने के ही काम आती थी चैंबर तो फुल था फिर भी हाँ, शायद तो कर सकते हो कोई इंतजाम करना ही पड़ेगा, तेरा हुक्म है तो दरखवास्थ है करना ही पड़ेगा जल्दी जल्दी कुस्तरे से किनारा तो नहीं कर लिया नहीं, अभी नहीं जब तक गन का इंतजाम न हो जाए करना भी नहीं ठीट विमल ने एक बंद लिफाफा उसके सामने रखा ये क्या है मुबारत अली की भवे उठीन पचास हजार रुपए घट बढ़ बाद में अरे बाप क्यों दाड़ी मूत में धोयला है ये जरूरी है क्यों जरूरी है इधन रोकडे का कोई वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में तोड़ा है साने पंद्रा कमाने वाले हैं हवेली में चौदा भांजे और पंद्रावा मामू अल्ला बरकत में और इजाफा करे क्या भांजों की तादाद बढ़े कमाई की बरकत में ओ, कमाई की बरकत में ये जरूरी है विमल ने लिफाफा मुबारत अली की तरफ और आगे सरकाया कहना मानो माना अब तु मेरा कहना मान क्या करूँ इसे पास रख मुबारत अली ने लिफाफा वापिस उसकी तरफ सरकाया जब कोई जुगाड हो जाएगा कीमत मुकरर हो जाएगी तो ले लूँगा वादा पपका वैसे इतने में काम हो जाएगा बलकि अदा हो तन्वीर अहमत से कितने में होता था चालीस में हो जाएगा गन चाक चौबंद लेकिंग चोरी की चोरी की तो होगी ही लाखों का माल हजारों में चोरी का ही होगा तो मिलेगा न दुरुस्त अल्बत्ता चाक चौबंद जो तू बोला वो यकीनन होगी बढ़िया अब एक खास बात सुन सुन रहा हूं हैरान होगा सुनकर क्या बात है ऐसी अल्कमश की बड़े काम की फीस दस हजार मुकर्र हुई थी नहीं हाँ मैंने परसो रात ही उसे रकम अदा करने की कोशिश की थी लेकिन उसने ये कहके ताल दिया था की बड़े मिया से लेगा मेरे से नहीं ली उसने मिला था हाँ कल मैंने ही बुलाया था खैरियत जानने के लिए बाप बहुत जिदकी पर उसने रोकड़ा कुबूल नहीं किया क्यों कोई वज़ा न बोली मैंने जिदकी तो बोला तेरे को वज़ा मालूम है मुबारक अली ने अपलक विमल की तरफ देखा मालूम है है तो सही विमल डबे स्वर में बोला क्या है वज़ा वज़ा ये जान के समझ जाओगे मिया कि उसने वो हजार रुपे भी लोटा दिये है जो पिछले इतवार को तुमने उसको दिये थे क्या उसे पाँच पाँच सो के दो नोट थमाए ये तो तुम्हारे ही है बलकि तुम्हारे वाले ही है कमार है क्या जादू कर देता है बाप मैं एक प्याली चाए और पिऊंगा बात बदल रहा है लेकिन खेर मुबारत अली के आदेश पर उन्हें ततकाज दो चाए सर्व हुई मुझे एक फिक्र सता रही है एकाएक मुबारत अली दबे स्वर में बोला विमल ने सवालिया निगा उस पर डाली हाश्मी कहता है कि महरौली वाले रेस्टोरेंट में तेरा अपनी शकल की नुमायश करके आना ठीक नहीं था हाश्मी पढ़ा लिखा है दानिश मंद है वो जानता है ऐसी जगों पर वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में निगाह की बीनी के लिए खुफिया करके कैमरे लगे होते हैं तेरे मुखालिफों में से किसी को उन कैमरों का ख्याल आ सकता है फिर उनकी एहमियत सूच सकती है किसी को मेरी क्या खबर? वो छोकरा देगा न खबर जिसको तूने होटल के करीब के खंडहर में थामा था इतना भी तो अकल से पैदल नहीं होगा कि उसे न सूझे कि तू उस रेस्टोरेंट में उसको निगातू से बीनने के लिए मौजूद था और वहीं से उसके पीछे लगा था रेस्टोरेंट में मैं गागल्स लगाए था क्या लगाए था? धूप का चश्मा बड़े-बड़े शीशो वाला उससे चेहरा छुप जाता है फर्क तो पढ़ता है फर्क पढ़ जाना काफी होता है काफी तो नहीं होता, फिर भी क्या फिर भी? तुम अपनी बात कहो, मिया तु कहता है किसी को तेरी क्या खब्र मैं कहता हूँ उस छोकरे को खब्र जिसको तूने रेस्टोरेंट के करीब के खंडहर में थामा था खाली थोबड़ा ही तो न देखा न उसने तेरा नकाब की वजह से बाकी तो सब कुछ देखा न या खंडहर में नकाब की तरह लमादा भी पहने था विमल ने चिंतित भाव से इंकार में सिर हिलाया अगर उस छोकरे को रेस्टोरेंट के खुफिया कैमरो का ख्याल आया और उसे उनका कर्तब देखने का मौका मिला तो कैमरो की जद में आया तू भी तो उसे दिखाई देगा फिर वो भले ही गारंटी से कुछ न कह सके कोई पुखता अंदास तो लगा सकेगा या वो भी नहीं की खंडहर में उसका हमलावर कौन था रेस्टोरंट की उस रोज की CCTV फुटेज उसे कौन देखने देगा क्या कौन देखने देगा खुफिया कैमरो का कारनामा उसे कौन देखने देगा बाल की खाल मत निकाल, बाप, बात का मतलब समझ विमन ने कई क्षन जवाब न दिया फिर संजीदगी से बोला वो मेरी मज़गूरी थी बलकी गल्ती थी मैंने तू इस सा भाई विग्वाला को जानता है जानता हूँ, तेरे ही बताए जानता हूँ बड़ा मशुरो माहरूफ मेकप मास्टर है मुंबई का इबराहीम कालिया की नवाजिश से जिसका तू वाकिफ बना था वही मैंने उसे हाल में कई तरह के मेकप के सामान का ओडर दिया था जो कि उसने मुझे यहां दिल्ली में भेजना था उस छोकरे के पीछे पड़ने के अभियान को मुझे तब तक मुलतवी करके रखना चाहीए था जब तक की वो सामान मुझे दिलीवर न हो जाता मुझे वो सब एक ही दिन के लिए मुलतवी करना पड़ना था क्योंकि अगले दिन तो इसा भाई का भेजा पार्सल मुझे मिल ही गया था, गल्ती हुई बराबर वो मेरे से अब अपने वाहेगुरु से दुआ मांग की उस गल्ती का खामियाजा न तेरे गले पड़े विमल ने सहमती से सिर हिलाया इसा भाई का भेजा शिराजा तुझे मिल गया था तो आइंदा तो तुने एहलियाद बढ़ती थी हाँ, हाइड पार्क में मैं हुलिया बदल के गया था, नीलं भी और अलतमश्त हुलिया बदलने के नाम पर अपना काया पलट ही कर लेता है उसे देख कर कोई साथ जन्म नहीं कह सकता था कि वो किसी खांदानी लड़की को नहीं देख रहा था तू खुद ही कहां कह सका था उसने जनाना मेकप उतारा था तो तू भौचक का था मुझे याद है तेरी कमरा बंगश वाली शकल विमल हसा आइनना एहतियाद बरतेगा ये भी कोई कहने की बात है इससा भाई के सदके अब मेरे पास एक दो नहीं दस रूप बदलने का इंतजाम है पीछे कोई अंदेशा नहीं जैसे हाश्मी कहता है वैसे है तो सही छोटा मोटा लेकिन देखेंगे उस छोकरे की खबर आखिर में लेने वाली बात भी मेरे को कोई खास नहीं जंची दुश्मन तो दुश्मन है कोई पहले क्या कोई बात में क्या मुझे तुम्हारी बात से पूरा इतफाक है मिया लेकिन उस वक्त माहौल ही ऐसा बन गया था कि जोश में मैंने वो घोशना कर डाली अरे दफान कर अपनी घोगो अपने एलान को नहीं, अब जो बोल दिया सो बोल दिया कुस दृष्ट, गुस्ताक, बिगडेल छोकरे से मुझे वैसे ही खुंदत है कार की रांग पार्विफक की शिकायत करने मैं उनके घर गया था तो बाप से ज्यादा बत्तमीजी से मेरे से वो पेश आया था वो छोड आजकल के बड़े घरों के सारे ही छोकरे ऐसे हैं, कमबत मारे, अब ये बोल की आगे तेरा क्या पिरोग्राम है गोल्डन गेट का चक्कर लगाने का प्रोग्राम है कौन सा गेट विमल ने बताया मिया, ऐसा लगने की कोई वज़ा नुमाया नहीं है फिर बोला, लेकिन ना जाने क्यों मुझे लगता है कि उस रेस्टोरेंट में कोई भेद है कैसा भेद? पता नहीं, बात मामूली है लेकिन फिर खटकती भी है क्यों फैक्टरी का तीसरा पार्टनर जो कहीं बाहर से है अपने बाकी दो पार्टनरों से अपनी फैक्टरी में जाकर मिलने की जगा बगल के रेस्टोरेंट में मिला जवाब तूने खुद दे लिया क्योंकि रेस्टोरेंट बगल में था इसलिए सहूलियत का ठिकाना था ठीट ठीट लेकिन पहले फैक्टरी में जाता फिर रेस्टोरंट में पार्टनर से मीटिंग करता तो बात समझ में आती थी फैक्टरी में तो वो गया ही नहीं एक बार एक बार नहीं गया ना एक बार इसलिए क्योंकि उस एक बार बकॉल अतिवाचाल फैक्टरी गार्ड जिससे मैंने जानकारी निकलवाई उस गार्ड ने सुना था कि बाजू के रेस्टोरेंट में मिले थे सब लोग कहां मिले थे बाजू ने रेस्टोरेंट में गोल्डन गेट में वरना, फिर बकॉल गार्ड, वो पार्टरनर साहब लोगों से मिलकर बाहरो बाहर ही चला जाना था, क्या समझे? मुबारक अली खामोश रहा, तुम अपना तसवर किसी ऐसे कारोबार के पार्टनर के तौर पर करो जो कि यहां से आज सो मील के फासले पर है, क्या? अब बोलो, इतने फासले पर वाक्या कारोबार के मुकाम पर कोई हर तीसरे चौथे दिन पहुँच जादा होगा, मुबारक अली का सिर्ष स्वयब में विनकार में हिला, कभी-कभी पहुँचने वाला शक्स क्या अपने कारोबार के मुकाम पर करम नहीं रखना चाहेगा? नहीं जानना चाहेगा कि सब ठीक से चल रहा था या नहीं? सब चौकस था या नहीं? चाहेगा! उस परदेशी पार्टनर ने तो ऐसा न किया? किया न! तेरे गोल्डन करके गेट में गया न! विमल सक्पकाया, उसने अपलक मुबारक अली को देखा! बात को समझ बाब! मुबारक अली धीरे से बोला! शेश भाग अगले एपिसोड में चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें!